अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है और 28 अप्रैल 2024 को हमने scientific writing की एक master class करवाई थी और उस master class में हमारे पास तकरीबन 100 के करीब स्टूडेंट्स थे प्लस माइनस, और उन्होंने लाइव जूम के ऊपर ये master class अटेंड की। इस master class की फ़ी तीन सौ रुपया रखी गई थी, विच वाज अराउंड वन डॉलर या वन यूरो आप कह सकते हैं। और स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा कुछ सीख के उस master class में से गए, जिसका मेन मुद्दा ये था कि एआई टूल्स को रिसर्च में कैसे यूज़ कर सकते हैं और scientific writing करते हुए कौन-कौन से ऐसे नए टूल्स हैं जो आपकी scientific writing की स्पीड को 10 गुना नहीं, 15 नहीं, 20 नहीं बल्कि 100 गुना बढ़ा सकते हैं। और हमने प्रैक्टिस करके देखा भी कि टूल्स कौन-कौन से अवेलेबल हैं और कैसे वो यूज़ किए जाते हैं। फिर हमने ये भी देखा कि जब एक रिव्यू आर्टिकल लिखा जाना चाहिए, जिस तरीके से आज के दौर में एआई को यूज़ करके, हम लोग वैसे नहीं लिखते, but on the other side हम लोगों को कॉपी करके प्लेजराइज कंटेंट लिख रहे होते हैं। सो हमने ये भी देखा कि किस तरीके से एक रिव्यू आर्टिकल के स्ट्रक्चर को मेंटेन करके एआई टूल्स को और रिसर्च टूल्स को यूज करके हम लिख सकते हैं। और ये चार घंटे की master class थी जिसमें प्रैक्टिस भी की और हमने ब्रेक्स भी लिए and so on and so forth. अब यही master class की पूरी की पूरी रिकॉर्डिंग आपके सामने फ्री में हाजिर है। आप इस master class को एंजॉय कर सकते हैं। तकरीबन दो घंटे पैंतालीस मिनट का कंटेंट है, which will help you a lot to learn how to write scientifically. अपना theses और अपना जो कोई भी रिसर्च पेपर अगर आप लिख रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा आपको हेल्प आउट करने वाला है। इसमें गूगल स्कॉलर से लेके हमने कई ऐसे टूल्स यूज़ किए जो आपको इस master class के अंदर मिलेंगे। होपफुली आपको ये चीज़ पसंद आएगी। एट द एंड अगर आपको ये पूरी की पूरी master class पसंद आती है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो चलिए टाइम ज़ाया किए बिना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जी, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है और होपफुली आपको मेरी आवाज़ आ रही होगी। अगर आवाज़ आ रही है तो मुझे चैट में ज़रूर बताइएगा कि आवाज़ आ रही है। और आपको मैं आज इस scientific writing की master class, जिसे हम scientific writing की वर्कशॉप भी बोल सकते हैं, उसमें खुश आमदीद बोलता हूँ। और आज हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं इन चार घंटों के अंदर। ऑब्वियसली मैं पूरे का पूरा आपके साथ प्लान भी शेयर करूंगा एंड then we will see कि किस तरीके से हम इस वर्कशॉप को लेके चलते हैं। I know there are many question in your mind कि यार ये वर्कशॉप क्यों अरेंज की गई और इसके पीछे क्या रीजंस हैं, ये सारी बातें हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी जूम की आईडी को प्लीज़ रीनेम करके अपना ओरिजिनल नाम जो है वो वहाँ पे लिख दें, ताकि किसी का नाम अगर एचपी लिखा हुआ है, किसी के नाम के आगे हुआवे लिखा है, सैमसंग लिखा हुआ है, तो वो बेसिकली हम एक नाम जो है आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम जैसे मैंने लिखा हुआ है तुफैल डॉक्टर मोहम्मद अम्मार, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अदरवाइज आई वुड रिकमेंड कि जैसे मैं अपने आप को रीनेम यहाँ पे करता हूँ।
तो आप इस तरीके से खुद को रीनेम कर लें। सो, ऐसे रीनेम करने के बाद हमें अंदाज़ा होगा कि कौन यहाँ पे बोलना चाह रहा है और हमारे ग्रुप्स कैसे बनते हैं। सो, सबसे पहली प्रैक्टिस अगर आप ये कर लेंगे that would be nice. Secondly, हम ये मीटिंग को ओपन रखेंगे विद इन फर्स्ट टेन मिनट्स और बाद में इसको मैं लॉक कर दूंगा ताकि और कोई फिर एंट्री ना मार सके। तो उन टेन मिनट्स के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से हम इस वर्कशॉप को कंडक्ट करेंगे और कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इस वर्कशॉप से रिलेटेड। होपफुली आपको सारी बातों की समझ आ रही होगी और मेरी आवाज़ भी क्लियर आ रही होगी। और एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि आपसे रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ इस वर्कशॉप में रहते हुए आपने अपना कैमरा ऑन रखना है। रीज़न ये है कि अगर जूम की मीटिंग में आपका कैमरा ऑन नहीं होगा दैट मीन्स कि आप इंटरेस्ट नहीं रख रहे, आप या तो ड्राइव कर रहे हैं या आप कहीं पे घूम रहे हैं और आप सिर्फ इस वर्कशॉप को बराए वर्कशॉप अटेंड करना चाह रहे हैं और इस मास्टर क्लास को सिर्फ सुनने की हद तक एफ एम वन ज़ीरो थ्री की तरह या नाइन्टी वन की तरह सुनना चाह रहे हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं, मेरा नाम आर जे अमार नहीं है, मेरा नाम डॉक्टर अमार है और मैं आपको scientific writing सिखाने वाला हूँ। scientific writing तब आती है जब आप प्रॉपर पूरा इन्वॉल्व होकर चीज़ों को फोकस्ड होकर देखते हैं। तो अगले चार घंटे के लिए आप अपने पास एक पानी की बोतल भी बड़े वाली रखें या ग्लास रखें पानी का, और डिस्टर्बेंस को थोड़ा सा दूर कर दें। अगर आप घर में हैं और बच्चे शोर कर रहे हैं या पीछे आ, कोई लोग शोर कर रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट कर लें, उनकी मिन्नत तरला कर लें कि यार चार घंटे मुझे टाइम दे दें, because this workshop is going to be very productive इंशाल्लाह। इस वर्कशॉप की फीस सिर्फ एक यूरो क्यों रखी गई है, इसके पीछे भी रीज़न है। एक यूरो और रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर सिर्फ वही फॉलो करेगा दैट पर्सन जो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखता है इन चीज़ों को सीखने में। जो एम ही फजूल में कहेगा ना कि यार मैंने क्या सीखना है, मैंने क्यों सीखना है और इसका क्या फ़ायदा है, वो इसको फॉलो नहीं करने वाला। तो इस वजह से हम स्टार्ट करते हैं। होपफुली आपको बातों की समझ आ गई होगी और साउंड मेरा क्लियर साउंड कर रहा होगा, दैट्स नाइस। और ये रही जी आपके सामने स्क्रीन, और इस स्क्रीन पे हम देखते हैं कि वर्कशॉप का क्या एजेंडा है और कौन-कौन सी चीज़ें हम इस वर्कशॉप में देखने वाले हैं। Let's begin this and screen आपके सामने होपफुली आ रही होगी और इस स्क्रीन में आप देख भी पा रहे होंगे कि किस तरीके से सारे का सारा प्लान जो है आपके सामने नजर आएगा आपको, राइट। होपफुली आपके सामने राइट स्क्रीन ही आ रही है, रॉन्ग वाली नहीं आ रही। So I will just put it here and I will see my screen myself as well, right. So scientific writing की वर्कशॉप जो है, ये मास्टर क्लास ये क्यों अरेंज की गई, इसके पीछे रीज़न ये है कि हम एक प्रॉपर scientific writing का कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं और उस कोर्स के अंदर scientific writing आपको ए टू जी सिखाई जाएगी। और इन इस वर्कशॉप के थ्रू हम उन बच्चों को आगे लेके चलेंगे या उन बड़ों को या मेरे से बड़ों को या मेरे से छोटों को, जो भी एज स्पैन के अंदर आप है, डोंट वरी अबाउट दैट, हम उनको ही आगे लेके जाएंगे जो कुछ सीखना चाह रहे हैं। जो नहीं सीखना चाह रहे उनसे हम रिक्वेस्ट कर लेंगे कि भाई आप ना करें काम। सो, आज के इस वर्कशॉप के अंदर अगेन मैं फिर वही बात करूंगा कि आपको मुझे सुनना पड़ेगा और अच्छा खासा सुनना पड़ेगा, क्योंकि सारी बात है मैंने यहाँ पे आपको चीज़ें सिखानी है और आपसे भी सीखनी है। सो दैट्स वाई आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये होगी कि आप बड़े तहम्मुल मजाजी के साथ मुझे सुनिएगा और चीज़ें आपको फिर ईजिली क्लियर हो जाएंगी। ले जनाब, scientific writing की master class. Scientific writing होती क्या है ये आप सबको पता है कि कोई भी साइंस के अंदर जब भी आपने कोई रिजल्ट को एनालाइज करना होता है या रिसर्च करनी होती है तो उसको आप आ, एक प्रॉपर फॉर्मेट के अंदर लिखते हैं और वो फॉर्मेट जो है वो बहुत ज़्यादा यूटिलाइज की जाती है इन सेंस के एक रिपोर्ट की फॉर्मेट में, और साइंटिस्ट दुनिया के अंदर अपनी पब्लिकेशंस के थ्रू उनको बताते हैं। ये क्या होती है, क्यों होती है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। बट बिफोर दैट, ये हमारी वर्कशॉप है। वर्कशॉप के अंदर हम क्या करेंगे, पाँच से नौ बजे तक हमारी ये वर्कशॉप का टाइम है, जिसमें नमाज की ब्रेक भी होगी अगर कोई नमाज का टाइम आता है, क्योंकि सारी बात है मैं जर्मनी में हूँ, लोग यूएसए से भी यहाँ पे ज्वाइन करके बैठे हुए हैं और लोग pakistan से भी हैं और लोग कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, कई जगहों से होते हैं। सो, जब भी आपका नमाज का टाइम होगा, you just need to write down in the comment section या जो चैट आपके पास आ रही है, and then I will let you know कि आप किस तरीके से नमाज की ब्रेक ले सकते हैं। और हम खाने की ब्रेक भी लेंगे इसके अंदर थोड़ा बहुत, और चहलकदमी की ब्रेक भी लेंगे ताकि हम बोर ना हो। हैंड्स ऑन वर्कशॉप है, जो काम मैं करूंगा मैं आपसे रेप्लिकेट भी करवाऊंगा ताकि आपको भी समझ आए, और आपको डेडिकेटेड टाइम दिया जाएगा स्लॉट्स के लिए, क्वेश्चन पूछने के लिए, अपनी टीम बनाने के लिए और अपने लाइक माइंडेड लोगों के साथ खुद को जोड़ने के लिए। So don't worry about that. फिर इसके बाद मैं इंस्ट्रक्टर हूँ, ऑब्वियसली मेरा नाम अम्मार तुफैल है। डॉक्टर मैं इस वजह से लगाता हूँ ताकि आपको पता चले, because I have done my PhD in data science in agriculture और एज ए करंटली मैं एज ए बायोइन्फॉर्मेटिशियन काम कर रहा हूँ जर्मनी के अंदर। So this is my profile और मुझे तकरीबन phd करने के बाद ढाई साल हो चुके हैं पोस्ट डॉक का। मेरा इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस भी है, रिसर्च का भी है, अप्लाइड रिसर्च का भी है, एंड data साइंस के अंदर भी मैं काम कर रहा हूँ। मैं कौन हूँ ऑब्वियसली आपको जानना बहुत ज़रूरी है, और ये मैं शॉर्ट इंट्रोडक्शन करवाता हूँ कि मैंने मैरी क्यूरी phd की है इटली एंड जर्मनी से। मेरे पास डॉक्टर यूरोपियस का टाइटल है, जिसका मतलब है कि यूरोपियन किसी भी यूनिवर्सिटी की डिग्री के इक्वल मेरी यूनिवर्सिटी है, आ, मेरी डिग्री है phd की। और बेसिक ये जो डिग्री है ये आपको तब मिलती है जब आप दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ के अंदर अपनी रिसर्च कंडक्ट करते हैं और दो या दो से ज़्यादा कंट्री के अंदर अपनी रिसर्च को पब्लिश भी करते हैं और वहाँ पे प्रेजेंट भी करते हैं। It's a kind of criteria जो होता है। तो मैरी क्यूरी एल्यूमिनाई हूँ मैं, बेसिकली एल्यूमिनस हूँ, एल्यूमिनाई जमा होती है। सो, uh, इसके अंदर हमने काफ़ी लोगों को ट्रेन भी किया and there are people who have done this degrees, और आप में से भी काफ़ी लोग इसमें ऑलरेडी इनरोल हो गए। ये कुछ कंट्रीज़ हैं जिनमें मैंने विजिट भी किया, अपने रिसर्च पेपर्स भी uh, वहाँ पे प्रेजेंट किए हैं, पब्लिश भी किए हैं, and I have also done some of the research work starting from Italy, Germany, Canada and then UK, USA के अंदर, ऑस्ट्रिया के अंदर, बेल्जियम के अंदर, फ्रांस के अंदर, थाईलैंड के अंदर, नीदरलैंड के अंदर एंड देन ताइवान के अंदर एज वेल। और कुछ कंट्रीज मैंने यहाँ पे नहीं लिखे बिकॉज ऑफ सम रीजंस। बहुत से लोग मुझे बाबा अमार के नाम से जानते हैं बिकॉज ऑफ माई पाइथन का चिल्ला, जो 40 दिन में मैंने प्रॉपर data एनालिस्ट का कोर्स करवाया हुआ है। आपको आप फ्री में जाके ऑनलाइन देख सकते हैं यूट्यूब के चैनल पे, जिसका नाम है Codanics.
इसके अलावा मैंने Excel, Power BI, Tableau, recently Python, VS Code, R, MySQL and there are many other languages जो मैं पिछले कई सालों से सिखा भी रहा हूँ, सीख भी रहा हूँ और लोगों को इसमें ट्रेन भी कर रहा हूँ। और सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह thousands of people have been trained through our forum जिसका नाम है Codanics. मेरी रिसर्च प्रोफाइल इस वक्त ये है कि मेरे ये कुछ पेपर्स हैं जिनमें से साइटेशन स्कोर आप एच इंडेक्स देख सकते हैं, आई टेन इंडेक्स देख सकते हैं। मेरी इस वक्त टोटल 758 साइटेशन है अंटिल नाउ और 2019 से ऑनवर्ड मैंने सही पब्लिकेशन की तरफ काम किया क्योंकि उससे पहले मेरी अप्लाइड रिसर्च थी। I didn't work so much on writing. और जो चीज़ें मैंने सीखी है कि दुनिया में I am gonna share with you those things, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि scientific writing की वर्कशॉप स्टार्ट करने से पहले, जैसा कि आपको बताया गया था, यहाँ पे आप ऑन स्पॉट रजिस्टर करवा सकते हैं खुद को। ये आपके पास क्यूआर कोड है, अगर क्यूआर कोड आपके पास नहीं चल रहा then you can also register yourself using the form link जो यहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है। अगर आपका फॉर्म लिंक भी नहीं चल रहा तो you have to type it, otherwise I can send it to you as well. तो आप सबसे पहले अपने आप को रजिस्टर करवा लें and then we will start working on this. मेरी प्रोफाइल बताने का मकसद ये था कि हले भी टाइम है, जिन्हें दौड़ना है और दौड़ जा सकते हैं। मीन्स टू से कि अगर आपको लगता है कि ये बंदा इस काबिल नहीं है कि हमें scientific writing सिखाए, so you can leave the group now and you don't need to be worried कि ये कौन सी चीज़ें हमें सिखाने वाला है, ठीक है। आपने सिर्फ ये फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करके क्यूआर कोड आएगा आपके पास, क्यूआर कोड के साथ स्कैन करें, स्कैन करने के बाद गूगल फॉर्म आपके पास आ जाएगा, उसको आप फिल करेंगे और इसको फिल करने के बाद आपको 300 PKR कैसे पे करने हैं उसका भी पूरा प्रोसीजर बताया हुआ है and then you will start working on that. अब ये लिंक इसका मैं आपके साथ शेयर भी करने वाला हूँ, so don't worry about that. लें जनाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अम्मार तुफैल है और मैं डॉक्टर साल लगाता हूँ क्योंकि phd की है और आज हम scientific writing की वर्कशॉप के अंदर, इस master class के अंदर बहुत कुछ सीखने वाले हैं। पहला क्वेश्चन, जब भी आप कोई scientific writing की वर्कशॉप को अटेंड करते हैं तो वो आपको स्लाइड्स की भरमार कर देते हैं। ऐसे ही होता है, आपने अपनी यूनिवर्सिटी में अटेंड की होगी, कॉलेजेस में अटेंड की होगी और काफ़ी वर्कशॉप्स अटेंड की होंगी जिसमें scientific writing बहुत ही अच्छे से पढ़ाई जाती है। लेकिन ऑन द अदर साइड वो ऐसे बातें कर रहे होते हैं जैसे रूहों रूहों वाली बातें हैं। And same happened with me when I was in Pakistan, या मैं जर्मनी में आया या यूएसए से क्लासेस ली या मैंने यूके में से कहीं से भी क्लासेस ली, I am not flexing here. लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि scientific writing जब भी मुझे किसी ने सिखाई है ना, बस उसने सर से उतारा है काम। So at that point I thought कि यार ऐसा एक कोर्स डेवलप करना चाहिए कि पाकिस्तानी स्टूडेंट को urdu देसी तड़के वाली जुबानों के अंदर टोटके बताए जाएं, नुस्खे बताए जाएं कि ये लो पकड़ो, scientific writing ऐसे की जाती है। और जब मैंने उस उन चीज़ों को पढ़ना स्टार्ट किया, इंप्लीमेंट करना स्टार्ट किया, तो हमने आज से दो साल पहले एक scientific writing की वर्कशॉप करवाई, उसकी फीस थी तीन हज़ार रुपया। उस वर्कशॉप के बाद मैंने बोला कि सारे सारे बच्चे रिव्यू आर्टिकल लिखेंगे। नो रिव्यू आर्टिकल हमने लिखे, ऑब्वियसली वो बच्चे जो हैं बीच बीच में से छोड़ते गए और वो स्ट्रिक्टनेस को फॉलो नहीं कर पाए, तो उसमें से सारे के सारे तो पब्लिश नहीं हुए, but we tried to publish some of them.
Then we created a group from, uh, this kind of workshop और हमने दो ऐसे आर्टिकल पब्लिश किए which I am gonna show you now कि वो दो आर्टिकल कौन से थे। एक तो इन प्रोसेस है फिलहाल के लिए, लेकिन एक पब्लिश हुआ और उस एक पब्लिश्ड आर्टिकल की बेस पे मेरा कोई भी आर्टिकल इतना हैवी नहीं गया जितना वो आर्टिकल गया था। और वो आर्टिकल क्या कहता था, किस बारे में था, उसके बारे में मैं आप बात करता हूँ। ये आपके सामने मैं अभी स्क्रीन अपनी शेयर करता हूँ and in that screen you will see कि किस तरीके से ये काम कर रही थी। अब यहाँ पे अगर आप जाएंगे तो मेरे पास गूगल स्कॉलर की मैं अपनी प्रोफाइल पे जाता हूँ, सिंपली यहाँ से सिलेक्ट करके मेरे पास गूगल स्कॉलर के ऊपर मैं जाता हूँ एंड यहाँ पे माई प्रोफाइल पे जाके ये मेरी गूगल स्कॉलर की प्रोफाइल है जिसको हम डिस्कस करेंगे। तो जो आर्टिकल हमारा सबसे ऊपर गया that was this article, recent advances in bioremediation of heavy metals and persistent organic pollutants. ये एक रिव्यू आर्टिकल था। इन बच्चों को मैंने स्टार्ट से सिखाया और साथ में लेके चला and then we have this review article publish in Science of the Total Environment. Science of the Total Environment अगर किसी को नहीं पता तो ये एक ऐसा जर्नल है जो बेसिकली 9.8 इंपैक्ट फैक्टर रखता है। So this was the fruit of our, uh, one of the scientific writing workshop. और बिलीव मी कि ये बच्चों ने अच्छा खासा काम किया मेरे साथ। ऑब्वियसली ज़्यादातर काम जो था वो हम में से कुछ लोगों ने किया, but still they were learning, तो हमने इस पे काम करके इस आर्टिकल को पब्लिश, पब्लिश किया। अब इस आर्टिकल को पब्लिश करने का सबसे बड़ा एडवांटेज ये था कि एक तो मैं जर्मनी में हूँ तो इस वजह से मेरी अपनी यूनिवर्सिटी के थ्रू मैंने इसको पब्लिश किया, और ये बेसिकली उस वक्त हमारे पास ओपन एक्सेस नहीं होती थी तो हमने सीधा इसको as it is hybrid journal में as a hybrid subscription model में पब्लिश कर दिया। और अगर आप गौर करें तो ये सारे इंस्टीट्यूट हैं। And one of the reviewers asked कि यार ये जो इंस्टीट्यूट इतने हैं, कोई हंगरी से है, कोई जर्मनी से है, कोई चाइना से है, कोई कहीं से, कोई कहीं से है, आपने कैसे इकट्ठा किया खुद को? तो मैंने उनको बाकायदा रिव्यू आर्टिकल जब वो रिव्यू कर रहे थे उस प्रोसेस में एक रिस्पॉन्स में आंसर भी दिया कि हम एक वर्कशॉप में इकट्ठे हुए थे। So our main aim is कि इस तरह के आर्टिकल एट द एंड जब हमारा तीन माह का कोर्स होगा उसे पब्लिश करना। बाय द वे अगर इस आर्टिकल को गौर से देखें तो अभी तक इस आर्टिकल को छियासठ साइटेशंस मिल चुकी हैं और तीन साल हुए हैं, 2022, 23 और 24वां चल रहा है अभी। 66 साइटेशन है इस आर्टिकल की, which is one of the best thing in in research. क्या होती है साइटेशन उसके बारे में भी हम देखेंगे। और ये मेरा फोर्थ मोस्ट साइटेड आर्टिकल है जिसका मैं फर्स्ट ऑथर हूँ, समथिंग लाइक दैट। अब अगर आप गौर करें तो scientific writing के अंदर बड़ी चीजें मैटर करती हैं, जिनमें से एक साइटेशन होती है। साइटेशन क्या है? जैसे आपने कोई चीज पब्लिश की है और कोई और उससे रिलेटेड चीज पब्लिश कर रहा है और वो बताता है कि अम्मार ने फलां पेपर में ये लिखा था, so this is called citation. तो जब इसमें ज्यादा साइटेशन आती हैं तो अच्छा पेपर गिना जाता है। इवन दो तो वो, एक बात है ना कि जब ज्यादा बारिश आती है तो ज्यादा पानी आता है, कम बारिश आती है तो कम पानी आता है। तो जब सा-, ज्यादा साइटेशन आती है आपकी प्रोफाइल ज्यादा हाईलाइट होती है, आपको ज्यादा जर्नल, अच्छे जर्नल्स जो हैं वो बेसिकली ज्यादा प्रेफर करते हैं। सो scientific writing के अंदर ये चीजें मैटर करती हैं। बताने का मकसद ये है कि scientific writing is starting from an idea.
right? Laying down the idea, उस आइडिया के ऊपर थोड़ा सा रिसर्च करना, वो रिसर्च लैब में हो सकती है, फील्ड में हो सकती है, आपके घर में बैठे हुए आपके पीसी पे हो सकती है। रिसर्च करके उसकी रिपोर्ट पब्लिश करना कि इसमें हमने क्या किया, कैसे किया, क्यों किया और इसमें से क्या रिजल्ट्स आए। इसको बोलते हैं साइंटिफिक रिसर्च को रिपोर्ट करना। या साइंस की सारी इसके इर्द गिर्द घूमती है अगर हम देखा जाए तो। अब scientific writing के कुछ एग्जांपल्स भी हैं जो मैं आपको दिखाने भी वाला हूं, और फिर हम इस पे और भी बात करेंगे कि scientific writing ज़रूरी क्यों है, हमें एज ए पाकिस्तानी या as a researcher scientific writing पे फोकस करना क्यों ज़रूरी है और लोग पुराने ज़माने में क्यों scientific writing के ऊपर फोकस करते थे, इसके ऊपर हम बात करते हैं। अब बहुत ज़्यादा लोग आप में से ऑलरेडी, अ, उस वर्कशॉप में थे तो उनको ये चीज़ें पहले से पता होंगी, but I will now explain each and everything here, right. अब हमारे पास जब data होता है, रिसर्च होती है, या कोई भी साइंटिस्ट जब भी कोई चीज़ लिखता है या उसके बारे में बताता है तो उसकी कुछ रीजंस होती हैं और उसके कुछ मीडियम्स होती हैं। आप जब भी कोई रिसर्च करते हो, या तो आप ओरल कम्युनिकेशन के थ्रू बता देते हो जिसमें सेमिनार्स होते हैं, जिसमें ओरल प्रेजेंटेशन होती हैं, साइंस पिच टॉक्स होती हैं, researchers नाइट होती हैं, साइंटिफिक मेला वगैरह होता है, पोस्टर आप कहीं पे प्रेजेंट करते हो या data रिपोर्ट्स वगैरह बनाते हो। तो साइंस को जब आप कम्युनिकेट करते हैं तो ये कुछ चीजें हैं जो आप अपने माइंड में रखते हैं कि ओरली करना है तो ये तरीकाकार है, writing में करना है तो आपके पास ये तरीकाकार होता है जिसमें रिसर्च पेपर्स हैं, रिव्यू आर्टिकल्स हो सकते हैं, एनालिटिकल आउटकम्स हो सकती हैं, प्रोजेक्ट प्रपोजल हो सकता है, रैपिड कम्युनिकेशन हो सकते हैं, ट्विटर या लिंक्डइन की पोस्ट भी scientific writing में आजकल गिनी जाती है। तो ये सारा काम करने के लिए आपको scientific writing आना जरूरी है अगर आप लिख रहे हैं। अगर आप ओरली भी किसी को बता रहे हैं तो फिर भी scientific writing आना जरूरी है। वाई? बिकॉज सेमिनार के अंदर आपने प्रेजेंटेशंस वगैरह देनी है तो आपकी प्रेजेंटेशन में कुछ तो लिखा होगा ना। ओरल प्रेजेंटेशन देनी है तो तब भी, अगर आपने पिच टॉक देनी है तब भी, researchers नाइट में जाके दोस्तों को बताना है या आम आवाम को बताना है, आम जनता को बताना है तो तब भी, साइंटिफिक मेला में जाना है तब भी, पोस्टर बनाना है तो पोस्टर में भी तो कुछ लिखना पड़ना है। So these are few oral and written communication things. अब एक कहावत बड़ी scientific writing के अंदर चलती है, भाई या तो पब्लिश कर लो या पैरिश हो जाओ। पब्लिश और पैरिश, ठीक है। इसका मतलब यह है कि आपने कोई काम किया, जब तक आप उसे पब्लिश नहीं ना करते इसका मतलब आपने वो काम ही नहीं किया, सही है। इसकी सिंपल एग्जांपल मैं देता हूं यहाँ पे, अगर रिसर्च पब्लिश नहीं की तो समझे रिसर्च ही नहीं की। आप में से काफी लोग scientific writing इस वजह से सीख रहे हैं कि वो जो रिसर्च कर रहे हैं उनको लिखना आ जाए या उनको पब्लिश करना आ जाए या उनको लोगों को बताना आ जाए कि scientific writing होती क्या है। और मैं आपको एक बात बता दूं, 95% ऑफ द theses या रिसर्च आर्टिकल्स या रिव्यू आर्टिकल्स यूनिवर्सिटी की शेल्फ्स के अंदर रहते हैं, सिर्फ पाँच परसेंट बाहर आते हैं। बाहर से मुराद उस पर कोई रियलिटी रियलिटी में काम होता है, या वो स्टार्टअप्स बनते हैं, स्पिन ऑफ्स बनते हैं, या वो दुनिया में कोई इनकलाब बर्पा करते हैं, ठीक है। वो पाँच परसेंट के करीब भी नहीं होते, इवन दो मैं कहूँगा टू टू थ्री परसेंट के करीब होते हैं। लेकिन जब भी आप कोई चीज लिख ही नहीं रहे तो कम से कम वो पांच परसेंट में तो आनी ही नहीं है। इसके बाद आपकी रिसर्च ही ज़ाया हो रही है, यानी कि जो आप रिसर्च कर रहे हैं अगर आप उस पर कुछ लिख ही नहीं रहे, ना तो वो पचानवे में आनी है ना पांच में आनी है, यानी कि जो writing राइट अप फॉर्म के अंदर नहीं अवेलेबल वो पांच में आने के तो उसके चांसेस ही नहीं बनते, यानी कि दुनिया में इनकलाब के तो चांसेस हैं ही नहीं ना फिर उसके। ऑन दी अदर साइड अगर आप अपना data अपने ड्रॉर्स में रख के बैठ जाते हैं ना, तो बिलीव मी सालों साल वो रिसर्च पड़ी रहेगी, तो वो रिसर्च पुरानी हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि जब भी आप कोई रिसर्च करो फौरन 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 लिखे पब्लिश करो। रीजन बिहाइंड दैट, आपको एज ए साइंटिस्ट या एज ए राइटर दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं आपकी लाइफ के अंदर। सबसे पहली चीज उसमें यह होती है कि जो आप रिसर्च कर रहे हैं उसका एनालिसिस करना है और अच्छे वाला एनालिसिस करके उस रिजल्ट से आउटकम लेने हैं। दूसरी चीज होती है उस रिसर्च को, आउटकम को लिखना, और लिखना भी ऐसा लिखना कि जब वो लोग उसे पढ़ें कहें वाह क्या बात है। समझ रहे हैं बात को? समझे आप? नहीं समझे? दोबारा बताता हूं। अगर आप scientific writing नहीं करते तो इसका मतलब है आपको लोग नहीं जानते। लोग कौन से नहीं जानते? जो साइंटिस्ट है वो नहीं जानते। अब मैं एक रिसर्चर हूं, मैंने एमफिल में एडमिशन लेना है और जहां पे मैंने एडमिशन लेना है, मैं एग्जांपल दे रहा हूं, वहां पे एक रिक्वायरमेंट है कि अगर आपकी पब्लिकेशन है तो आपके चांसेस ज्यादा हैं, ठीक है। अब इसका मतलब है this is one of the criteria of selection. दूसरी साइड पे जब मैं phd में कहीं पे अप्लाई करता हूं तब भी ये क्राइटेरिया है। तीसरी साइड पे phd के बाद भी सिर्फ एक ही मैट्रिक होता है which is publication, that matters a lot. इस वजह से scientific writing जरूरी है। अब आप में से काफी लोग सोच रहे होंगे कि ठीक है यार scientific writing जरूरी है तो सानू भी पता है, अगे और बताओ इसमें चलते हैं जी, उसी तरफ आ रहे हैं, टेंशन ना लें। अब यहां पे अगर आप गौर करें, पब्लिश क्यों करते हैं लोग? पहली बात, पुराने दौर के अंदर पब्लिश इस वजह से की जाती थी कोई भी चीज कि वो ज्यादा लोगों तक पहुंचे। जैसे कोविड नाइनटीन की वैक्सीन थी, कोविड नाइनटीन की वैक्सीन ज्यादा लोगों तक इस वजह से पहुंची क्योंकि ओपन सोर्स हो गई थी ये, और काफी लोग जो हैं इसको इंडस्ट्री में रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया था लोगों ने, क्योंकि लोग इस पे काम कर रहे थे, एंड देन जो गवर्नमेंट है उन्होंने फंडिंग स्टार्ट कर दी। सेकंड, आपको पता होगा कि इब्ने सीना, ठीक है, जिसको एविचीना भी बोला जाता है यहाँ पे यूरोप के अंदर या वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर, वो अगर अपनी किताब ही ना लिखते द द कैनन ऑफ मेडिसिन, तो आज मेडिसिन में इतनी जिद्दत ना होती। Einstein E is equal to M C square ना बताते तो दुनिया में जितना भी रिलेटिविटी की थ्योरी के ऊपर काम हुआ आज तक नहीं होता। न्यूटन के ऊपर सेब गिरा और न्यूटन दरख्त ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, सो दैट didn't, that couldn't change anything. लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है, न्यूटन के ऊपर सेब गिरा, उसने सोचा और ग्रेविटी का तसव्वुर दिया। इसी तरीके से इब्ने फरनास ने अगर वो पर लगा के उड़ने की कोशिश ना करते तो आज एविएशन इंडस्ट्री में इतनी जिद्दत ना आती। इसी तरीके से वो साइंटिस्ट जिन्होंने एक छड़ी की लेंथ की बेस पे, साए की डायरेक्शन की बेस पे डिस्टेंस माप लिया था अर्थ टू सन, अगर वो ना करते तो आज दुनिया इतनी एडवांस ना हुई होती। So there are many things, अगर आप पब्लिश नहीं करते तो लोगों को पता नहीं चलता। और पुराने दौर में ही अब भी अगर आप दुनिया में कुछ नया करना चाहते हैं then you have to write your results. अब राइट सारे के सारे रिजल्ट करके पब्लिश करना जरूरी है या पेटेंट करना जरूरी है, that is a kind of advance thing. लेकिन अगर आप गौर करें इस वक्त चाइना और यूएसए की अच्छी खासी वॉर चल रही है इन साइंटिफिक रिसर्च, और पेपर की बेस पे यूएसए और चाइना साथ साथ चल रहे हैं and they are spending a lot of money in publication. और आपने ये भी देखा होगा कि रिसर्च ही है जो एआई को एडवांस कर रही है, वो रिसर्च ही है जो बेसिकली क्योर कर रही है डिजीजेस को, वो रिसर्च ही है जो थ्योरी इन प्रैक्टिस लेके आ रही है। And there are many other application जो साइंटिफिक रिसर्च के थ्रू हो रही हैं। और अगर आप साइंटिफिक रिसर्च को पब्लिश नहीं करते या किसी को बताते नहीं है, that means you are not doing your job, और हम तोल कम कर रहे हैं। ऐसे ही है ना। अब मैं एक मिसाल देता हूँ यार, मेरी जॉब है साइंस का काम करना एज ए साइंटिस्ट या एज ए एमफिल स्टूडेंट या phd स्टूडेंट, और अगर मैं अपनी जॉब को, एक रिक्वायरमेंट है ना कि theses पब्लिश करना या पेपर पब्लिश करना मेरी जॉब का हिस्सा, अगर मैं नहीं करता तो मैं क्या कर रहा हूँ, अपने फराइज को सरंजाम नहीं दे रहा। ऐसे ही है। सेकेंडली मैं क्या कर रहा हूँ, तोल में कमी कर रहा हूँ, सैलरी मैं पूरी ले रहा हूँ, पब्लिश कुछ कर नहीं रहा। So this is one of the things. Secondly, science की दुनिया के अंदर वही लोग आते हैं जिन्हें कुछ अनोखा करने का शौक होता है। द थर्ड थिंग इज, अच्छा लिखारी हमेशा अच्छा साइंटिस्ट गिना जाता है। आपको भी पता है जिस बंदे का पेपर बहुत बड़े जर्नल या बहुत बड़ी वेबसाइट पे पब्लिश हो जाए, इसका मतलब ये होता है कि उस बंदे ने अच्छा लिखा हुआ है, बेशक पीछे से उसने अच्छा काम ना किया हो, लेकिन अच्छी स्टोरी बताना भी एक आर्ट है। सो scientific writing में स्टोरी बड़ी मैटर करती है। स्टोरी के ऊपर ही बात करेंगे और अब हम एक टेक्निक यूज करेंगे और उस टेक्निक का नाम है कीवर्ड्स। ठीक है, अब जैसे मैंने आपको इंट्रोडक्शन करवाया और बताया कि scientific writing क्या है, अब मैं कीवर्ड्स बोलूंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि मैं कौन हूं और मैं क्या कर रहा हूं। ऑब्वियसली मैंने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया और उस पर हम बात करेंगे। ले जनाब, अब हम जो काम करने वाले हैं वो एक छोटी सी प्रैक्टिस है। वो प्रैक्टिस ये है कि हमने कीवर्ड्स में अपना इंट्रोडक्शन करवाना है। जैसे कि मेरा नाम जो भी है, मैं क्या करता हूँ, कहाँ पे हूँ, कहाँ पे नहीं हूँ, आप सिर्फ गौर से सुनेंगे ना, आपको अंदाजा हो जाएगा मेरी स्टोरी का with keywords. And keywords are important everywhere.
गूगल पे सर्च करें कीवर्ड्स, मेटा एआई, एआई, हर जगह पे कीवर्ड्स मैटर करते हैं। और आपकी साइंस writing के अंदर कीवर्ड्स और भी मैटर करते हैं। क्यों? क्योंकि जब आप कुछ लिख रहे होते हैं ना, तो आपकी लिखने के अंदर अगर कीवर्ड्स झलक रहे होंगे ना, तो जो भी बंदा उस चीज को सर्च करेगा आपका पेपर उठ के उसके सामने आ जाएगा। इवन दो इसको अगर रिवर्स इंजीनियरिंग मैं करूं तो जो चीज मुझे चाहिए, मतलब मेरा काम अगर एनवायरमेंटल साइंसेस पे है तो मुझे मेरे अगर कीवर्ड्स पता होंगे ना, then I can find anything related to my research, which is basis for doing literature review. ठीक है, और scientific writing के सबसे पहला पार्ट होता है डूइंग अ literature review. और literature review क्या होता है कि आपको पता तो हो ना लोगों ने क्या काम किया है। इसकी मिसाल मैं देता हूँ, आज मैं बैठा बैठा यहाँ पे ऐवें कह देता हूँ कि जी, अ, साबुन जो है मैं घर पे बना सकता हूँ। अगर मुझे यही नहीं पता होगा कि दुनिया में साबुन बनाने पे इतनी ज्यादा रिसर्च चल चुकी है कि सोप कैसे डेवलप होता है, अरोमा क्या होती है, तो मैं जितना मर्जी अच्छा बनाते जाऊं मैं इनोवेटिव नहीं हूँ। क्यों नहीं इनोवेटिव? क्योंकि जो मैंने बनाया वो पहले कोई बना चुका है, मुझे नहीं पता, वो मेरी गलती है। ठीक है, उन्होंने बनाया, उन्होंने पब्लिश की हैं चीजें, रिसर्च में पढ़ी हैं, बट I don't know कि किस किस ने क्या क्या किया है। तो इसका मतलब यह है to be an innovative scientist या innovative researcher, I should know कि दुनिया ने क्या किया है। ऐसे ही है, मिसाल के तौर पे अनोखा काम वही होता है ना जो किसी ने ना किया हो। एक बंदा घर बैठा कही, कही जाए कि, अ, मैं बहुत सोहना वा, और जो बाहर ही नहीं निकलिया, उन्हें देखा नहीं सोहनी दुनिया नू, तो उसको क्या पता चलना है कि खूबसूरती क्या होती है। समझ रहे हैं बात को? बाकी तो शीशे च सारे सोहने लगते हैं अपने आप नूं। So on a lighter note, let's jump into the this practice. आपने क्या करना है, अब आपने पांच कीवर्ड्स में अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना है। मैं इंट्रोड्यूस करवाता हूं पहले अम्मार, phd, फैसलाबाद, जर्मनी, साइंटिस्ट। समझ आ गई बात की? पांच कीवर्ड्स मैंने बोले हैं, मैंने अपना नाम बता दिया, ये भी बता दिया मैंने phd की है, मैंने ये भी बता दिया कि मैं कहाँ से हूँ, मैंने ये भी बता दिया अब कहाँ पे हूँ और मेरा काम क्या है। ठीक है, पांच कीवर्ड्स। और ये पांच कीवर्ड्स अगर आप अपने बारे में डिजाइन कर सकते हैं, आप किसी भी टॉपिक के बारे में भी डिजाइन कर सकते हैं। तो पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आपने अपने बारे में ये पांच कीवर्ड्स डिजाइन करने हैं, अपने बारे में पांच कीवर्ड्स। और ये आपको दुनिया के बड़े-बड़े इंटरव्यूज में भी कामयाबी दे सकती है ये वाली चीज। कैसे? आप किसी भी इंटरव्यू में जाएं, पहला क्वेश्चन क्या होता है? इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो तो तुझे कहानियां पान लग जाते हो, अ, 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 मेरा नाम अम्मार है, अ, मैं, मैं, मैं ना फैसलाबाद से आया हूँ। वो भोले वाला सीन हो जाता है फिर एंड टाइम पे, और रट्टा लगाया होता है ना हमने। सो आई नो कि आप में से काफ़ी ऐसे कम्युनिकेटर भी हैं जिनको बहुत अच्छे तरीके से पता है, but now you have to write five keywords that will explain your personality. ठीक है, और वो कीवर्ड्स आपने चैट में लिखने हैं टू एवरीवन।
ठीक है, और जब ये आप चैट में लिखेंगे, believe me you will see lot of things. और ये कीवर्ड्स ही आपको एक दूसरे के साथ टीम अप करने में हेल्प आउट करेंगे। और कीवर्ड्स लिखने हैं, की लाइंस नहीं लिखनी। आप सबसे मेरी एक और रिक्वेस्ट है, जिनके कैमरे बंद हैं, खुदा दा ना ही कैमरे ऑन कर लो। बिलीव मी, सिर्फ मैं देख रहा हूँ, कोई और नहीं देख रहा। ये वो वाला सीन हो जाएगा ना, कोई देखे ना देखे शब्बीर तो देखेगा। मैं सिर्फ यही कह रहा हूँ कि कोई देखे ना देखे, अम्मार तो देखेगा यहाँ पे। सो प्लीज, कभी आपने ये पहले प्रैक्टिस की है कीवर्ड्स की? अगर किसी ने किया then please put your reaction. जो लोग मुझे डीजे अम्मार समझ रहे हैं, बिलीव मी ऐसा कुछ नहीं होने वाला। कैमरे ऑन कर लें, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आप सीख भी रहे हैं कि नहीं। सईद भाई क्रिकेट के ग्राउंड में घूम रहे हैं या छत पे? छत पे होंगे। डोंट वरी, कैमरा ऑन करने से कम से कम ना आपको ये होगा कि यार हमने सीखना है। राइट, टाइमर हमारा चल रहा है, मैं आपको बता दूंगा कि कब आपने लिखना बंद करना है। सो दो मिनट में और दे देता हूँ, आप अपने कीवर्ड सोचें। आपने सिर्फ चैट में नहीं लिखने, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने पास एक नोटबुक रखें और उसके ऊपर फिजिकली ज़रूर लिखें प्लीज़। ये आपके साथ रहनी है चीज़ें। डिजिटल सारा कुछ गायब हो जाता है, आपको कितना याद है जो आज तक आपने डिजिटली लिखा हुआ है, इसीलिए फिजिकल नोटबुक पे लिखा करें।
सॉरी, मैंने सेटिंग मैंने चेंज नहीं की हुई थी, अब मैंने चेंज कर दिया। Now you can text everyone. और एक ही मैसेज पे टाइप किया करें। Okay, so we have only twenty seconds left. आपने कीवर्ड्स लिखने हैं अपने बारे में, जैसे मैंने बताया Ammar, PhD, Faisalabad, Germany and then scientist. तो ये मैंने चीज़ें बताई हैं। जिन लोगों ने रजिस्टर नहीं किया हुआ है, don't worry, at the end of this workshop I will send you the link to register, क्योंकि वो लिंक से आपको फर्दर अपडेट्स मिला करेंगी scientific writing की। So don't worry about that now. एक बात याद रखें, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है, मैंने क्या लिखा था? Ammar. So you don't need to say your full name in the keywords. Okay, time's up. आपने कीवर्ड्स लिखे होंगे, मुझे सेंड कर दिया, दैट्स गुड। लोगों को सेंड कर दिया, दैट्स गुड। अगर नहीं भी किया, don't worry about that, because we are going to do another practice now, right? क्या ख्याल है? अब सुनिएगा दोबारा से कीवर्ड्स। ये अब मेरे टॉपिक के कीवर्ड्स हैं, इंटरेस्ट जिसमें मैं रखता हूं और मेरा बैकग्राउंड क्या है, मैं कीवर्ड्स में आपको बताने वाला हूं। Again five keywords I am going to share with you. आपने फोकस करके सुनना है, सुन रहे हैं ना? लिखना बंद कर दे अब हम तो फिर ही सुने। चलें आपको मैं बताता हूँ, मैंने नाम वाम सब कुछ आपको बता दिया। I am not going to repeat the thing, same thing again, but I am going to show you something now. The first keyword is data scientist. Second one is bioinformatician. Third one is Codanics YouTube. Fourth one is small proteins. Fifth one is microbiology.
कुछ समझ आई? कीवर्ड्स की समझ आई? And now you can create sentences in your mind कि ये बंदा क्या कर रहा है और किस चीज पे काम कर रहा है। ठीक है, जो मैंने पांच कीवर्ड्स बोले हैं, इस तरीके से आप अपने फील्ड के बारे में पांच कीवर्ड्स अब बनाएंगे। And those keywords are going to help you to search the big data. मैं जितना मर्जी जोर से बिग कह लूं, फिर भी मेरा बिग बोलना छोटा रह जाना है, इतना ज्यादा data अवेलेबल है फॉर रिसर्च papers. और वो मैं आपको ट्रिक बताने लगा हूं इस एक प्रैक्टिस के बाद कि कैसे आप फिर उस data को सर्च करेंगे, राइट? नाम नहीं बताना क्योंकि नाम आपका मैंने पहले स्टार्ट में बता दिया था कि आपने अपनी जूम की आईडी के ऊपर रीनेम करके ओरिजिनल नाम लिख लेना। Now you have to write five keywords about your field of study या फील्ड ऑफ इंटरेस्ट, राइट? और फिजिकली नोटबुक पे भी लिखना है प्लीज। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो नोटबुक लेने गए हैं तब से आए नहीं है, वो आ जाओ भाई वापस आप लोग। कई लोगों ने अपने छोटे कजन्स की या जो घर में बच्चे होते हैं उनके बैगों में से निकाल लेनी इतनी इतनी कॉपियां, वो पूरने वालियां नहीं होती हैं डॉटेड लाइंस वाली, उस पर लिखना स्टार्ट करेंगे। आप लोग ब्रेनस्टॉर्म कर रहे होंगे और आपको समझ आ रही होगी कि कीवर्ड्स की साइंस क्या है। क्या ख्याल है? और अब आपका गूगल स्कॉलर यूज करने का तरीका बदलने वाला है आज। जो लोग गूगल स्कॉलर को नहीं जानते उनको मैं बता दूं, क्योंकि रिसेंटली मैंने चार रील्स, पांच रील्स अपलोड की हैं how to use Google Scholar, और उसका तरीका आपका बदलने वाला है। And then I am going to share with you some databases जहां पे आप कुछ भी सर्च करेंगे and you will see papers related only with your research.
जो लोग कंप्यूटर अपने पास लेके नहीं बैठे, लैपटॉप वगैरह, प्लीज़ उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि लैपटॉप अपने पास रख लें, बेशक मोबाइल से ऑनलाइन रहें, लेकिन साथ साथ प्रैक्टिस कीजिएगा, वरना बाद में ना आपको टाइम मिलना है, क्योंकि रील्स इतनी ज़्यादा आ जाती हैं, लोग फिर वहीं पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, रिसर्च में क्यों करना हमने। सो इस वजह से साथ साथ प्रैक्टिस करेंगे, it will help you a lot. Fine जी, ट्वेंटी सेकेंड्स टू गो, और इसके बाद हम प्रैक्टिस करने वाले हैं कि कीवर्ड्स क्यों मैटर करते हैं, ठीक है। और ये आपको साइंस दिखानी है कीवर्ड्स की मैंने। ओके, अच्छा जी, मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि कीवर्ड्स अभी सेंड ना करे कोई भी, बिकॉज अगर आपने अपने पास लिख लिया that's enough. Now we are going to see कैसे ये सब कुछ मैटर करता है and how you can actually implement the same technique inside your research. तो ये आपके सामने मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ अपनी, और यहाँ पे आप स्क्रीन देख सकते हैं, और इस स्क्रीन के ऊपर हम काम करेंगे, कीवर्ड्स का देखेंगे किस तरीके से ये मैटर करते हैं। सबसे पहले तो गूगल पे मैं जाता हूँ। गूगल पे जाने के बाद मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे, अ, कोई भी चीज़ यहाँ पे लिखता हूँ सर्च के अंदर, और उसमें मैं लिख देता हूँ data साइंस, ठीक है। अब आपने देखा कि data साइंस जैसे मैंने लिखा है तो data साइंस से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें मेरे पास आ गई, right. And you can see videos भी हैं और बाकी चीज़ें भी हैं, और रिसर्च पेपर्स बहुत कम हैं। इसी वजह से जब भी आपने कोई पेपर सर्च करना होता है आप गूगल पे नहीं जाते, आप एक स्पेसिफिक गूगल का सर्च इंजन है जिसका नाम है गूगल स्कॉलर, आप उस पे जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं गूगल स्कॉलर पे आ गया हूँ, and now you can see that Google Scholar पे क्लिक करने के बाद सबसे पहली मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी प्रोफाइल जनरेट करें। गूगल स्कॉलर पे जाके आप अपने आप की अपीयरेंस बनाएं। कैसे? मैं यहाँ पे माई प्रोफाइल लिखता हूँ, यू विल सी कि ये मेरे नाम से अगर कोई मुझे गूगल स्कॉलर पे सर्च करेगा, से फॉर एग्जाम्पल अम्मार तुफैल लिख के, तो ये मेरी प्रोफाइल ऐसे आ जाएगी, किसी भी यूनिवर्सिटी के साथ अफिलिएटेड अगर मैं हुआ उस वक्त तो उस वक्त की, ठीक है, या मैं अपडेट कर दूंगा इसको, so, uh, that can help here. अब यहाँ पे देखें कि ये प्रोफाइल अगर आपकी नहीं जनरेटेड तो अभी आप बना लें, और अभी से मुराद अभी नहीं, लिख के रख लें, इसको आप बनाइएगा गूगल स्कॉलर की अपनी प्रोफाइल, जैसे फेसबुक की बनाते हैं आप, इंस्टाग्राम की बनाते हैं या सम अदर चीज़ों की आप बनाते हैं। जैसे आप इस प्रोफाइल को बनाएंगे then it will help you to do some things. कैसे? इस प्रोफाइल के थ्रू आप काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं, और उसमें पहली चीज़ ये है कि जब आपकी प्रोफाइल होती है, आपका कोई भी आर्टिकल पब्लिश होता है, you can list them here, क्योंकि जब भी कोई आपको जॉब के लिए सर्च करता है या आपको फ्यूचर में कोई अपॉर्चुनिटी देने के लिए सर्च करता है, they go to your Google Scholar profile to check your publication. या इसके अलावा और भी डिफरेंट किस्म के आपके पास, अ, ज-, अ, चीज़ें होती हैं, जिसमें ऑर्किड्स भी है। अगर आप गूगल पे जाएं और ऑर्किड लिखें या तो ये भी एक इंजन होता है जिसके ऊपर आपकी प्रोफाइल होना ज़रूरी होता है, और इस तरह और भी होते हैं, but usually people prefer Google Scholar या रिसर्च गेट। रिसर्च गेट, तो या तो आप गूगल स्कॉलर पे जाएं या रिसर्च गेट पे जाएं। सो मैं यहाँ पे रिसर्च गेट पे भी चला जाता हूँ, रिसर्च गेट। सो ये कुछ आपकी प्रोफाइल को शो करने वाली चीज़ें होती हैं रिसर्च गेट की और गूगल स्कॉलर की। सो रिसर्च गेट और गूगल स्कॉलर पे आप अपनी प्रोफाइल बना लेंगे। Second thing is, Google Scholar पे जाके आप यहाँ पे कुछ भी सर्च कर सकते हैं, और गूगल स्कॉलर को यूज़ करने के कई तरीक़ेकार हैं, लेकिन आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ those are going to change the way you search. ठीक है, आप में से काफ़ी लोग गूगल स्कॉलर पहले भी यूज़ करते हैं, but today we are going to do something using keywords, और आप देखेंगे कि आप अपनी सर्च को कैसे रिफाइन कर सकते हैं। तैयार हैं जी? लें जनाब, अब हम जो काम करने वाले हैं वो एक छोटी सी प्रैक्टिस है। वो प्रैक्टिस ये है कि हमने कीवर्ड्स में अपना इंट्रोडक्शन करवाना है। जैसे कि मेरा नाम जो भी है, मैं क्या करता हूँ, कहाँ पे हूँ, कहाँ पे नहीं हूँ, आप सिर्फ गौर से सुनेंगे ना, आपको अंदाजा हो जाएगा मेरी स्टोरी का with keywords. And keywords are important everywhere. Google पे सर्च करें कीवर्ड्स, मेटा एआई, एआई, हर जगह पे कीवर्ड्स मैटर करते हैं। और आपकी साइंस writing के अंदर कीवर्ड्स और भी मैटर करते हैं। क्यों? क्योंकि जब आप कुछ लिख रहे होते हैं ना, तो आपकी लिखने के अंदर अगर कीवर्ड्स झलक रहे होंगे ना, तो जो भी बंदा उस चीज को सर्च करेगा आपका पेपर उठ के उसके सामने आ जाएगा। इवन दो इसको अगर रिवर्स इंजीनियरिंग मैं करूं तो जो चीज मुझे चाहिए, मतलब मेरा काम अगर एनवायरमेंटल साइंसेस पे है तो मुझे मेरे अगर कीवर्ड्स पता होंगे ना, then I can find anything related to my research, which is basis for doing literature review. ठीक है, और scientific writing के सबसे पहला पार्ट होता है डूइंग अ literature review. और literature review क्या होता है कि आपको पता तो हो ना लोगों ने क्या काम किया है। इसकी मिसाल मैं देता हूँ, आज मैं बैठा बैठा यहाँ पे ऐवें कह देता हूँ कि जी आ, साबुन जो है मैं घर पे बना सकता हूँ। अगर मुझे यही नहीं पता होगा कि दुनिया में साबुन बनाने पे इतनी ज़्यादा रिसर्च चल चुकी है कि सोप कैसे डेवलप होता है, अरोमा क्या होती है, तो मैं जितना मर्जी अच्छा बनाते जाऊँ मैं इनोवेटिव नहीं हूँ। क्यों नहीं इनोवेटिव? क्योंकि जो मैंने बनाया वो पहले कोई बना चुका है, मुझे नहीं पता, वो मेरी गलती है। ठीक है, उन्होंने बनाया, उन्होंने पब्लिश की हैं चीजें, रिसर्च में पढ़ी हैं, बट I don't know कि किस किस ने क्या क्या किया है। तो इसका मतलब यह है, to be an innovative scientist या innovative researcher, I should know कि दुनिया ने क्या किया है। ऐसे ही है, मिसाल के तौर पे अनोखा काम वही होता है ना जो किसी ने ना किया हो। एक बंदा घर बैठा कही कही जाए कि मैं बहुत सोहना वा, वो जो बाहर ही नहीं निकलिया, उन्हें देखा नहीं सोहनी दुनिया नू, तो उसको क्या पता चलना है कि खूबसूरती क्या होती है। समझ रहे हैं बात को? बाकी तो शीशे च सारे सोहने लगते हैं अपने आप नूं। So on a lighter note, let's jump into the this practice. आपने क्या करना है, आपने पांच कीवर्ड्स में अपने आप को इंट्रोड्यूस करवाना है। मैं इंट्रोड्यूस करवाता हूं पहले अम्मार, phd, Faisalabad, Germany, scientist. समझ आ गई बात की? पांच कीवर्ड्स मैंने बोले हैं, मैंने अपना नाम बता दिया, ये भी बता दिया मैंने phd की है, मैंने ये भी बता दिया कि मैं कहाँ से हूँ, मैंने ये भी बता दिया अब कहाँ पे हूँ और मेरा काम क्या है। ठीक है, पांच कीवर्ड्स। और ये पांच कीवर्ड्स अगर आप अपने बारे में डिजाइन कर सकते हैं, आप किसी भी टॉपिक के बारे में भी डिजाइन कर सकते हैं। तो पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आपने अपने बारे में ये पांच कीवर्ड्स डिजाइन करने हैं, अपने बारे में पांच कीवर्ड्स। और ये आपको दुनिया के बड़े-बड़े इंटरव्यूज में भी कामयाबी दे सकती है ये वाली चीज। कैसे? आप किसी भी इंटरव्यू में जाएं, पहला क्वेश्चन क्या होता है? इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। तो तो तुझे कहानियां पान लग जाते हो, अ, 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 मेरा नाम अमार है, अ, मैं, मैं, मैं ना फैसलाबाद से आया हूँ, वो भोले वाला सीन हो जाता है फिर एंड टाइम पे, और रट्टा लगाया होता है ना हमने। सो आई नो कि आप में से काफ़ी ऐसे कम्युनिकेटर भी हैं जिनको बहुत अच्छे तरीके से पता है, but now you have to write five keywords that will explain your personality. ठीक है, और वो कीवर्ड्स आपने चैट में लिखने हैं टू एवरीवन। ठीक है, और जब ये आप चैट में लिखेंगे, believe me you will see lot of things. और ये कीवर्ड्स ही आपको एक दूसरे के साथ टीम अप करने में हेल्प आउट करेंगे। और कीवर्ड्स लिखने हैं, की लाइंस नहीं लिखनी। आप सबसे मेरी एक और रिक्वेस्ट है, जिनके कैमरे बंद हैं, खुदा दा ना ही कैमरे ऑन कर लो। बिलीव मी, सिर्फ मैं देख रहा हूँ, कोई और नहीं देख रहा। ये वो वाला सीन हो जाएगा ना, कोई देखे ना देखे, शब्बीर तो देखेगा। मैं सिर्फ यही कह रहा हूँ कि कोई देखे ना देखे, अम्मार तो देखेगा यहाँ पे। सो प्लीज, कभी आपने ये पहले प्रैक्टिस की है कीवर्ड्स की? अगर किसी ने किया then please put your reaction.
जो लोग मुझे डीजे अम्मार समझ रहे हैं, बिलीव मी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। कैमरे ऑन कर लें, इससे मुझे पता चल जाएगा कि आप सीख भी रहे हैं कि नहीं। सईद भाई क्रिकेट के ग्राउंड में घूम रहे हैं या छत पे? छत पे होंगे। डोंट वरी, कैमरा ऑन करने से कम से कम ना आपको ये होगा कि यार हमने सीखना है। राइट, टाइमर हमारा चल रहा है, मैं आपको बता दूंगा कि कब आपने लिखना बंद करना है। सो दो मिनट में और दे देता हूँ, आप अपने कीवर्ड सोचें। आपने सिर्फ चैट में नहीं लिखने, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अपने पास एक नोटबुक रखें और उसके ऊपर फिजिकली ज़रूर लिखें प्लीज़। ये आपके साथ रहनी है चीज़ें। डिजिटल सारा कुछ गायब हो जाता है, आपको कितना याद है जो आज तक आपने डिजिटली लिखा हुआ है, इसीलिए फिजिकल नोटबुक पे लिखा करें। सॉरी, मैंने सेटिंग मैंने चेंज नहीं की हुई थी, अब मैंने चेंज कर दिया। Now you can text everyone. और एक ही मैसेज पे टाइप कर, किया करें। Okay, so we have only twenty seconds left. आपने कीवर्ड्स लिखने हैं अपने बारे में, जैसे मैंने बताया Ammar, PhD, Faisalabad, Germany and then scientist. तो ये मैंने चीज़ें बताई हैं। जिन लोगों ने रजिस्टर नहीं किया हुआ है, don't worry, at the end of this workshop I will send you the link to register, क्योंकि वो लिंक से आपको फर्दर अपडेट्स मिला करेंगी scientific writing की। So don't worry about that now. एक बात याद रखें, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है, मैंने क्या लिखा था? Ammar. So you don't need to say your full name in the keywords.
Okay, time's up. आपने कीवर्ड्स लिखे होंगे, मुझे सेंड कर दिया, दैट्स गुड, लोगों को सेंड कर दिया, दैट्स गुड। अगर नहीं भी किया, don't worry about that because we are going to do another practice now, right? क्या ख्याल है? अब सुनिएगा दोबारा से कीवर्ड्स। ये अब मेरे टॉपिक के कीवर्ड्स हैं, इंटरेस्ट जिसमें मैं रखता हूं और मेरा बैकग्राउंड क्या है, मैं कीवर्ड्स में आपको बताने वाला हूं। Again 5 keywords I am going to share with you. आपने फोकस करके सुनना है, सुन रहे हैं ना? लिखना बंद कर दे अब हम तो फिर ही सुने। चलें आपको मैं बताता हूँ, मैंने नाम वाम सब कुछ आपको बता दिया। I am not going to repeat the thing, same thing again, but I am going to show you something now. The first keyword is data scientist, second one is bioinformatician, third one is Codanics YouTube, fourth one is small proteins, fifth one is microbiology. कुछ समझ आई? कीवर्ड्स की समझ आई? And now you can create sentences in your mind कि ये बंदा क्या कर रहा है और किस चीज पे काम कर रहा है, ठीक है? जो मैंने 5 कीवर्ड्स बोले हैं, इस तरीके से आप अपने फील्ड के बारे में 5 कीवर्ड्स अब बनाएंगे। And those keywords are going to help you to search the big data. मैं जितना मर्जी जोर से बिग कह लूं, फिर भी मेरा बिग बोलना छोटा रह जाना है, इतना ज्यादा data अवेलेबल है फॉर रिसर्च papers. और वो मैं आपको ट्रिक बताने लगा हूं इस एक प्रैक्टिस के बाद कि कैसे आप फिर उस data को सर्च करेंगे, राइट? नाम नहीं बताना क्योंकि नाम आपका मैंने पहले स्टार्ट में बता दिया था कि आपने अपनी जूम की आईडी के ऊपर रीनेम करके ओरिजिनल नाम लिख लेना। Now you have to write 5 keywords about your field of study या फील्ड ऑफ इंटरेस्ट, राइट? और फिजिकली नोटबुक पे भी लिखना है प्लीज। कुछ लोग यहाँ पे ऐसे हैं जो नोटबुक लेने गए हैं तब से आए नहीं है, वो आ जाओ भाई वापस आप लोग। कई लोगों ने अपने छोटे कजन्स की या जो घर में बच्चे होते हैं उनके बैगों में से निकाल लेनी इतनी इतनी कॉपियां, वो पूरने वालियां नहीं होती हैं डॉटेड लाइंस वाली, उस पर लिखना स्टार्ट करेंगे। आप लोग ब्रेनस्टॉर्म कर रहे होंगे और आपको समझ आ रही होगी कि कीवर्ड्स की साइंस क्या है। क्या ख्याल है?
और अब आपका गूगल स्कॉलर यूज़ करने का तरीका बदलने वाला है आज। जो लोग गूगल स्कॉलर को नहीं जानते उनको मैं बता दूं, क्योंकि रिसेंटली मैंने, अ, चार रील्स, पांच रील्स अपलोड की हैं how to use Google Scholar, और उसका तरीका आपका बदलने वाला है। And then I am going to share with you some databases जहां पे आप कुछ भी सर्च करेंगे and you will see papers related only with your research. जो लोग कंप्यूटर अपने पास लेके नहीं बैठे, लैपटॉप वगैरह, प्लीज़ उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि लैपटॉप अपने पास रख लें, बेशक मोबाइल से ऑनलाइन रहें, लेकिन साथ साथ प्रैक्टिस कीजिएगा, वरना बाद में ना आपको टाइम मिलना है, क्योंकि रील्स इतनी ज़्यादा आ जाती हैं, लोग फिर वहीं पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, रिसर्च में क्यों करना हमने। सो इस वजह से साथ साथ प्रैक्टिस करेंगे, it will help you a lot. Fine ji, twenty seconds to go, और इसके बाद हम प्रैक्टिस करने वाले हैं कि कीवर्ड्स क्यों मैटर करते हैं, ठीक है। और ये आपको साइंस दिखानी है कीवर्ड्स की मैंने। ओके, अच्छा जी, मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि कीवर्ड्स अभी सेंड ना करे कोई भी, बिकॉज अगर आपने अपने पास लिख लिया that's enough. Now we are going to see कैसे ये सब कुछ मैटर करता है and how you can actually implement the same technique inside your research. तो ये आपके सामने मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ अपनी, और यहाँ पे आप स्क्रीन देख सकते हैं, और इस स्क्रीन के ऊपर हम काम करेंगे, कीवर्ड्स का देखेंगे किस तरीके से ये मैटर करते हैं। सबसे पहले तो गूगल पे मैं जाता हूँ। गूगल पे जाने के बाद मैं यहाँ पे कुछ लिखता हूँ, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे, अ, कोई भी चीज़ यहाँ पे लिखता हूँ सर्च के अंदर, और उसमें मैं लिख देता हूँ data साइंस, ठीक है। अब आपने देखा कि data साइंस जैसे मैंने लिखा है तो data साइंस से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें मेरे पास आ गई, right. And you can see videos भी हैं और बाकी चीज़ें भी हैं, और रिसर्च पेपर्स बहुत कम हैं। इसी वजह से जब भी आपने कोई पेपर सर्च करना होता है आप गूगल पे नहीं जाते, आप एक स्पेसिफिक गूगल का सर्च इंजन है जिसका नाम है गूगल स्कॉलर, आप उस पे जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं गूगल स्कॉलर पे आ गया हूँ, and now you can see that Google Scholar पे क्लिक करने के बाद सबसे पहली मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपनी प्रोफाइल जनरेट करें। गूगल स्कॉलर पे जाके आप अपने आप की अपीयरेंस बनाएं। कैसे? मैं यहाँ पे माई प्रोफाइल लिखता हूँ You will see कि ये मेरे नाम से अगर कोई मुझे गूगल स्कॉलर पे सर्च करेगा, से फॉर एग्जांपल अम्मार तुफैल लिख के, तो ये मेरी प्रोफाइल ऐसे आ जाएगी, किसी भी यूनिवर्सिटी के साथ अफिलिएटेड अगर मैं हुआ उस वक्त तो उस वक्त की, ठीक है, या मैं अपडेट कर दूंगा इसको, so, uh, that can help here. अब यहाँ पे देखें कि ये प्रोफाइल अगर आपकी नहीं जनरेटेड तो अभी आप बना लें, और अभी से मुराद अभी नहीं, लिख के रख लें, इसको आप बनाइएगा गूगल स्कॉलर की अपनी प्रोफाइल, जैसे फेसबुक की बनाते हैं आप, इंस्टाग्राम की बनाते हैं या सम अदर चीज़ों की आप बनाते हैं। जैसे आप इस प्रोफाइल को बनाएंगे then it will help you to do some things. कैसे? इस प्रोफाइल के थ्रू आप काफ़ी चीज़ें कर सकते हैं, और उसमें पहली चीज़ ये है कि जब आपकी प्रोफाइल होती है, आपका कोई भी आर्टिकल पब्लिश होता है, you can list them here, क्योंकि जब भी कोई आपको जॉब के लिए सर्च करता है या आपको फ्यूचर में कोई अपॉर्चुनिटी देने के लिए सर्च करता है, they go to your Google Scholar profile to check your publication. या इसके अलावा और भी डिफरेंट किस्म के आपके पास, अ, ज-, अ, चीज़ें होती हैं, जिसमें ऑर्किड्स भी है। अगर आप गूगल पे जाएं और ऑर्किड लिखें या तो ये भी एक, अ, इंजन होता है जिसके ऊपर आपकी प्रोफाइल होना ज़रूरी होता है, और इस तरह और भी होते हैं, but usually people prefer Google Scholar या रिसर्च गेट। रिसर्च गेट, तो या तो आप गूगल स्कॉलर पे जाएं या रिसर्च गेट पे जाएं। सो मैं यहाँ पे रिसर्च गेट पे भी चला जाता हूँ, रिसर्च गेट। सो ये कुछ आपकी प्रोफाइल को शो करने वाली चीज़ें होती हैं रिसर्च गेट की और गूगल स्कॉलर की। सो रिसर्च गेट और गूगल स्कॉलर पे आप अपनी प्रोफाइल बना लेंगे। Second thing is, Google Scholar पे जाके आप यहाँ पे कुछ भी सर्च कर सकते हैं, और गूगल स्कॉलर को यूज़ करने के कई तरीक़ेकार हैं, लेकिन आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ those are going to change the way you search. ठीक है, आप में से काफ़ी लोग गूगल स्कॉलर पहले भी यूज़ करते हैं, but today we are going to do something using keywords, और आप देखेंगे कि आप अपनी सर्च को कैसे रिफाइन कर सकते हैं। तैयार हैं जी?
अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हैं तो इसका मतलब है कि आपने master class को अच्छे तरीके से देखा है, एंजॉय किया है, और साथ-साथ कमेंट्स में आप कमेंट भी करते गए हैं और इसको प्रैक्टिस भी करते गए हैं। अगर आपने अभी तक master class की प्रैक्टिस नहीं की और जो जो असाइनमेंट हम जूम की मीटिंग के अंदर लोगों को दे रहे थे वो आपने नहीं की, तो बिलीव मी आपको कोई फ़ायदा नहीं है इस master class का। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ दोबारा से रिवाइंड करें इस video को और master class को अपनी प्रैक्टिस के साथ एंजॉय करें, फिर आपको समझ आएगी। प्रॉमिस करते हैं मेरे साथ तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, and proceed from the beginning please.
ले जनाब, इस एक छोटे से लेक्चर के अंदर ना मैं आपको गूगल स्कॉलर को यूज करने के सम बेस्ट मेथड्स बताने वाला हूं जो आपकी रिसर्च को रिफाइन कर देंगे। और वो बेस्ट मेथड कौन-कौन से हैं, let's jump into it. Keywords की हमने प्रैक्टिस पहले कर ली है, अब उन्हीं चीजों को हम देखेंगे। मेरा कीवर्ड था data science, ऐसे ही है जी, data science मेरा कीवर्ड था एक। मैंने data science as it is लिखा। जैसे मैंने data science यहां पे लिखा, मेरे पास आर्टिकल्स आए इतने।
मैं इसको गिनता हूँ, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दह हजार लाख दह लाख करोड़ दह करोड़, मतलब बेतहाशा, मतलब गिन गिन भी नहीं पा रहा। तो इसका पहला तरीका कार ये है कि जैसे मैंने इसी चीज को मैं डुप्लीकेट करता हूं just to show you the difference. अब इसके इर्द गिर्द मैं लगाता हूं कोटेशन मार्क्स। अब आप देखें कि यहां से जितने आर्टिकल थे 10 मिलियन के करीब आर्टिकल थे, यहां पे 1 मिलियन रह गए, यानी कि 10 गुना कमी आ गई आर्टिकल्स में सिर्फ कोटेशन मार्क्स यूज करके। अब कोटेशन मार्क्स क्या होते हैं, क्यों होते हैं, किस वजह से होते हैं, उसका मकसद हम देखते हैं। आप कोटेशन मार्क्स तब यूज करते हैं जब आपने इन दोनों वर्ड्स को इकट्ठे किसी भी चीज के अंदर देखना हो, यानी कि जब जब data और साइंस इकट्ठा लिखा आएगा किसी भी डॉक्यूमेंट के अंदर, only those results will appear here. Data और साइंस जब इकट्ठा आएगा, आपको याद होगा जब भी आप कोई बात करते हैं आप कोट करते हैं कि ये किसी ने बोला है एज इट इज मैं बता रहा हूं कोटेशन के अंदर। याद है ऐसे करके अक्सर औकात गोरों को बड़ी आदत होती है या थोड़े से बर्गर बच्चे जो होते हैं, I am not saying but somebody said, you know, इस तरीके से करके कोटेशन मार्क्स लगा के। सो वो कोटेशन मार्क्स का मतलब है कि मैंने नहीं बोली, किसी की बात मैं कोट कर रहा हूँ। सो ये वो वाले कोट है। तो आप इसको कोटेशन मार्क्स को यूज करेंगे and then it will help you to understand कि किस तरीके से आपने ये काम करना है। ओके, सेकंड थिंग इज कि जब आप ये नहीं यूज करते कोटेशन मार्क तो आपका एक तो कम आ रहा है, एक तो रिजल्ट ज्यादा आ रहे हैं, दूसरा आपके लिए प्रॉब्लम है। आप गूगल स्कॉलर पे रहते हुए एक और काम कर सकते हैं, मैं फिर डुप्लीकेट कर रहा हूं, यहां से आप कस्टम रेंज कर सकते हैं, यानी कि मैं यहां पे चाहता हूं कि 2018 से लेके 2024 तक के पेपर्स मेरे पास सिर्फ आए, और यहां पे चेक करें मेरे पास हाफ मिलियन पेपर्स हैं या हाफ मिलियन चीजें आ गई, आर्टिकल्स या बुक्स या व्हाट एवर इज देयर, वो मेरे पास आ गया data साइंस से रिलेटेड। अब आप चेक करें कि पहले हमारे पास 10 मिलियन आर्टिकल्स थे, फिर हमारे पास 1 मिलियन हुआ, and now we have half million, यानी कि तकरीबन 5,09,000 के करीब। और अगर मैं रेंज यहां से पिछले 5 सालों की कर दूं, सो दिस विल रिड्यूस, ठीक है। नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे कस्टम रेंज आप डिफाइन कर सकते हैं, सिर्फ 2024 के पेपर लेके आ सकते हैं, 2023 के लेके आ सकते हैं, 2020 के लेके आ सकते हैं, और कस्टम रेंज भी डिफाइन कर सकते हैं। And then not only this, आप अगर 2020 से अब तक के, यानी कि 2020, 21, 22, 23, 24 के पेपर लेके आ रहे हैं, आप रेलिवेंस यानी कि जहां जहां पे ये कीवर्ड शो हुआ है सिर्फ वो पेपर सामने आएंगे, यानी कि बेशक 2021 का, 22 का, 23 का, वो पहले आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं सॉर्ट बाय डेट हो तो इस पर क्लिक करेंगे, लेटेस्ट पेपर आपके सामने आएगा, फिर डाउन टू जब आप नीचे जाते जाएंगे तो बाकी पेपर्स आपके सामने आते जाएंगे। So this is how you can actually refine your search, the first thing.
सेकंड थिंग इज, आप क्या करते हैं, आपने अगर पेटेंट्स भी इसमें इंक्लूड करने हैं, you can also include the patents. Patents क्या होते हैं, जब भी आप कोई नई इनोवेशन करते हैं आप अपने नाम पे उसे रजिस्टर करवाते हैं, लाइसेंसिंग करते हैं, बल्कि पेटेंट के अंदर कॉपीराइट अपना आप लिखवाते हैं कि ये इनोवेशन मेरी है, अगर किसी ने यूज़ किया that person has to pay me. So वो पेटेंट्स भी आ जाते हैं। आई डोंट नो कि अगर आपके पेटेंट का आपके पास यूज़ है कि नहीं, बट अगर आपने सिर्फ और सिर्फ रिव्यू आर्टिकल्स लेने हैं तो आप यहाँ पे रिव्यू आर्टिकल्स पे क्लिक करेंगे and then you will see कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे रिव्यू आर्टिकल्स आपके पास आए हैं, विच इज अराउंड तकरीबन 2,23,000 के करीब। So sort by date, any type and review article, here you can see. ठीक है, अब ये तो चीजें हो गई कि आपको डेट वाइज यहाँ पे सर्च करना आ गया। अब यहाँ पे सर्च बार के अंदर हम देखेंगे कि कौन-कौन सी चीजें मैटर करती हैं। अगर मैं यहाँ पे data science लिखा है कोटेशन मार्क्स के अंदर, ठीक है, और मैं साथ में एंड लिखता हूँ कैपिटल लेटर्स में और फिर एक चीज लिखता हूँ मशीन लर्निंग, ठीक है। अब आप देखिएगा data science and machine learning जब मैं एंड लिख के यूज करूंगा तो अब क्या होगा, ऐसे पेपर्स जिनके अंदर data science भी लिखा हो और मशीन लर्निंग भी लिखा हो, यानी कि ये दोनों टर्म्स जिन पेपर्स के अंदर होंगे सिर्फ वही मेरे सामने आएंगे। सो मैंने क्लिक ऑन सर्च, तो अब आप देखें सिर्फ आपके पास 4,98,000 पेपर है out of these 1 million something. So ये आपके जितने भी पेपर्स होंगे उनमें सिर्फ मशीन लर्निंग और data science की टर्म यूज हुई होगी। अब अगर मैं एंड को और के अंदर चेंज करता हूं, यही चीज और के अंदर करता हूं, you will see a difference. आपके पास ये पेपर बचे हैं, ठीक है। अब आप देखें कि दोनों साइडों के एक साइड वाली, यानी कि या तो मशीन लर्निंग आ रही है या आपके पास data science आ रही है, एक टर्म आएगी तो वही पेपर आएंगे, ठीक है। सो दैट मींस और। अब इसके अलावा एंड और, और के यूज के अलावा आप और भी यहाँ पे चीजें यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूं data science minus machine learning. So जब मैं माइनस को यूज करूंगा इसका मतलब ये हुआ कि जो चीज जहां जहां पे मशीन लर्निंग लिखा आ रहा है वो पेपर ना आए। सो जस्ट अ सेकेंड, सो यहां से वो पेपर निकल जाएंगे जहां पे मशीन लर्निंग यूज हो रहा है। So these are the keywords. अब आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप अपने फील्ड का एक कीवर्ड यहां पे लिखें और उस कीवर्ड के जितने पेपर्स आपके सामने गूगल स्कॉलर में आते हैं वो मुझे बताइएगा चैट के अंदर, कोटेशन मार्क्स में लिखने के बाद आपके फील्ड का मेजर कीवर्ड यूज करके कितने पेपर्स आपके सामने आते हैं। जैसे आप इसको लिखेंगे तो आप वो कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बता सकते हैं। कोटेशन मार्क्स से पहले कितने थे, कोटेशन मार्क्स लगाने के बाद कितने हैं।
अब आप देख रहे होंगे कि आपके पास ना पेपर्स की तादाद वेरी कर रही होगी, राइट। एक चीज मैं आपको और यहीं पे बता देता हूं कि यहां पे अब अगर मैं कोटेशन मार्क्स के अंदर ही ये वाला ऑपरेटर यूज करता हूं ना, लंबी लाइन सीधी वाली, this is called pipe operator. और ये पाइप ऑपरेटर यूज करने के बाद आपके पास पेपर्स वो आएंगे विच हैज अल्टरनेटिव टर्म्स, यानी कि ये अल्टरनेटिव टर्म्स आपके पास आ गई हैं पाइप ऑपरेटर के बाद, यानी कि एक टर्म आपके पास आ रही है, ठीक है, और उसकी अल्टरनेटिव टर्म भी आ जाए, ठीक है। अल्टरनेटिव का मतलब होता है कि जो एक चीज आपके पास है अगर वो नहीं है तो इससे रिलेटेड कोई और टर्म भी आ जाए। फिर इसके बाद अगर मैं चाहता हूं कि ये data science सिर्फ लिखा आए और ये वही रिजल्ट्स मुझे शो करवाए जो टाइटल के अंदर जिन जिन के data science लिखा है, तो मैं इसके बैक साइड पे लिखूंगा all in title. All in title लिखने के बाद मैं इसको सर्च करूंगा इस तरीके से, all in title colon and data science. मैं जैसे इसको लिखता हूं, सर्च करता हूं, you will see कि मेरे पास बाईस हजार ऐसी चीजें हैं जिनके टाइटल के अंदर data science use हो रहा है। All in title. I am not talking about abstract, I am not talking about keywords, I am talking only about titles. अब आप यही चीज यूज करें, एक कीवर्ड को यूज करें और अपने टाइटल को ऑल इन टाइटल लिख के जरा सर्च करें, फिर बताइएगा कितने नंबर्स आ रहे हैं आपके पास। And in this way you will see कि आपने रिसर्च को और भी रिफाइन कर लिया, यानी कि टारगेटेड पेपर्स आपके पास आ रहे हैं। अब एक और काम करते हैं, यहां पे मेरे पास मल्टीपल आर्टिकल्स आ रहे हैं, but I need only those things या रिजल्ट्स जो सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ के अंदर है। तो मैं इसके बाद लिखूंगा फाइल टाइप कॉलन साइन और उसके अंदर लिख दूंगा पीडीएफ। तो मेरे पास सिर्फ वो रिजल्ट्स आएंगे जो सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ के अंदर है। मैं इसको रन करता हूँ, बल्कि इसको मैं डुप्लीकेट करके रन करता हूँ ताकि हमारे पास जो चीज़ें हम कर रहे हैं वो सेव रहें।
file type colon PDF, enter. तो आप चेक करें कि हर चीज के साथ पीडीएफ अगर फाइल होगी उसकी तो वो मेरे पास रिजल्ट्स आ रहे हैं। And this is how you can actually read the free PDF files which are available online, ठीक है। और अगर मैं 2024 पे क्लिक करूं तो मेरे पास data science opportunities of large language models for neuroscience and biomedicine, ये रिसेंट पेपर मेरे पास आया न्यूरॉन्स में जो अभी अभी पब्लिश हुआ है, and the PDF file is available. I will click on this and you will see the PDF is open here, right? So file type आपने लिख दी, ऑल इन टाइटल जिसमें data science है वो भी हमने लिख दिया। अब मैं चाहता हूं कि यहां पे मेरे पास साइट भी हो। से फॉर एग्जांपल मैं इसी चीज को डुप्लीकेट करता हूं, not pin, unpin this, इसको मैं उठा के लास्ट पे लाता हूं और मैं चाहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ कुछ स्पेसिफिक डोमेन से मेरे पास आए। एंड I know that जब भी एजुकेशन की कोई भी डोमेन होती है तो वो रिजल्ट्स जो आएंगे आपके पास, those results will be kind of authentic, क्योंकि हर, अ, ज़ैद बकर ने यहाँ पे पेपर पब्लिश करके डाले होते हैं, हल्के जर्नल के, अच्छे जर्नल के सारे आए होते हैं। तो मैं चाहता हूँ सिर्फ एजुकेशन की वेबसाइट के अंदर जहाँ पे data science लिखा हुआ है और ऑल इन टाइटल है वो पेपर आए। तो आप चेक करें कि मेरे पास सिर्फ 26 रिजल्ट रह गए हैं data science के, और ये सारी की सारी चीज़ें मेरे पास बेसिकली EDU की वेबसाइट, यानी कि जिस वेबसाइट के साथ EDU आता है वो उससे रिलेटेड होंगी। और अगर मैं यहाँ पे EXT colon PDF करूंगा तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ PDF की फाइल्स आ जाएंगी। At the end we will have only two results starting with 10 million. 10 million से स्टार्ट करके हमने ट्रिक्स को यूज करके सिर्फ दो रिजल्ट्स पे आ गए हैं after refining anything, everything, sorry. ठीक है, समझ आई? So these are few tips. अब आपके कितने पेपर्स बचे हैं लास्ट पे जो हमने टर्म यूज किया है डॉट ई डी यू की, आप कोई भी कर सकते हैं, डॉट पी के की कर लें आप। तो pakistan में जिन लोगों ने डॉट पी के की डोमेन यूज करके ये सारी चीजें लिखी हुई हैं, you can also see that. जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ साइट के अंदर मैं डोमेन यूज करता हूँ डॉट पी के, डॉट ई डी यू की बजाय डॉट पी के कर लेता हूँ। कोई भी नहीं है जनाब, अल्लाह भला करे। चले मैं एक्सटेंशन रिमूव करता हूँ, still nothing. So you can see कि pakistan में टाइटल के अंदर किसी ने भी अभी तक डॉट पी के की डोमेन में data science use नहीं किया। अगर मैं dot E D U dot P K करूं शायद कुछ आ जाए, स्टिल नथिंग। चले मैं ऑल इन टाइटल को भी रिमूव कर देता हूं। लें जनाब, अब जाके तीन चीजें ऐसी आई हैं जो data science से रिलेटेड हैं, यूईटी टेक्सला की, cosmic dot E D U dot P K and then P U की। ये तीन ऐसी चीजें हैं जो अभी तक data science पे लिखी हुई हैं।
And this is how you can contact those people to make and develop your networks. ठीक है, अब इसकी एक और बात करते हैं। आप सोच रहे होंगे कि इसका क्या फ़ायदा हुआ हमें। इसका भाई ये फ़ायदा हुआ कि आप हर कंट्री वाइज लोगों को सर्च कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक चीज़ लिखता हूँ डॉट डी ई, डी ई है जर्मनी की डोमेन, लेट्स सी, तो ये जर्मनी के पेपर्स आ गए सारे। ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे ऑल इन टाइटल लिख दूँ तो ये 19 रिजल्ट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ जर्मनी में अवेलेबल हैं सिंस 2024। तो अगर आपके पास ज़्यादा रिजल्ट आ रहे हैं so there should be any time here. ठीक है, और अगर मैं डॉट पी के अब लिखूं जो स्टार्ट से है तो there should be something. These are four things जो एनी टाइम से ऑल इन टाइटल के साथ लिखी हुई हैं। मैं यहाँ पे डॉट सी ए लिख दूंगा तो ये मेरे पास मेरे ख्याल से कनाडा की आ गई। डॉट सी एच लिखूंगा स्विट्जरलैंड की आ गई। डॉट ए यू लिखूंगा तो मेरे ख्याल से ये ऑस्ट्रेलिया की डोमेन है। सो आपको कंट्री डोमेन चाहिए that you can search via Google. तो मैं यहाँ पे जाता हूँ कंट्री डोमेन लिस्ट, आप यहाँ से कंट्री डोमेन लिस्ट निकालें, टॉप लेवल डोमेन कैसे चलती है, and here you can kind of find those things. Let's see, yes, AC है जनाब यूके की, ठीक है, डॉट ए डी है एंडोरा, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की ए ई है, and then you can go proceed further. मैं यहाँ पे ए सी लिखता हूँ, ये मेरे पास जनाब यूके की आ गई, all in title, any time और data साइंस की अप्रोच यहीं पे यूज़ की है। That doesn't make any sense. Dot A C, अच्छा यूनाइटेड किंगडम का आइलैंड है, तो अगर मैं इसको थोड़ा सा और सर्च करूं यूके या United Kingdom dot U K, obviously dot U K थी, मैं सिर्फ ये था dot A C dot U K भी होती है इनकी, yes, dot A C dot U K. So दो हज़ार दो सौ तेरह पेपर्स इनके ऑल इन टाइटल इस टर्म के साथ हैं। अब ये चीज़ आपको क्यों फ़ायदा देती है? ये चीज़ आपको प्रोफेसर्स के साथ लिंकअप करने में फ़ायदा देती है, लोगों के रिफाइंड पेपर पढ़ने में फ़ायदा देती है, कंट्री वाइज सर्च करने में फ़ायदा देती है, and even other than that आपको ये फाइंड आउट करने में हेल्प आउट करती है कि कैसे लिटरेचर को रिव्यू करना है और सर्च करना है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम सर्च करते हैं। एक अब चीज़ आपको बताता हूँ, ये तो हो गया गूगल स्कॉलर। इसके अलावा एआई बेस्ड इतने ज़्यादा सर्च इंजन्स आ चुके हैं which can help you to refine this search even better. Practice करें अभी, क्या ख्याल है? ओके, सबसे पहले आपने साइट डॉट ए आई पे जाना है। ये साइट डॉट ए आई के ऊपर जाने के बाद आपके पास ये एक जर्नल है which can actually be used for different kind of literature review. आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, एक्सटेंशन भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ऑब्वियसली इसकी प्राइस भी होगी। And then there are some other ones called Scinapse, S C I naps.
सो ये बेसिकली आपको फ्री भी अवेलेबल होता है, वरना प्राइसिंग में जाएंगे तो यहाँ पे आपको डिफरेंट किस्म की प्राइसेस भी होंगी, लेकिन पेपर सर्च विद कीवर्ड यहाँ पे फ्री है, सारा कुछ फ्री है। यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा चीजें वी डोंट नीड दोस, ठीक है। सो हम सिंपली इसको साइनैप्स को यूज करते हैं। अब यहीं पे वही की टर्म्स मैं data science की उठा के कॉपी करता हूँ और साइनैप्स के अंदर यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। तो आप चेक करें कि इसने क्या किया है, इसने data science को सर्च नहीं किया सिर्फ, इसने ये भी बताया किस साल में कितनी पब्लिकेशंस है। लुक ऑन दिस ग्राफ, और ये ग्राफ एज इट इज आप पेपर में यूज कर सकते हैं अगर आपका कीवर्ड डिजाइन अच्छा है, अगर आपके कीवर्ड्स की डिजाइनिंग अच्छी है, you can use the same graph in your publication जब आप रिव्यू आर्टिकल बना रहे होते हैं, ठीक है। सो ये रिसर्च इंटेलिजेंस की बेस पे उसने बताया 2000 में इतनी, 2002 में, 3 में, 4 में, 5 में, 6 में, अंटिल 2023, ठीक है। फिर फील्ड की डिस्ट्रीब्यूशन बता दी कि कौन से फील्ड में कितना है। ये ग्राफ भी आपको हेल्प करेगा। यही नहीं, आपको पेपर्स भी दे रहा है नीचे, और यहाँ पे पेपर्स के साथ एक्सपर्ट जो हैं लोग, उनका भी बता रहा है कि कौन-कौन इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं। And this is one of the best thing about Scinapse कि ये सिर्फ आपको ये पेपर सर्च करके नहीं देता, but also gives you kind of idea. मैं यहाँ पे सी मोर रिजल्ट पे क्लिक करता हूँ, now you will see a kind of interface जो पेपर सर्च से रिलेटेड है। जैसे मैंने यहाँ पे अपना फिल्टर चेंज कर सकता हूँ कि कब से कब तक के पेपर चाहिए, जैसे मेरे पास गूगल स्कॉलर में था। देन यहाँ पे जर्नल का नाम लिख सकता हूँ, रिसर्च फील्ड लिख सकता हूँ, ओरिजिनल रिव्यू और अदर आर्टिकल्स लिख सकता हूँ, इंडेक्स लिख सकता हूँ, affiliation and so on so forth. Advance filters भी कुछ पड़े हैं पेपर्स को और भी रिफाइन करने के लिए, बट वो प्रो के लिए होते हैं। ऑन दी अदर साइड आप यहाँ पे सॉर्ट भी कर सकते हैं, ज्यादा साइटेड पेपर जो है वो भी निकाल सकते हैं, जो बहुत ज्यादा साइटेड पेपर है 2003 का है इसमें, और आप सॉर्ट बाय रेलिवेंस भी कर सकते हैं और न्यूएस्ट भी कर सकते हैं। और जैसे आपके पास इस तरीके से ये रिजल्ट आते हैं, you can actually cite this paper by clicking here या save this paper into your account. So this is one of the best thing about Scinapse, ठीक है। सो ये साइनैप्स जो है ये आपको इस तरीके से रिजल्ट को बना के देते हैं। And on the other side अगर आप यहाँ पे होम पे जाते हैं, कोई भी और data science के अलावा भी अपना कीवर्ड यूज करते हैं, you will see a change down there. मैं यहाँ पे लिखता हूँ data science and machine learning. Now you will see कि आपका ग्राफ चेंज हो गया। सिर्फ आप कीवर्ड रिसर्च की बेस पे ये काम कर सकते हैं। अब इसी कीवर्ड को मैं यहां से उठाता हूं। Now I can go to another, uh, जो आपके पास, uh, डेटाबेस है उसका नाम है साइंस डायरेक्ट, साइंस डायरेक्ट। और इसके लिए आपको सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत होती है, बट यूजुअली आपके पास इसकी सब्सक्रिप्शन वैसे यूनिवर्सिटी की तरफ से होती है। अगर ना हो देन यू कैन सी कि आप इसको यूज़ नहीं कर सकते एफिशिएंटली, जैसे मैंने यहाँ पे किया था, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसमें साइन इन करने की पहले कोशिश करता हूँ, अगर मैं आपको इसका इंटरफेस दिखा सकूँ। So just give me one second, क्योंकि मैं अपने क्रेडेंशियल यहाँ पे नहीं दिखाना चाह रहा।
Nope, I can not use this. Okay, so मैं उसे यूज़ नहीं कर पाया। सो मैं यहाँ पे स्कॉपस लिखता हूँ क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी में नहीं हूँ, यूनिवर्सिटी में हमें एक्सेस है, यूनिवर्सिटी से आउटसाइड हमें कोई एक्सेस नहीं है। सो इस वजह से uh, मैं नहीं उसे यूज़ कर पाया because I am at the at my flat now. तो एक और है स्कॉपस जिसके बारे में भी मैंने आपको बताया, इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। Let me first sign in into the account, और आप ये अपनी लाइब्रेरी से पता कर सकते हैं कि आपको इसकी एक्सेस है या नहीं है। यूजुअली इसकी एक्सेस आपको pakistan के अंदर डिफरेंट universities के अंदर है और डिफरेंट universities के अंदर नहीं है, यानी कि लम्स के अंदर इसकी एक्सेस है, लम्स के अलावा मेरे ख्याल से सुपीरियर यूनिवर्सिटी ने इसकी एक्सेस ली हुई है, and then there are many other universities as well. अगर आप यूरोप में हैं तो हर यूनिवर्सिटी के पास स्कॉपस की तकरीबन एक्सेस होती है। और ये मैंने अपने एक स्टूडेंट की आईडी ली हुई है, this is not my ID, so क्योंकि मेरे पास यहाँ पे जर्मनी में मेरी यूनिवर्सिटी के थ्रू इसकी एक्सेस नहीं है, but I can show you कि कैसे ये काम करता है। ये स्कॉपस का जो डेटाबेस है ये सिर्फ वो जर्नल्स को अपने अंदर इस डेटाबेस में रखता है जो हाई क्वालिटी की पेपर्स पब्लिश करते हैं। सो आपने क्या करना है, यहाँ पे सर्च विद इन, ये आपको और भी रिफाइंड रिजल्ट देता है। आप चाहते हैं कि मैंने सर्च करना है आर्टिकल टाइटल को, एब्स्ट्रैक्ट को एंड कीवर्ड को, सिर्फ इनके अंदर अगर data science and machine learning लिखा है तो मुझे वो रिजल्ट दो। मैंने जैसे ही इस पे क्लिक किया सर्च पे, यू विल सी कि आपके पास बहुत ही रिफाइंड रिजल्ट आएगा। कैसे? I will show you now. आप यहाँ पे अगर चेक करें तो लेट मी सी, यस, मेरे पास 7580 डॉक्यूमेंट्स हैं और ये सारे के सारे स्कॉपस इंडेक्स डॉक्यूमेंट है, यानी कि हाई क्वालिटी के। सेकेंडली मैं लेफ्ट साइड पे फील्ड भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, डॉक्यूमेंट टाइप भी, सोर्स टाइटल भी, फाइनल आर्टिकल भी, आर्टिकल इन प्रेस भी, and then I can do a lot of other things. मैं इंग्लिश में डाउनलोड कर सकता हूँ और मैं यहाँ से सिर्फ रिव्यू आर्टिकल्स पे क्लिक करूँगा तो सिर्फ रिव्यू आर्टिकल्स आएंगे और जो फाइनल हैं वो आएंगे। मैं लिमिट टू करता हूँ इसे। जैसे मैं ये करता हूँ तो मेरे पास 643 टोटल डॉक्यूमेंट्स हैं जो रिव्यू आर्टिकल हैं, ठीक है। What I can do now, मैं एक्सपोर्ट पे क्लिक करूंगा, सीएसवी फाइल के अंदर इन्हें एक्सपोर्ट कर सकता हूँ सिंपली। मैं सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, डॉक्यूमेंट फ्रॉम रेंज भी कर सकता हूँ, 0 टू या 1 टू 643 सारे के सारे। मैं सारे फील्ड्स पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेता हूँ CSV file. Within few seconds ये फाइल मेरे पास एक्सपोर्ट हो जाएगी। Now I have a complete database about data science and machine learning review articles, ठीक है। और ये काम स्कॉपस पे आप कर सकते हैं इजीली।
जैसे मेरे पास ये सी एस वी अपलोड हो, डाउनलोड होती है, मैं आपको दिखाता हूँ ये सी एस वी कैसी दिखती है, just to give you an idea कि आप क्या क्या कर सकते हैं। It will take few minutes to open, मैं सिर्फ आपको दिखाना चाहूँगा। सो ये मेरे पास सी एस वी फाइल है and this is how it looks like. ले जनाब, तो आपके पास ऑथर का नाम और बाकी सारी इंफॉर्मेशन एक सी एस वी फाइल यानी कि कॉमा सेपरेटेड वैल्यू या एक्सेल की फाइल आप इसे कह सकते हैं, एक काइंड ऑफ एक्सेल की फाइल ही होती है, तो उसके अंदर ये आ गया सारा कुछ, ठीक है। सो ये इनके टाइटल हैं सारे के सारे आर्टिकल्स के, ये सालों के हिसाब से हैं, किस साल में क्या पब्लिश हुआ है, जर्नल कौन सा था, उनका issue number and so on so forth, बाकी इंफॉर्मेशन। लिंक भी दिए हुए हैं, अफिलिएटेड universities भी हैं, ऑथर एंड अफिलिएशन भी है, एब्स्ट्रैक्ट भी है। और ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ही क्रूशियल साबित हो सकती है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। आपको पता चल जाएगा कि कौन से ओपन एक्सेस में है, यानी कि कितने आर्टिकल्स आप फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, कितने नहीं कर सकते। और आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यार एनोटेट ना करें, मेरे पास नाम आ जाना है ऊपर, मैंने सिर्फ एनोटेशन पे क्लिक करना है, मेरे पास नाम आ जाना है कौन एनोटेट कर रहा है। सो प्लीज़ डोंट एनोटेट। अच्छा भाई, खैर, तो यहाँ पे ये आपके पास आर्टिकल्स आ जाएंगे। जो बेस्ट पार्ट है ना इसका, जो मैं बताने वाला था आपको, वो है funding. Let me see, funding text. ये सारे का सारा फंडिंग आपको पता चल जाएगा कि कौन-कौन सी एजेंसीज किस कंट्री में हमारी जो रिसर्च, जो मेरी रिसर्च है उसको सपोर्ट करती हैं, और वहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कहाँ कहाँ पे कौन-कौन सी फंडिंग अवेलेबल है। पहली चीज, उस्मान भाई ना करें। सेकंड थिंग इज, आपको यहां से क्रॉसपॉन्डिंग एड्रेस पता चल जाएगा, यानी कि email address of each professor जिसने वो आर्टिकल पब्लिश किया है। यहां पे चेक करें, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूं, अगर मैं इसको कर सका। यहां पे अगर आप गौर करें, ये आपके पास एक फंडिंग एड्रेस आ गया है। सो लेट मी सी, ये देखें, ये ईमेल एड्रेस आ गया हर किसी का। तो आप प्रोफेसर्स के साथ राब्ते में भी जा सकते हैं, उनके पेपर के बारे में भी उन्हें बता सकते हैं, and you can do a lot of other things. ये एक छोटी सी प्रैक्टिस है जो मैंने आप ही आपको बताई, और गूगल स्कॉलर के अलावा डिफरेंट डेटाबेसेस को आप यूज करके ये काम कर सकते हैं, राइट। अब एक और बात मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ और उसके बाद हम इस लेक्चर को यहाँ पे स्टॉप करेंगे। वो बात ये है कि बजाय आप ये सारा काम करने के, आप फ्री के भी, अ, जो आई ट्रिपल ई है एक आपके पास, अ,
और इनका एक्सप्लोर है, I triple E explore. Yes, आप यहाँ पे भी सर्च कर सकते हैं अगर आप डिफरेंट किस्म की, अ, इंजीनियरिंग या डिफरेंट अदर ह्यूमैनिटीज़ के फील्ड से हैं। आप पब मेड को भी एक्सप्लोर कर सकते हैं अगर आप बायोमेडिकल फील्ड से हैं। पब मेड क्या करता है, ये बेसिकली आपको यहीं पे वही काम सारा होता है और आपको फ्री में सारे रिजल्ट दे रहा होता है। ये पब मेड है, ये भी एक डेटाबेस है। इसी तरीके से और भी डेटाबेसेस हैं और 9 से 10 किस्म के आपको ए आई बेस्ड डेटाबेसेस भी मैं बताने वाला हूँ अभी, और उसके अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से आप डेटाबेसेस को यूज़ करते हुए उनका इस्तेमाल अपने पास कर सकते हैं and how you can actually use those kind of databases for your research. और उसके लिए मैं अभी आपको एक छोटी सी video का लिंक भेजता हूँ which you have to look into and then we will see कि ये डेटाबेसेस आपको कैसे हेल्प आउट कर सकते हैं। सो, पहला काम क्या है, अपनी रिसर्च को शॉर्ट करना एंड देन उस पर आगे लेके चलना। मैं यहाँ पे अपनी रिकॉर्डिंग को स्टॉप करता हूँ। ले जनाब, अभी आपने ये देख लिया होगा सर्च इंजन्स और कुछ इंपॉर्टेंट वेबसाइट जो आज हम यूज़ भी करने वाले हैं टू राइट अ पेपर या उसके बारे में देखने के लिए। ऑब्वियसली आप सोच रहे होंगे कि रिव्यू आर्टिकल्स पे बड़ा टाइम लगा रहे हैं और literature review पे। भाई वही बात कि आप इनोवेटिव तब होंगे जब आपको पता होगा फील्ड में हो क्या रहा है, ठीक है। या तो सब कुछ आप पढ़ लो या आप क्या करो, क्या करो, खुद से करके कह दो कि मैंने बहुत इनोवेटिव काम किया है। और बहुत ज़्यादा लोग ऐसे ही करते हैं, इनोवेशन के पीछे सिर्फ झूठ बोल रहे होते हैं कि मैंने इनोवेटिव काम किया, हालांकि उन्हें पता कुछ नहीं होता कि दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है and we need to know about that. Okay, now the next thing is, आपने जो अभी तक सीखा है इसमें कौन सी ऐसी चीज़ है जो आज आपने नहीं सीखी है, न्यू अभी तक जो हमने वर्कशॉप का, अ, जो यहाँ पे प्लान आपके सामने रखा है, तो वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो आपने अभी आज ही सीखी है? और प्लीज़ उसको बताने के लिए इट्स रिक्वेस्टेड कि आप अपना हैंड रेज करें and then I will request you to unmute yourself और फिर आप बता सकते हैं, क्योंकि इंटरेक्टिव है ना काम, इंटरेक्टिव चलेगा तो इंटरेक्टिव हम काम करेंगे तो फिर ही आगे चलेंगे, वर-, वरना तो फिर कुछ भी नहीं होगा। और वो लोग जो बिल्कुल नए आए हैं, और वो जैसे कहते हैं ना कि नवा आया है सोने, तो अगर आप नए आए हैं तो please register yourself for this workshop and, uh, उसका लिंक जो है मैं अभी आपको डिस्क्रिप्शन में भेज देता हूँ। डिस्क्रिप्शन से मुराद है आपको चैट के अंदर। जी सहर, सर अपना माइक अनम्यूट करें and then please let us know.
कीवर्ड सर्च करने का थोड़ा सा भी नहीं पता था। मैं डायरेक्ट ही अपना पूरा टाइटल ही लिख देती थी और उसे वो बहुत रैंडम पेपर्स आ जाते थे सारे। अब मुझे पता चल गया कि कीवर्ड को स्पेसिफिक कैसे सर्च करते हैं और मुझे पहले सिर्फ गूगल स्कॉलर का पता था, इसके अलावा मुझे किसी और का नहीं पता। सर अब तो मुझे इतनी ज़्यादा चीज़ों का पता चल गया है। और सर मैंने आज ही आपका वो जो यूट्यूब पे कोर्स था ना scientific writing का, वो मैंने आज ही कंप्लीट किया सुबह। तो सर उधर से, लेकिन यहाँ पे मुझे और ज़्यादा चीज़ें पता चल गई।
Thank you. आपका ना माइक बहुत ज़्यादा शोर कर रहा था, लेकिन समझ आ गई हमें फिर भी। Thank you so much. Next चलते हैं जी हसनैन हैदर, प्लीज़ हसनैन।
जी अस्सलाम वालेकुम सर। अ, मैंने गूगल स्कॉलर काफ़ी बार यूज़ किया हुआ है and I write something just like abstract, सब कुछ scientific writing वगैरह भी की हुई है, बट जो आपने ट्रिक्स बताई थी विद रिस्पेक्ट टू कीवर्ड्स को श्रिंक करने वाली ना, लाइक आप इन्वर्टेड कोमास को यूज़ करते हैं, लाइक एंड एंड और का इस्तेमाल and all in title, file PDF type, these are innovative things.
वालेकुम सलाम।
मैंने इससे काफ़ी लर्न किया एंड ये इन्होंने काफ़ी मुझे सॉर्ट आउट किया अ, अपने रिसर्चेस को सॉर्ट आउट करने में ना। Thank you so much for this.
Thank you, thank you. जी फैसल।
अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम जी।
जी, ये आपने जो ट्रिक्स बताई गूगल स्कॉलर की, जैसे पीडीएफ हो गया या इनटाइटल लिखना है, ये जो कीवर्ड सर्च करने की ट्रिक है ये मैंने न्यू सीखी। और जो साई स्पेस एक वेबसाइट है उसके बारे में मैंने अ, आज सीखा। वो आपका पहला जो वर्कशॉप था उसमें आई थिंक ये चीज़ नहीं।
Thank you. इंजीनियर तसव्वुर।
जी अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम जी।
अ, सर मैंने एमफिल की है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से, तो अ, मैंने मशीन लर्निंग को यूज़ की है अपनी एमफिल रिसर्च में। तो पहले तो जस्ट ऐसा ही था कि बस फॉर्मेलिटी के लिए जिस तरह का होता है, लेकिन जैसे मैंने आपके लेक्चर लेना स्टार्ट किए, आपको पढ़ना शुरू किया, तो ऑनेस्टली स्पीकिंग सर ऐसे कोई भी नहीं करता हमारे यहाँ। यहाँ बहुत ज़्यादा वो प्रोफेसर अच्छे पढ़े हैं, लेकिन वो अपने कंसेप्ट शेयर नहीं करते बच्चों के साथ। अ, जो researchers हैं उनका मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है कि वो जस्ट अपने आप को प्रोमिनेट करें और अ, दूसरों को ना वो ऊपर नहीं आना, अ, देखना ही नहीं चाहते।
नजर लग जाती है।
तो सर आपकी ये वीडियोस देख के एक तो डेटा साइंटिस्ट के तौर पर मेरा बहुत ज़्यादा रुझान बढ़ा है, और दूसरा आपकी वीडियोस बहुत ज़्यादा, और इसकी वजह से टेक्नोलॉजी ने इतनी वो, अब मैं एक प्रपोजल लिख रहा था इटली के phd के लिए, तो सर ये सारे जो आप बताते हैं ना, रील्स बनाते हैं, उनको यूज करते हुए इतनी आसानी हो गई है। यानी मेरा जो पंद्रह से बीस दिन का काम था वो एक दिन में हुआ है, और इतना अथेंटिक हुआ है कि वो सरप्राइज्ड हो गए हैं प्रोफेसर भी जिनको मैंने सेंड किए। Thank you so much sir, अल्लाह ताला आपको जज़ाय खैर दें। बहुत हेल्पफुल है आपकी वीडियोस, यानी जिस तरह आपने कहा है ना बहुत, मैं इतना बहुत कहूँ तो सर मेरे पास वो इतना बहुत ही नहीं है कि मैं कहूँ आपके कितने मशकूर हैं।
जज़ाकल्लाह।
बहुत शुक्रिया।
ये वैसे मेरा मेरा डायलॉग है। Thank you, thank you तसव्वुर भाई। जी साइमा।
जी अस्सलाम वालेकुम सर। सर ये सर्च इंजन्स और उसके अलावा जो आपने बताया कि गूगल स्कॉलर पे आप अपनी प्रोफाइल बना सकते हो, तो वो चीज़ मेरे लिए न्यू थी।
वालेकुम सलाम।
बाकी मैं आपके लेक्चर लेती रहती हूँ तो बाकी चीज़ों से मैं अवेयर थी। वो पहले भी आपने बात बताई हुई थी लेकिन शायद मेरे से स्किप हो गई थी। तो वो जिस तरह से फिर आपने बताया कि आप वहाँ पे अपना काम भी देख सकते हो, किसी के साथ शेयर करना है तो अपनी प्रोफाइल, तो that was very important.
Thank you, thank you.
जी फरहान शाह। इसके बाद लास्ट है हमारे पास अ, अरशद अब्बास या अरशाद अब्बास। फरहान भाई बोलें प्लीज़।
अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम जी।
सर मैंने वो गूगल स्कॉलर पे जो आपने वो कीवर्ड यूज़ किए, मैं पहले जब सर्च करता था तो मैं कंफ्यूज हो जाता था कि इतने ज़्यादा पेपर्स आ गए और चार पाँच लाख वो आ गए आ, आते थे ना। अब मैं जब ये कीवर्ड यूज़ करता तो आ, बहुत नैरो नैरो हो गई है पेपर्स वगैरह है। तो सर मैं आपके बहुत वो थैंक यू बोलना चाहता हूँ। मैंने आपसे बहुत कुछ सीख भी लिया सर।
Thank you, thank you Farhan भाई। जी अरशद अब्बास या अरशाद अब्बास जी।
अस्सलाम वालेकुम सर, अरशद अब्बास। अ, सर मैं आपको फॉलो कर रहा हूँ।
जी अरशद भाई, वालेकुम सलाम।
आपकी जो पहली प्लेलिस्ट थी ना scientific writing की, उसको मैंने फॉलो किया था। अभी जो नई चीज़ें सीखी हैं सर, उसमें जो आपने बताया ना स्कूपस का, तो अभी मैं ट्राई कर रहा हूँ कि कहीं से लॉगिन मिल जाए, क्योंकि जिस तरह वो data सारा आता है ना पीडीएफ फॉर्म में, और उसमें और नैरो डाउन होके प्रोफेसर को फॉलो अप करना, तो ये मेरे लिए बहुत इंटरेस्टिंग था, न्यू था। Thank you sir.
Thank you, thank you. चलें बाकी लोग जो यहाँ पे बैठे हैं उनको मैं सिर्फ एक बात और बता दूं और फिर हम नेक्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं कि जितनी भी टिप्स मैंने सीखी हैं, बिलीव मी कोई सिखाने वाला नहीं था, और इतना सर खपाया है ख़ास तौर पे स्कोपस से लेके, क्योंकि अगर आपको पता है मेटा एनालिसिस क्या होता है, ये रिसर्च आप एक कंप्यूटर पे बैठ के एक माह में एक पेपर लिख सकते हैं इफ़ यू आर डेडिकेटेड। एक मेटा एनालिसिस एक कंप्यूटर पे बैठ के एक माह के अंदर। और अब तो एआई भी आ गई है, बिलीव मी अगर मैं ये कहूँ ना, मेरे एक प्रोफेसर हैं यहाँ पे जर्मनी के अंदर, इंडस्ट्रियल प्रोफेसर थे मेरे, वो कहते थे मैं यार एक हफ्ते में रिव्यू आर्टिकल लिख सकता हूँ बैठ के। कहते आइडिया होना चाहिए बंदे के पास, रिव्यू आर्टिकल लिखना कौन सा मुश्किल है। And he was hundred percent right. मैंने ये प्रैक्टिस की, मैंने तीन दिन में लिख लिया था एक रिव्यू आर्टिकल। ऑब्वियसली उसको रिफाइन करने में टाइम लगता है, but you can do it. So play, बड़ा प्ले करने के लिए ना आपको एक डेडिकेशन देनी चाहिए अपने काम को, and then you can do a lot of things. आज की इस वर्कशॉप के अंदर अभी तक जो मैंने बताई हैं चीज़ें, उसमें से अगर आप में से कोई तीन चार लोग भी इसको यूज़ करके कुछ एडवांस कर लेंगे, that will pay off. So मेरी आपसे रिक्वेस्ट हमेशा यही है कि डेडिकेटेड हो के काम करें, चीज़ों को सीखें और उसको इम्प्लीमेंट करें, ना कि बजाय इसके कि आप यहाँ पे बैठे हैं और बराए नाम हम वर्कशॉप ले रहे हैं कि जी ठीक है इस वर्कशॉप में गए थे and that's it and we learn nothing. ठीक है, अच्छा जी, अब एक हम प्रैक्टिस और करने वाले हैं। जो लोग शाई हैं, आपकी शाइनेस दूर होने वाली है, और वो प्रैक्टिस क्या मैं भी आपको बताता हूँ। जनाब, अब हम ऐसी चीज़ के ऊपर बात करने वाले हैं जो scientific writing में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती है बिगिनर्स को। वो क्या है? वो है कि जनाब रिसर्च आर्टिकल या research paper versus review article, इन दोनों में फ़र्क क्या है? और जब तक एक, एक रिसर्चर को या एक साइंटिफिक राइटर को पता चलता है कि रिव्यू और रिसर्च में क्या फ़र्क है, तब तक अच्छा खासा टाइम गुजर चुका होता है। ये मेरे साथ नहीं, आप लोगों के साथ भी ये बात बीती होगी। और इसी चीज़ को दूर करने के लिए, इसी कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए ये कुछ चीज़ें मैं आपके गोश गुजार करने वाला हूँ। स्क्रीन आपके साथ मैं शेयर करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं बाकायदा कि किस तरीके से हमारे पास जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं एक रिसर्च आर्टिकल के, वो कौन-कौन से होते हैं। अगर आप गौर करें तो हमारे पास एक रिसर्च आर्टिकल के अंदर, अगर मैं इसको बोलूं पार्ट्स ऑफ रिसर्च पेपर या रिसर्च आर्टिकल, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। इंट्रोडक्शन होता है, मेथड्स होते हैं, रिजल्ट्स होते हैं, डिस्कशन होती है, और इसके ऊपर आपके पास एब्स्ट्रैक्ट होता है जो रिव्यू आर्टिकल में भी होता है, रिसर्च में भी होता है, we are going to discuss that. और इसके बाद में आपके पास रेफरेंसेस होते हैं और अक्सर औकात कंक्लूजन भी होता है। सो ये चार पॉइंट्स मैंने यहाँ पे क्यों लिखे हैं, इसका मकसद ये है कि आप जब भी कोई चीज़ लिखना स्टार्ट करते हैं आप ब्रॉड तरीके से लेके चलते हैं। ब्रॉड से मुराद है कि आप ब्रॉड literature review करते हैं, लिटरेचर ओवरव्यू देते हैं, फिर आप अपनी स्टडी का गैप फाइंड करते हैं, फिर आप रिसर्च क्वेश्चन अपना बताते हैं जो और भी स्पेसिफिक हो जाता है, फिर उस स्पेसिफिक रिसर्च के रिजल्ट बताते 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 बिगर इंपैक्ट की तरफ जाते हैं। And this is how your research paper is kind of, I would say structured. अब रिसर्च पेपर को जब हम लिखना स्टार्ट करते हैं तो अक्सर औकात लोग इंट्रोडक्शन से लिखना स्टार्ट कर देते हैं और डिस्कशन, या वो इंट्रोडक्शन से लिखना स्टार्ट करते हैं, फिर मेथड, फिर रिजल्ट्स, फिर डिस्कशन। सो एक चीज़ तो आप अपने माइंड में रखें कि रिसर्च आर्टिकल वो रिसर्च आर्टिकल वो चीज़ होती है जो आपने खुद से कोई एक्सपेरिमेंट किया हो, उसके रिजल्ट्स आपके पास आए हैं, उस रिजल्ट के ऊपर आप फिर बातचीत करते हैं, उसको डिस्कशन बोलते हैं और उससे रिलेटेड आप इंट्रोडक्शन लिख के फिर सबमिट करवाते हैं। यानी कि मेथोडोलॉजी जो आपने रिसर्च की है उसकी मेथोडोलॉजी और उसके रिजल्ट्स क्या हैं, एंड देन उससे related discussion and then introduction. This is a kind of structure for research article. अब रिसर्च आर्टिकल के अंदर आपके पास डिफरेंट किस्म की डिफाइंड स्ट्रक्चर भी होती है, समथिंग लाइक दिस। अगर आप यहाँ पे गौर करें, यहाँ पे आपके पास एब्स्ट्रैक्ट होता है जो हर जगह पे जब भी आप रिसर्च आर्टिकल की स्ट्रक्चर को देखते हैं एब्स्ट्रैक्ट होता है। एब्स्ट्रैक्ट के कुछ पार्ट है, फिर इंट्रोडक्शन है उसके कुछ पार्ट है, फिर literature review जो इंट्रोडक्शन के अंदर ही आता है उसके कुछ पार्ट है, फिर मेथोडोलॉजी है, फिर रिजल्ट्स हैं, फिर डिस्कशन है, देन कंक्लूजन है, एक्नॉलेजमेंट है, रेफरेंसेज हैं, and there are many other things specific to each journal. Journal क्या होता है, जहाँ पे आप अपना रिसर्च आर्टिकल सबमिट करवाते हैं, फिर वो उसे रिव्यू करके कहते हैं कि ठीक है जी हम इसे पब्लिश करते हैं या नहीं करते। आप लोगों को जर्नल का तो पता है ना कि जर्नल क्या होता है, ज़रा चैट में मुझे बताइएगा अगर आप में से किसी को जर्नल का नहीं पता या किसी को ये नहीं पता कि पब्लिशर क्या होता है, तो please let me know in the chat, वरना हम इस पर फिर डिस्कशन में अच्छी खासी, अ, जो है वो बातचीत कर सकते हैं, and then we can think about it. ठीक है, चलें मैं अभी आपको बताता हूँ। जैसे मैंने कोई किताब लिखी है, जब मैं उसे पब्लिश करना चाहता हूँ, मैं ऐसा तो नहीं कर सकता ना कि मैंने वही किताब उठाई है और घर में प्रिंट करके मैं कहता हूँ मैंने पब्लिश कर दी। वो अमानत चंद नहीं कहता होता, कहता ਸਾਇੰਸਦਾਨ ਬਣਿਆ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਸਾਰਾ ਬੇਸਨ ਵਿੱਚ ਆਲੂ ਘੋਲ ਕੇ ਇੱਕੋ ਵੱਡਾ ਪਕੌੜਾ ਬਣਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ कि मैं कामयाब हो गया। सो कहने का मकसद ये है कि खुद ही से आप सारे काम नहीं कर सकते। एज ए साइंटिस्ट आप लिख सकते हैं, and then there are some companies या सम बड़े बड़े आप कह सकते हैं इंडस्ट्री है ये पूरी, जहां पे लोग चीज़ों को पब्लिश करते हैं। मैं एक मिसाल देता हूँ, एक बहुत बड़ा जर्नल या बहुत बड़ी पब्लिकेशन कंपनी आप कहते हैं नेचर उसका नाम है, वो पेपर लेने के और उसे एवेल्युएट करके दुनिया के सामने लाने के, जिसको हम पब्लिकेशन बोलते हैं, पब्लिश करना बोलते हैं, उसकी फ़ी अच्छी खासी चार्ज करता है और पाकिस्तानी पंद्रह से बीस लाख रुपया वो चार्ज करते हैं एक पेपर का। I am actually in the process of reviewing one of the articles जो हमने सबमिट करवाया नेचर के अंदर, और अल्हम्दुलिल्लाह वो अंडर रिवीजन है and we are working on that. तो उसका मैं फर्स्ट शेयर ऑथर हूँ, तो काफ़ी बड़ी टीम है जिसने उस पर काम किया और बिलीव मी पाँच हज़ार यूरो से स्टार्ट होती है उनकी फ़ी। तो ये एक पब्लिशर है। जैसे मैं आपको एक और मिसाल दे देता हूँ, आपने कोई बुक पढ़ी होगी, बुक वो जिस बंदे ने लिखी है उसने लिख के किसी एक पब्लिशिंग हाउस को भेजी, उसने वो उस बुक को रिव्यू किया, रिव्यू करने के बाद उन्होंने पेजेस पे प्रिंट किया और उसकी कई कॉपियां बनाई, ठीक है, वो पब्लिशर्स होते हैं। अब होता क्या है, जर्नल जो है एक पब्लिशर के अंडर एक स्पेसिफिक नीश होती है। मिसाल के तौर पे नेचर एक बहुत बड़ी कंपनी है, आप कह सकते हैं स्प्रिंगर नेचर, उसके अंदर जर्नल है, जर्नल का नाम है नेचर, यानी कि इसके अंदर सारे बायोलॉजिकली या क्लाइमेट से रिलेटेड सारे पेपर आ जाएंगे। फिर आता है engineering, Nature Engineering something like that, या नेचर कम्युनिकेशन, उसमें स्पेसिफिक नीश के आ जाएंगे। इस तरह स्पेसिफिक होते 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 पब्लिकेशन जो हाउसेज होते हैं उनके जो आउटलेट्स होते हैं वो स्पेसिफिक नाम के साथ चलते हैं और उसका उसको हम जर्नल करार दे देते हैं। डिपार्टमेंट कह लें, सब डिपार्टमेंट, सब कैटेगरीज कह लें। फिर वो ईच जर्नल को एवेल्युएट करने के लिए बड़ी बड़ी एजेंसियां होती हैं, या आप कह सकते हैं बड़े बड़े और कंपनीज होती हैं जो कहते हैं कि ये जर्नल में जितना काम हुआ है लोगों ने उसे साइट किया, यानी कि लोगों ने बताया कि हमने ये रेफरेंस फलां पेपर से लिया और वो इस जर्नल का पेपर है। उन साइटेशन और उनमें जितनी पब्लिश हुए पेपर और किस किस ने पब्लिश किया उसकी बेस पे हर जर्नल को एक मैट्रिक अलॉट किया जाता है। मैट्रिक क्या होता है? एक पैमाना। उस पैमाने को इंपैक्ट फैक्टर कहते हैं, साइटेशन स्कोर कहते हैं। वो क्वालिटी बताता है आपको कि किस जर्नल की कौन सी क्वालिटी है। बाय द वे इसके ऊपर हमने बहुत ऑलरेडी एक जो हमारा scientific writing AI research AI use of AI tools in scientific writing या रिसर्च राइटिंग जो कोर्स है उसमें डिस्कशन भी की है। बट आने वाले कंप्लीट कोर्स के अंदर इस पर और भी ज़्यादा हम बहस करेंगे। But for now I just want to point out कि यहाँ पे ये जो रिसर्च आर्टिकल है इसकी शेप यही रहती है, लेकिन अक्सर औकात ये रिजल्ट्स एंड डिस्कशन जो हैं ये थोड़े से मर्ज हो जाते हैं, या आप कह लें कि एक ही जगह पे आ जाते हैं बेस्ड ऑन द जर्नल. या जर्नल आपको बताता है कि ये रिसर्च आर्टिकल जब आपने कोई भी लिखना है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे लिखते हैं या लेटेक पे लिखते हैं, it's up to you, तो उसको यूज़ करते हो आपने किस स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। तो ये तो हो गया जनाब आपका जो है research article. अब रिसर्च आर्टिकल के अंदर एक और चीज़ ऐसी आती है कि आप इसको इस तरीके से अगर देखें कि वाई, वाई का मतलब है कि मैंने ये क्वेश्चन क्यों चूज किया जिस पे मैं टॉपिक पे रिसर्च कर रहा हूँ। देन हाउ, मैंने कौन से मेथड्स को यूज करते हुए इस एक टॉपिक को जज किया। देन व्हाट, क्या इसमें से निकला, अगर कुछ निकला है, कुछ रिजल्ट आया तो सो व्हाट, इसका मकसद क्या है, यानी कि बड़ी पिक्चर क्या है इसकी। And this is how you can structure your research article. Obviously हम इस वर्कशॉप के अंदर प्रॉपर एक रिसर्च आर्टिकल नहीं लिख सकते, रीजन ये है कि हमारे पास टाइम कम है, but on the other side I just wanted to show you कि ये एक रिसर्च आर्टिकल ऐसे होता है। अब रिव्यू आर्टिकल क्या होता है उसके ऊपर बात करते हैं। On the other side review article के अंदर आपके पास डिफरेंट हेडिंग्स होती हैं। You don't go like this research article जिसमें methods, results, conclusion, discussion, introduction, something like this happens. नहीं, ऐसा नहीं होता। आपका टाइटल एब्स्ट्रैक्ट होता है, कीवर्ड्स होते हैं, देन यू हैव इंट्रोडक्शन, फिर उसके आगे हेडिंग्स चलती हैं। रिव्यू का मतलब है कि आपने किसी चीज़ का इंट्रोडक्शन लिखा और फिर उसका लिखा कि रिसेंटली इसके अंदर क्या हुआ है, फिर डिफरेंट हेडिंग्स जैसे एक बुक चैप्टर की होती हैं, बुक्स की होती हैं, वैसे आप हेडिंग्स दे के अपना रिव्यू आर्टिकल फिनिश करते हैं। रिव्यू आर्टिकल क्या होता है, जो अभी तक किसी एक फील्ड में जो जो न्यू चीज़ें हो चुकी हैं उसको बयान करना क्रिटिकली इवेल्युएट करके। अब रिव्यू आर्टिकल की कुछ टाइप्स होती हैं। पहला होता है जनाब नैरेटिव रिव्यू। नैरेटिव रिव्यू क्या होता है कि मैंने एक रिव्यू आर्टिकल लिखना है specifically on data science and machine learning use in Pakistan, ठीक है, तो ये टाइटल हो गया। अब जितनी भी pakistan के अंदर रिसर्च हुई है data science and machine learning के ऊपर, मैं उसको एवेल्युएट करूंगा, यानी कि मैं अपना एक्सपर्ट तज्जिया दूंगा। मैं एनालिस्ट हूं, मैं तज्जियाकार हूं। अब पाकिस्तानियों को ये बात बहुत अच्छे से समझ आ गई है, तज्जियाकार वाली आ गई है ना। कुछ हो रहा होता है, हर बंदा अपनी यूट्यूब पे वीडियो डाल रहा है, हर बंदा ट्विटर पे शेयर कर रहा है कि मेरा तज्जिया ये कहता है, केड़ा तेरा तज्जिया। It should be based on दलाइल एंड सबूतों और गवाहों की बिना पे, यानी कि data की बुनियाद पे। खैर इस पे बाद में बहस करेंगे, pakistan में तो data ही नहीं हम कलेक्ट कर सकते। So on the other side जो आपका अपना तज्जिया है वो कैसे आएगा। अब आपने पेपर एक पढ़ा है तो तुसी अपना एक्सपर्ट ओपिनियन देन बैठ जाओ तो की हाल है। इसकी मिसाल देता हूँ आपको, बड़ी देसी सी मिसाल है। आपको सिर्फ दाल मखनी बनाने आती है, ਗੱਲਾਂ ਤੁਸੀਂ चिकन बिरयानी ਦਿਆਂ कर रहे हो कि ਇੰਜ बनानी है। समझ आई बात की कि एक चीज आपकी एक्सपर्टीज में है ही नहीं और आप उस पर बैठ के एक्सपर्ट ओपिनियन देना स्टार्ट कर दें। हाउ इज इट पॉसिबल कि that will strike somebody's mind? हो ही नहीं सकता। इसकी एक और मिसाल आप ले लें, बड़ी देसी तड़के वाली है। आप कभी लोहार को कह सकते हैं कि सुनार वाला काम कर ले, औजार तो तकरीबन सेम ही है, नहीं ना हो सकता।
इसी तरीके से एक प्लम्बर को आप कभी भी नहीं कह सकते कि आप ये लकड़ी का काम कर दो। औजार तकरीबन सेम ही होते हैं अगर देखा जाए, ऑब्वियसली वो पाइप रेंच और बाकी चीज़ें डिफरेंट होते हैं। सो, जब किसी का एक्सपर्ट ओपिनियन होता है, इसका मतलब उसके फील्ड में उसकी एक्सपर्टीज होनी चाहिए। अगर एक्सपर्टीज नहीं है तो लिखा ऐसा हो कि झलके कि यार ये कोई एक्सपर्ट बंदे ने लिखा है। बात सुनिएगा, या तो आप एक्सपर्ट हो, जैसे मेरा एक करियर एस्टेब्लिश हो गया कि जी data science, machine learning, AI, bioinformatics में काम करता हूँ, ये तो मेरी प्रोफाइल है एंड पीपल नो कि मेरा आर्टिकल जाएगा तो then they will see my profile, इतने पेपर इसने पब्लिश किया, तो वो एक ना वो क्या कहते हैं एक्सपीरियंस आ गया। लेकिन कुछ लोग जो बिगिनर्स है वो क्या करें, they can also write review articles. कैसे? वो यार ऐसा लिखो कि पढ़ते ही कोई बंदा कहे यार क्या लिखा है। वो हमारे हमसाया मुल्क के जो प्रधानमंत्री हैं उनका कहना है ना कि वाह क्या बात है, तो ये वाह क्या बात वाला सीन उनके मुंह से निकले। जो लोग मीम्स देखते हैं उनको समझ आ रही होगी, जो नहीं देखते कोई मसला नहीं, मैं ये कहा कि वाह क्या बात है, जैसे तहजीब हाफी को आप बोल रहे होते हैं, समझ आ गई जी। तो इसको बोलते हैं जनाब एक रिव्यू आर्टिकल लिखना। और रिव्यू आर्टिकल के अंदर आप अपना नैरेटिव जब दें उसको बोलते हैं नैरेटिव रिव्यू। आप दलाइल की बेस पे चलते हैं। मिसाल देता हूँ आपको, आपको बिरयानी बनानी नहीं आती, आप जितने लोगों ने बिरयानी बना के पेपर्स लिख दिए हैं, मैं बिरयानी की मिसाल इस वजह से दे रहा हूँ कि आपको समझ आ जाएगी, बट ऑब्वियसली एक प्लेट बिरयानी पे कुछ भी हो सकता है, तो हम रिसर्च क्यों नहीं सीख सकते। सो, यहाँ पे बिरयानी की मिसाल से मुराद है आपका रिसर्च आइडिया। आपको बिरयानी बनाने नहीं आती, बट यू हैव रेड और gone through a lot of articles जहाँ पे बिरयानी बनती है, ठीक है। अब आपको कम से कम आइडिया हो गया बिरयानी कैसे बनानी है। So what you can do, you can take a reference. For example, सबसे पहले आपने चिकन खरीदना है एक किलो, तो वो किसी आर्टिकल में लिखा हुआ ना एक किलो खरीदना है, तो आपने कहना है कि फलां बंदे ने बोला है कि एक किलो चिकन बिरयानी में सही रहता है, ठीक है, और साथ में रेफरेंस दे देना उस बंदे का। फिर आगे आ जाएं, अब उस चिकन को छोटे छोटे पीसों में काट लें, वो अगले बंदे ने बोला है छोटे छोटे पीसों में काट लें। फिर तीसरी दफा चौथी दफा सारा बताने के बाद लोगों की बातें बता के इन पे कहना लगता है, वो कहता नहीं है दया कुछ तो गड़बड़ है, सीआईडी याद है, एंड पे आपने अपना व्यू दे देना होता है हर पैराग्राफ के। So this is how you write your narrative article. Narrative का मतलब है क्रिटिकली चीजों को रिव्यू करके पॉजिटिव, नेगेटिव्स एंड जो भी इंप्रूवमेंट्स है वो बतानी होती है और आउटलुक बताना होता है। मिसाल आपको दे देता हूँ कि मैं ये अपनी उस ऑडियंस के लिए रिव्यू आर्टिकल लिख रहा हूँ जो फील्ड में नहीं है and they want to know about, गौर कीजिएगा, recent advances in that field. Narrative review का मकसद है कि अगर कोई पढ़े उसे रिसेंट एडवांसेस का पता चल जाए कि इस फील्ड में कौन कौन सी एडवांसमेंट अभी हुई हैं अनटिल टुडे, सही है, that is called narrative review. और ये रिसर्च आर्टिकल नहीं होता, this is simple a review article. इसमें आप लोगों के रिसर्च के बारे में एक ही पेपर में लिख देते हैं। समझ आ गई बात की नैरेटिव रिव्यू की? और ये बहुत ही ज्यादा स्पेसिफिक नीश पे होता है। नीश क्या होती है? एक ऐसी छोटा सब पॉइंट या स्पेसिफिक पॉइंट जिस पे आपने लिखना होता है। अगर मैं data साइंस पे रिव्यू लिखने लग जाऊँ ना तो किताबें भर सकता हूँ, इतना कुछ लोगों ने लिखा है। But what I can do, data science and machine learning use in Pakistan on the behaviour of kids.
ठीक है, effect of data science and machine learning use in Pakistan on behaviour, kids behaviour, something like that. तो अब मुझे पता है जो भी मैंने पेपर लेने हैं, मेरे पास कीवर्ड्स आ गए, स्पेसिफिक कीवर्ड्स आ गए, किड्स भी आ गया उसमें, data science भी आ गया, मशीन लर्निंग भी, pakistan भी, ऑटोमेटिकली पेपर कम हो गए। उन सारे पेपर्स को उठाना है मैंने और उनमें से चीजें उठा उठा के रिफ्रेज कर करके, मैं आपको तरीका बताता हूं, आपने एक जगह पे लिखनी है, but that should follow a story line. अगर उसमें स्टोरी लाइन फॉलो ना हुई तो आपका नैरेटिव रिव्यू सही नहीं होगा। चीजें लोगों की लेनी है आपने, but you have to write in a way कि जो नया देखने वाला बंदा है उसे सारी समझ आ जाए। ठीक है, अब इस जगह पे आपका लिटरेचर सर्च का स्ट्रांग होना जरूरी है ताकि आपकी नजर से कोई क्वालिटी वाली चीज ओझल ना हो जाए। क्या ख्याल है? अब समझ आए गूगल स्कॉलर पे हमने क्यों चीजें सीखी थी? अब मुझे बताएं, आपको मैं अगर पचास या सौ पेपर दे दूं एक रिव्यू आर्टिकल लिखने के लिए, क्या मुश्किल है पेपर लिखना? रिव्यू आर्टिकल अभी शायद मुश्किल लग रहा हो, लेकिन मैं आपको बताता हूं आसान कैसे करना है। एक तरीका यह है कि आपने जितने भी पेपर आपके पास आए, ये सारा सर्च करने के बाद आप उसे डाउनलोड करें पीडीएफ के अंदर, और ऑब्वियसली करना पड़ता है, या आप उनके लिंक्स सेव कर लें। अब आपको बताने वाला हूं एआई का तरीका है, टोटका या नुस्खा जिसे बोलते हैं। ऑब्वियसली जुबैदा आपा का नहीं है, बाबा अमार का है। सो लेट्स सी, हमारे पास कुछ चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं। पेपर आपके पास आ गया, या तो आप सारा पेपर पढ़ें और अपने मर्जी की चीज उठा लें। अब पुराने दौर में जब कोई बंदा पेपर लिखता था रिव्यू आर्टिकल, तो हमें सौ सौ पेपर सीरियसली पढ़ना पड़ता था, हाईलाइट करना पड़ता था और चीज़ों को उठा के सेपरेट करना पड़ता था and a lot of other things. और ये काम हमने किया हुआ है और यही तरीका कार है ठीक सही तरीके से करने का। बट यार एआई आ गई है तो why don't we use AI for this purpose? दो तरीके आपको बताने वाला हूँ। पहला, अ, मेरा अपना in house built PDF reader हमने बनाया पाइथन के क्लासेस के अंदर। जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि जो पाइथन का हमने कोर्स किया उसके अंदर आपको याद है हमने चैट विद पीडीएफ एक बॉट बनाया था, बल्कि कई बनाए थे बॉट्स। वो यहाँ पे यूज होना है। सौ की सौ पीडीएफ उठाओ, रखो, क्वेश्चन पूछना स्टार्ट, और वो जो रिजल्ट्स आपके पास आएंगे those results will be authentic. जिन लोगों का ये क्वेश्चन है कि चैट जीपीटी से लिख के हम डाल सकते हैं, भाई चैट जीपीटी को भी सही तरीके से यूज करना आता हो चैट बोट के through, then you can use this those things. और पीडीएफ चैट बोटर जो है वो इंशाल्लाह आपको फ्री में मैं प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूँ उसको अपनी वेबसाइट पे लॉन्च करने का, कोई भी उसे यूज कर पाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट। ऑब्वियसली वो कॉस्ट जो होगी हम मैनेज करेंगे, वो कैसे मैनेज करेंगे, वो या तो यूट्यूब की इनकम जो थोड़ी बहुत हमारी आती है या मेरी अपनी पॉकेट से जाती है, या कुछ लोग हमें डोनेट करते हैं ताकि लोगों का फ़ायदा हो। कुछ लोग नहीं फ़ी पे कर सकते तो उनको हम फ्री में ऐड कर लेते हैं। So that's one plan. Second one is there are few things जो आप खुद से परचेज कर सकते हैं, जैसे आप चैट जीपीटी ओपन एआई की एपीआई परचेज करें, and then there are some softwares which you can use to do the same thing. फिर तीसरी है गूगल की एक्सटेंशन, इतनी कमाल कमाल की आई हैं, आप लोगों को शायद नहीं पता, आप उनको यूज करके यही काम लेके सकते हैं।
And then the fourth one is आप जब अपना सारा एनालिसिस कर लें और उन पेपरों में से चीज़ें अपनी क्वेश्चंस उठा लें, उनको रखें एक जगह पे, and then run ChatGPT on those things just for the punctuation, story line and then a lot of other things जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। And this is how you can write a review article. क्या ख्याल है, कोई मुश्किल है? ऑब्वियसली मैंने अभी सिर्फ आपको बताया, करके कुछ नहीं दिखाया। बट क्वेश्चन मेरा ये है आपसे कि आपको लगता है कि ऐसा रिव्यू आर्टिकल लिखने से एथिकली कोई गलती की है हमने? क्या ख्याल है आपका? अगर हम ऐसे रिव्यू आर्टिकल लिखें जैसे मैंने अभी आपको बयान किया, क्या हम एथिकली गलत कर रहे हैं? रेफरेंसेस भी बिल्कुल सही आएंगे, मैं आपको तरीका बताता हूँ, थोड़ा सा लेबोरियस वर्क है लेकिन रेफरेंसेस भी ठीक आएंगे। एथिकली हम कुछ गलत नहीं कर रहे मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक। बाकी जाहिर बात है जिसने पॉइंट ऑफ व्यू अपना हर बंदे का डिफरेंट होता है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये कहता है कि एआई को, अच्छा एआई आपकी जॉब खा जाएगी अगर आप एआई को यूज नहीं करेंगे, सही है? या तो आप एआई को अडाप्ट करके काम कर ले, वरना कोई और तो कर ही लेगा। और इसमें एथिकली गलती क्यों नहीं है? क्योंकि हम अपनी लेबोरियस वर्क को शॉर्ट कर रहे हैं। यही तो एआई कर रही है। पहले जो पुराने जमाने में हम खतो किताबत करते थे, आज व्हाट्सएप पे बैठे हैं, जूम पे बैठे हैं, तो इसमें कोई गलती तो नहीं, हमने प्रोसीजर को फास्ट किया, कोई एथिकली तो नहीं कोई गलती की ना हमने। क्या ख्याल है? सो मेरा ओपिनियन ये कहता है हमने चीजों को फास्ट कर लिया, but still our mindset is inside. हमारा माइंडसेट इनसाइड है, हमने स्टोरी बनाई है, हमने आइडिया सोचा, हमने ये काम किया। वो अलग बात है कि लेबोरियस काम हम उसको रिड्यूस कर रहे हैं। That is why in my opinion, I'm just, I'm still saying in my opinion is, is ethically still valid. Unethical क्यों नहीं है? क्योंकि हम किसी के पेपर से data नहीं उठा रहे। समझ रहे हैं बात को? हम किसी के रिव्यू आर्टिकल को नहीं स्विर्ल करके और फिर दोबारा अपना बना के पेश कर रहे, हम अपना रिव्यू आर्टिकल लिख रहे हैं फ्रॉम द पेपर्स। ठीक है, रेफरेंसेस भी ठीक होंगे, सब कुछ ठीक होगा, थोड़ा सा लेबोरियस वर्क है but you can do it. अब ये सारी की सारी चीजें हम कैसे कर सकते हैं, इसको बोलते हैं स्मार्ट वर्किंग। स्मार्ट वर्किंग के लिए आपको कुछ चीजें मेंटेन करनी पड़ती हैं, वो कौन सी चीजें मैं भी आपके सामने रखता हूं, and then we will talk about this. यहां तक आपको समझ आ गई है कि रिव्यू आर्टिकल लिखना कैसे है, और अब हम चलते हैं रिव्यू आर्टिकल को डिजाइन करके इसको और एडवांस लेवल पे लेके जाने में। Just give me one second because I have to open the file. अच्छा जी, ले जनाब, आपके सामने मैं अब आपको बताने वाला हूं कि आप एक रिव्यू आर्टिकल कैसे लिख सकते हैं। ऑब्वियसली उससे प्रोसीजर क्या है और कौन-कौन सी चीजें उसमें मेंटेन हमने करनी है, सारा कुछ मैं इसमें बताऊंगा।
ले जनाब, इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से आप एक रिव्यू आर्टिकल को स्टार्ट से एंड तक लिख सकते हैं शॉर्टकट वे में, एआई को यूज़ करते हुए, एआई टूल्स को यूज़ करते हुए। एंड, uh, अगर ये बिल्कुल काम सही तरीके से चल जाता है then you can actually publish an article within, I would say, बहुत मैक्सिमम भी लगाऊं तो थर्टी डेज के अंदर, अगर आप रोजाना के तीन घंटे दें तो। अगर एक साल में बारह आर्टिकल नहीं तो कम से कम फिफ्टी परसेंट ही आप आर्टिकल लिख लो तो छः आर्टिकल्स आप पब्लिश कर सकते हैं, रिव्यू आर्टिकल्स। ऑब्वियसली जितना अच्छा आर्टिकल होगा उतने लोग उसे पसंद करेंगे। सो, मैंने नैरेटिव रिव्यू के बारे में आपको बता दिया कि जहां पे आप क्रिटिकली किसी के पेपर्स को वैल्यूएट करते हैं उसको बोलते हैं नैरेटिव रिव्यू। सेकंड होता है सिस्टमैटिक रिव्यू। सॉरी, ये गेस्चर मशीन लर्निंग के चल रहे हैं, मैं कोई भी यहाँ पे ऐसे दूंगा गेस्चर तो वो फिर उसके हिसाब से ना ऐसे पॉपर्स वगैरह आते रहते हैं। सो, दूसरी चीज़ ये है कि नैरेटिव रिव्यू की दूसरी से दूसरी टाइप होती है सिस्टमैटिक रिव्यू। सिस्टमैटिक रिव्यू क्या होता है जिसके अंदर आप बाकायदा डेट्स और साथ में पेपर्स के नाम, जर्नल्स के नेम, ऑथर्स के नेम, किस साल में कितने पेपर हुए, कौन से टॉपिक पे हुए, उनके आपस में कनेक्शन क्या है, दीज ची-, इन चीज़ों को आप डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो वो होता है सिस्टमैटिक रिव्यू। उससे भी एडवांस लेवल पे रिव्यू प्लस रिसर्च दोनों कंबाइन होकर जिसमें आते हैं, that is called meta analysis. उसमें आप सिस्टमैटिक रिव्यू को लेके चलते हैं, सिस्टमैटिक रिव्यू में से आप सिर्फ कैटेगोरिकल नहीं बल्कि क्वांटिटेटिव आउटपुट्स लेते हैं and then you write your article, और उसके अंदर मेथोडोलॉजी भी होती है, रिसर्च भी होती है, and there are many other things, that is called meta analysis. तो रिसर्च आर्टिकल हमने देखा, नैरेटिव रिव्यू देखा, हमने सिस्टमैटिक रिव्यू के बारे में पढ़ा, and then we talk about meta analysis. Now in this lecture we are only talking about narrative review, और narrative review is the beginning of systematic review and meta-analysis. So if you know how to deal with narrative review, you are actually very good in systematic. You can be very good in systematic review, meta-analysis, and also in research article writing. क्योंकि रिसर्च आर्टिकल का आधा हिस्सा literature review से रिलेटेड होता है, other than methods and results. ठीक है, तैयार है? ले जनाब। ओके, सो ये आपके सामने स्क्रीन हाजिर है। अब इस स्क्रीन के ऊपर पहला काम हमारा क्या है, किसी भी एक टॉपिक को डिसाइड करना, और उसके लिए जो मेरा बेस्ट तरीकाकार होता है वो होता है जनाब आपके कुछ सर्च इंजन यूज करके। साइट डॉट ए आई एक सर्च इंजन है जिसके बारे में मैंने आपको बताया, और रील जो मैंने आपको सेंड की थी उसके अंदर भी यही था। फिर साइनैप्स का है जो मैंने आपको बताया। फिर आपके पास साई स्पेस है एक और, गूगल पे जाके अगर साई स्पेस लिखेंगे तो ये एक सर्च इंजन आ जाएगा। फिर एक और वेबसाइट है जो हम यूज करने वाले हैं, रिसर्च रैबिट उसका नाम है। फिर एक और वेबसाइट है जिसका नाम है कनेक्टेड पेपर्स। फिर एक और वेबसाइट है जिसका नाम है paper Pal, you can also use this one, and there is another website called researcher dot life. अब अगर आप इन छह के छह टूल्स को अपने माइंड में रख लें, you can do a lot of things. In addition to that एक गूगल एक्सटेंशन है गूगल क्रोम के जिसका नाम है हार्पा dot A I. This is one of the best extension I ever encountered. Reason क्या है अभी आपके सामने मैं आपको बताता हूँ। और ये फ्री में अवेलेबल है, you don't need to buy this. ये एक्सटेंशन आप इंस्टॉल करते हैं, इस तरीके से आपके पास एच आ जाता है कॉर्नर पे। तो ये सारे के सारे लिंक्स मैं आपको सेंड भी कर दूंगा, so you don't need to worry about this thing, ठीक है। सो जो लोग ये लाइव लेक्चर ले रहे हैं तो उनको कोई भी परेशानी की ज़रूरत नहीं है। अच्छा जी, अब मैंने क्या करना है, यहाँ पे ये जितनी भी वेबसाइट्स हमारे पास हैं इनके ऊपर हम सर्च कर लेते हैं। और ऑब्वियसली हमारे पास गूगल स्कॉलर, स्कॉपस और बाकी चीज़ें भी होना ज़रूरी है। अब हम एक टास्क डिसाइड करते हैं, अपना टॉपिक कैसे चूज़ करना है। और टॉपिक चूज़ करने से पहले मुझे पता होना चाहिए कि मेरा फील्ड ऑफ स्टडी क्या है। जैसा कि अब थोड़ा सा मैं इसको एग्रीकल्चर साइड पे लिंक करूंगा because that is my major domain, और उसके थ्रू मैं data साइंस के बारे में बात करूंगा और फिर मैं उसमें की टर्म्स यूज़ करूंगा। आपने इन चीज़ों को अपने की टर्म्स के साथ रेप्लिकेट करना है जो आपके माइंड में है, ठीक है। सो मेरे पास जो की टर्म है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपली, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एग्रीकल्चर, ठीक है, और एंड लिख के मैं साथ लिखता हूँ, अ, यहाँ पे लिखता हूँ, अ, नाइट्रोजन, और मैं एंड लिखता हूँ एमिशन, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे तीन कीवर्ड्स यूज किए, आप अपने फील्ड से रिलेटेड करेंगे। ऑब्वियसली मैं सभी के सभी फील्ड्स को यहाँ पे नहीं लिख सकता, I can only write few fields जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। मैं इन्हीं कीवर्ड्स को उठाता हूँ और इन्हीं कीवर्ड्स को मैं स्कॉपस में भी ले जाता हूँ। अगर आपके पास स्कॉपस की आईडी नहीं है, you don't need to worry about that, आप साइनैप्स को यूज करके इस तरीके से कर सकते हैं। मैं स्कॉपस के अंदर भी इन्हें पेस्ट करता हूँ just to give you an idea. अच्छा जी, यहाँ पे दो इन्वर्टेड कॉमास लग गए, ये वाले, ठीक है। ये मैंने इस तरीके से कर लिया and this is giving me an idea कि यहाँ से पेपर इसके पब्लिश होना स्टार्ट हुए, ठीक है। और आप देखें कि यहाँ पे आके अभी 2023 में 141 हुए हैं, सबसे ज़्यादा 2022 के अंदर इस रिल-, इससे रिलेटेड पब्लिश हुए पेपर। फिर स्कॉपस में जाते हैं और मैं लिमिटेड टू रिव्यू कर देता हूँ इसे ऑलरेडी, एग्रीकल्चर नाइट्रोजन ऑलरेडी, ठीक है हमारे पास, and then limited in English. अब आप देखें स्कॉपस ने भी हमें एक आर्टिकल दिया, ठीक है, और साइनैप्स के अंदर भी हमारे पास आर्टिकल्स आ गए हैं, पेपर्स आ गए हैं यहाँ पे। And I am going to do the same thing with Google Scholar as well, just to show you कि आप गूगल स्कॉलर का भी फायदा ले सकते हैं इसी काम के लिए। सो मैं गूगल स्कॉलर को यहाँ से ऑन करता हूँ और यहाँ पे मैं यही चीज़ गूगल स्कॉलर में लिखता हूँ और ये मेरे पास अच्छे खासे पेपर्स आ रहे हैं। So I can, what I can do, quotation marks को मैं रिमूव करता हूँ just to provide a kind of एक मिलियन के करीब है, ऑल इन टाइटल, इकतालीस पेपर आ गए, एग्रीकल्चर, नाइट्रोजन एंड एमिशन। और अब आप गौर करें कि जिस जिस टाइटल के अंदर नाइट्रोजन, एमिशन एंड एग्रीकल्चर तीनों यूज हुए हैं वो मेरे सामने आ गए। और यहाँ पे मैं रिव्यू आर्टिकल्स पे क्लिक करता हूँ तो कोई नहीं है। रीज़न क्या है कि ये तीनों का टाइटल में होना ज़रूरी है, मैंने इस वजह से इसको किया। So now I remove this just for the sake कि मैं सिर्फ रिव्यू आर्टिकल चाहता हूँ, 2024 का चाहता हूँ। And here you go, impact of climate change and agriculture practices on nitrogen processes, genes and nitro, soil nitrogen oxide, oxide emission, a quantitative review of meta-analysis. Then agri-tech to tame the nitrogen cycle, and there are many other things. Same हम यहाँ पे जाते हैं, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये कुछ पेपर्स आ गए and I can actually sort down by newest like this in Scinapse, और मेरे पास न्यू आ गए। इसी तरीके से स्कॉपस के अंदर मैंने सिर्फ और सिर्फ रिव्यू आर्टिकल्स यहाँ पे किए हैं एंड आई कैन सी कि मेरे पास 2024 का ये वाला आ गया। और यहाँ पे मेरे फील्ड से रिलेटेड मुझे एक चीज़ की समझ आ रही है कि ये जो कीवर्ड्स मैंने लिखे हैं ये बहुत ब्रॉड की टर्म्स हैं। I need to write a kind of practice inside. Agriculture एक बहुत बड़ी टर्म है, नाइट्रोजन एक बहुत बड़ी फर्टिलाइजर है, एमिशन भी उसमें से है। ना तो मैंने ये बताया किस चीज़ की एमिशन, ना तो मैंने ये बताया कि नाइट्रोजन क्या फर्टिलाइजर या नाइट्रोजन इनपुट या नाइट्रोजन का ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक व्हाट एवर, ना मैंने एग्रीकल्चर प्रैक्टिस का बताया कौन सी है। सो, अगर मैं इसके साथ कोई एक चीज और ऐड कर दूं, something like a kind of material जो मुझे पता है मैंने लिखना है, तो इसको मैं बायोचार ऐड कर दूं। नाउ यू कैन सी कि यही जो मेरे पास 406 पेपर्स हैं ये और भी स्पेसिफिक होके 34 रह जाएंगे मेरे पास। और ये 34 पेपर रिव्यू आर्टिकल्स हैं सारे के सारे। And now I can see कि मैंने किस तरीके से किस चीज़ पे रिव्यू आर्टिकल लिखना है। तो ये 34 के 34 रिव्यू आर्टिकल्स मेरे सामने आ गए हैं, क्योंकि मैंने ब्रॉड की टर्म्स लिखी सबसे पहले, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर सबसे स्पेसिफिक, ठीक है। और जैसे मैंने ये लिखी मेरे पास रिव्यू आर्टिकल आ गए 34। ऑन दी अदर साइड अगर मैं लिमिट टू रिव्यू आर्टिकल को कैंसिल करता हूँ और यहाँ पे सिर्फ आर्टिकल पे क्लिक करता हूँ, so now I will have 247 research articles. इसका मतलब ये हुआ कि स्कॉपस इंडेक्स के अंदर मेरे पास दो सौ सैंतालीस ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं जो सिर्फ और सिर्फ रिसर्च आर्टिकल हैं that actually revolve around these key terms. समझ आ गई? इन कीवर्ड्स के अराउंड वो घूमते हैं। अब कीवर्ड डिजाइन करना इसी वजह से इंपॉर्टेंट था जो हमने स्टार्ट जहां से किया था। मैंने 4 कीवर्ड लिखे हैं और मेरे पास 247 रिसर्च आर्टिकल्स आ गए, ठीक है, और मेरे पास 34 के करीब रिव्यू आर्टिकल है। Now I have to read those review articles.
ठीक है, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कैसे रीड करना है और इसमें हम एक्सटेंशन का यूज़ कैसे करने वाले हैं। मैं यहाँ पे जाता हूँ। अच्छा, स्कॉपस आपके पास नहीं है, डोंट वरी, आपके पास एक और, अ, वेब जर्नल होगा, web of science. Web of science database भी आपके पास होगा, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास यहाँ पे भी नहीं चलना क्योंकि इसके लिए मेरा यूनिवर्सिटी का इंटरनेट होना ज़रूरी है। So that is actually available in most of the cases. अगर नहीं है तो पबमेड भी चल जाता है, या आपके पास डिफरेंट अदर फ्री के भी डेटाबेसेस होते हैं, जिसमें मैंने साइनैप्स को भी आपको बताया। अच्छा, अब साइनैप्स के अंदर भी अगर मैं बायोचार लिखता हूँ यहाँ पे, and biochar, I am just writing few random terms ताकि आपको समझ आ जाए कि किस तरीके से हम ये काम कर सकते हैं। रेलेवेंस आ गया, साइटेशन, न्यूएस्ट पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे मेरे पास 2023 का रिसेंट आर्टिकल है, दिसंबर के अंदर जीसीबी बायो एनर्जी के अंदर पब्लिश हुआ, which is a very nice journal. मुझे पता है मेरे फील्ड का इस वजह से क्योंकि पढ़ा हुआ है, अगर आपको नहीं पता तो it's up to you. So यहाँ से मैं रिव्यू आर्टिकल सेलेक्ट कर लूंगा। Obviously this is now starting asking me for money, so कोई मसला नहीं है, मैं खुद देख लूंगा कौन सा रिव्यू है, कौन सा रिसर्च आर्टिकल है, that doesn't, uh, make an issue. ठीक है, सो यहाँ पे मेरे पास ओरिजिनल रिव्यू अदर, इसमें मैं सेलेक्ट नहीं कर पा रहा because of the pro thing, क्योंकि इसमें प्राइस टैग लग गया। तो मैं क्या करता हूँ, इस एक पेपर को देख लेता हूँ जो मेरे पास लेटेस्ट आया। लेटेस्ट को उठाने के बाद मैं इस पेपर की इस डीओआई पे क्लिक करता हूँ, तो ये पेपर का ओरिजिनल लिंक मेरे पास ओपन हो जाएगा। ये विले के अंदर जीसीबी बायो एनर्जी यानी कि, अ, ग्लोबल चेंज बायोलॉजी बायो एनर्जी के अंदर है। और अगर मैं इस जर्नल का इम्पैक्ट फैक्टर देखूं तो this is around I would say about के अंदर जाके जर्नल मैट्रिक्स, इसका इम्पैक्ट फैक्टर साइट स्कोर 10 है और इम्पैक्ट फैक्टर पाँच इशारिया छः है, which is one of the I would say in Q two या क्यू वन के अंदर, राइट। अब आप अगली चीज़ चेक कीजिएगा, यहाँ पे ये आर्टिकल जो है इसके ऊपर ही लिखा हुआ है रिसर्च आर्टिकल, ये देखें, ठीक है। अब यहाँ से आपको पता चल जाए कि ये एक रिसर्च आर्टिकल है, सही है। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे सर्च कर करके कर करके हमने सिर्फ रिव्यू आर्टिकल्स फाइंड करने हैं। अगर आपको साइनैप्स पसंद नहीं है तो आप यहाँ पे आ जाएं, एग्रीकल्चर, नाइट्रोजन एमिशन, और मैं यहाँ पे बायोचार लिखता हूँ and now you will see कि मेरे पास रिव्यू आर्टिकल्स आएंगे और 2024 के आएंगे, and this is one of the review article, biochar as soil amendment in climate smart agriculture, and most chances are कि यही मेरे पास यहाँ पे भी अवेलेबल हो, बट इस, uh, लेट्स सी, मैं इसको रिव्यू पे करता हूँ strict and I am, I am, I am hoping कि यही मेरे पास स्कॉपस के अंदर होगा। uh, नीचे जाके।
Okay, so not in the top, लेकिन this article should be there. So यहाँ पे दानियाल भाई नहीं करें ऐसे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि biochar as amendment in climate smart agriculture, ये मेरे पास आया, मैंने इस पर क्लिक किया and this is one of the review article, something like this. और सात फरवरी यानी कि बहुत ही लेटेस्ट रिव्यू आर्टिकल है मेरे पास, ये रिव्यू लिखा हुआ है। अब मेरे पास स्कॉपस के अंदर जो रिव्यू आर्टिकल्स थे और जो गूगल स्कॉलर में थे, दोनों में डिफरेंसेस क्यों हैं, इसकी रीजन बताता हूँ। गूगल स्कॉलर सारे रिव्यू आर्टिकल्स को रिव्यू आर्टिकल नहीं कंसिडर करता, सिर्फ उनको करता है जिनके कीवर्ड्स में रिव्यू आर्टिकल लिखा हो या जर्नल ने बताया होगा ये रिव्यू आर्टिकल है, क्योंकि ये मशीन लर्निंग की बेस पे चल रहा है ना गूगल स्कॉलर, तो इसके अंदर गलतियां हैं। इसका मतलब ये है कि गूगल स्कॉलर आपको हंड्रेड परसेंट रिव्यू आर्टिकल्स नहीं देता, स्कॉपस दे देता है, वेब ऑफ साइंस दे देता है, पब मेड दे देता है, आई ट्रिपल ई दे देता है। There are some databases. यहाँ पे आपकी छोटी सी असाइनमेंट है। एक असाइनमेंट ये है कि आपने अपने फील्ड से रिलेटेड बेस्ट डेटाबेसेस कौन कौन से रिसर्च के वो फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। और ये असाइनमेंट मैंने लेनी नहीं है आपसे, ये आपके लिए, आपने खुद ही इस पे काम करना है और सर्च करना है कि कौन कौन से डेटाबेसेस हैं। और दूसरी असाइनमेंट आपकी इंपॉर्टेंट ये है कि आप किसी ना किसी यूनिवर्सिटी के साथ लिंक अप होंगे, ये मशीन लर्निंग चल रही है, सॉरी, ठीक है, तो आप किसी न किसी किसी ना किसी यूनिवर्सिटी के साथ लिंक अप होंगे, अपनी लाइब्रेरी वालों से पूछना है कि हमें किस डेटाबेस की फ्री एक्सेस है। समझ आई बात की? यूनिवर्सिटी लाइब्रेरी, और बिलीव मी आप में से आधे लोगों के universities में फ्री एक्सेस होंगी, स्कोपस भी होगा, लेकिन किसी ने बताया नहीं है कभी। मैं आपको एक मज़े की बात बताऊं, इटली में मैंने phd के दौरान साढ़े तीन साल गुजारे हैं, मैं इटली में दो साल गुजारे हैं बाकी, लेकिन मेरे पास ईमेल आईडी चार साल के करीब करीब रही है। मुझे आखिरी साल में पता चला था कि इटली में सब कुछ फ्री है, जर्नल के पेपर फ्री हैं, पब्लिकेशन फ्री है, फ्री से मुराद यूनिवर्सिटी फंड करती है। मुझे पता ही नहीं था, बताया नहीं किसी ने था। और तब मैं सर पकड़ के बैठ गया था कि इतना कुछ मेरे पास फ्री में था, मैंने यूज़ नहीं किया। So now is the time, आप चेक करें कि कौन सा, मतलब स्कॉपस भी आपके लिए अवेलेबल हो सकता है and there are many other databases जो आपके लिए अवेलेबल होंगे। सेकेंडली आपने ये करना है, अपनी लाइब्रेरी से ना, अपनी लाइब्रेरी से, यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी होगी या किसी ऑर्गेनाइजेशन की, ऑफिशियल ईमेल बनवाएं अपना एज ए स्टूडेंट या एज ए प्रोफेशनल, और उस ऑफिशियल ईमेल को आपने फर्दर यूज़ करना है फॉर मैनी थिंग्स। मैं आपको आने वाले दिनों के अंदर बताऊंगा कि कैसे। अब ये दो चीज़ें आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डेटाबेस आपका मेन क्राइटेरिया किसी चीज़ को सर्च करने का, ठीक है। और वो डेटाबेस एच ई सी का नहीं लेना आपने, आपने वो वाला लेना है जो क्वालिफाइड डेटाबेसेस हैं, जैसे पबमेड है, जैसे स्कॉपस है, जैसे आई ट्रिपल ई है, साइंस डायरेक्ट है, एल्सवेयर के हैं, इसी तरीके से, ठीक है। और इस तरीके से जब आप डेटाबेस को सर्च कर लेंगे, देन अब मैं आपको पेपर दिखाता हूँ। ये पेपर आ गया जी आपके सामने, और अक्सर औकात ये पेपर जो है ना, इसके साथ यहाँ पे प्राइस टैग होता है कि आप इसको नहीं, नहीं ले सकते, लेकिन ऑब्वियसली ये मेरे पास ओपन एक्सेस के लिए इस वजह से मौजूद है क्योंकि मेरी यूनिवर्सिटी की तरफ से भी एक्सेस है। सेकेंडली, अगर आपका पेपर पूरा ओपन नहीं हो रहा तो आपने उसे बंद कर देना। You only need that paper जो आपको ओपन एक्सेस फ्री में देता हो, यानी कि पूरा आर्टिकल आप पढ़ सकें। ओपन एक्सेस का मतलब ये है कि सारे का सारा आर्टिकल फ्री में कोई भी रीड कर सकता है, that is called open access. Subscription base वो होती है कि अगर आपके पास जर्नल की सब्सक्रिप्शन है, यानी कि आप मंथली पे करते हैं, देन यू कैन रीड। और universities ने बहुत बड़े बड़े पब्लिशर्स की सब्सक्रिप्शन परचेज की होती है, एल्सवियर हो गया, इस तरीके से विले है, and there are many other things like that. तो अगर आपकी यूनिवर्सिटी ने उनकी परचेज की हुई है then you will have all the articles free of cost. और अगर सारे फ्री ऑफ कॉस्ट ना हो तो कौन सा टूल हम यूज करते हैं? समझ तो गए ही हो तुसी। जिनको नहीं पता, एक ऐसा टूल है जिसका मैं नाम नहीं ले सकता बिकॉज ऑफ मैनी थिंग्स, तो चैट में लोगों ने लिख देना खुद ही, आप उसको यूज़ करें। कोई भी आर्टिकल आपको नहीं मिलता उसका लिंक उठा के वहाँ पे डालें, फ्री में आपको मिल जाएगा। और ये, अ, बेसिकली एक फ्री में आपको आर्टिकल्स देते हैं, ठीक है। और believe me many people use that, don't worry about that. मैं लेकिन जिस जगह पे बैठा हूँ I can not name it specifically, ठीक है। Okay, now the next thing is, अब आनी है आपकी हारपा एआई का कमाल। तैयार हो तुसी? ओके, ये है मेरे पास एक्सटेंशन हारपा एआई, राइट। मैंने इस पर क्लिक किया और ये हारपा एआई इस तरीके से आपने, अ, इंस्टॉल कर लेनी है, हारपा एआई लिख के, H A R P A, हारपा ए आई लिख के इसको इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद आपने गूगल क्रोम को रीस्टार्ट करना है, तो इस तरीके से आपके पास एच का बटन आ जाएगा, ये जो यहाँ पे आया हुआ है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जब पेपर पे जाऊंगा ना, यानी कि ये पेपर मैंने ओपन कर लिया, मैंने कोई डाउनलोड नहीं किया ये वाला paper, not this one, this one, मैंने डाउनलोड नहीं करना पेपर को पीडीएफ में। एक तरीका यह है कि आप पीडीएफ बॉट के अंदर सारी पीडीएफ अपलोड कर दें। दूसरा तरीका यह है कि आप हारपा एआई को यूज करें। जो लोग कह रहे हैं कि ये फ्री नहीं है, रुको जरा, सब्र करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, क्योंकि हम इसको देखने वाले हैं कि कैसे आप फ्री में यूज कर सकते हैं। Nothing is free in this world, लेकिन आपके कुछ तरीकेकार होते हैं जिस तरह आप, जिससे आप यूज कर सकते हैं। अब जरा देखिएगा, यहाँ पे मैं आया, आ, ये वाला मेरे पास आ गया। मैं हारपा के एच पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये इस तरीके से आपके पास हारपा ए की एक्सटेंशन ओपन हो जाएगी। And now you can actually click on this thing, chat with page, और आप इससे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। इससे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इस पेपर में क्या-क्या है, कौन-कौन सी चीजें हैं, इस पेपर को समराइज कर दो, इस पेपर में आउटलुक क्या बताई है, कौन सी ऐसी चीजें हैं जो इस पेपर में डिस्कस नहीं की बट दोज आर इंपॉर्टेंट। सो ये सारी चीजें ये बताएगा। अब सेकेंडली, आप अगर सेटिंग पे क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे आपके पास सेटिंग्स आ जाएंगी सारी की सारी, नैरो, टोकन्स, ये वो इधर उधर की चीजें। और अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यू विल सी कि ये फ्री नहीं है, but unlimited standard page and web aware message, command runs, monitors and custom commands, ठीक है। ये अगर एस वन आप लेते हैं तो ये सारी चीजें आपको मिलेंगी अगर आप इसे अपग्रेड करते हैं। और अगर आप अपग्रेड नहीं करना चाहते then how you can use it. For example, मैं यहाँ पे अगर एआई पे क्लिक करता हूं, मैंने यहाँ पे यहाँ पे क्लिक किया and then you can choose your large language model, यानी कि चैट जीपीटी यूज करना है, क्लाउड एआई करना है या क्या करना है। और यहाँ पे देखिए कितने मॉडल दिए हुए हैं। पहला 3.5 दिया हुआ है चैट जीपीटी का, दूसरा चैट जीपीटी का जीपीटी फोर दिया हुआ है, ठीक है, ये आपको मिलेगा प्रो के अंदर ही। सोनेट दिया हुआ है, ठीक है, and then you have Gemini, Google का जेमिनाई है, आप इसकी आईडी बनाइए, टोटली फ्री में अवेलेबल है जेमिनाई, ठीक है। सो आप ये यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो आप देखें नीचे जेमिनाई आ गया, ये गूगल का जेमिनाई है। And then you have cloud AI, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये एंथ्रोपिक क्लाउड का लार्ज लैंग्वेज मॉडल है, चैट जीपीटी की तरह ही काम करता है, तो ये यहाँ पे आ जाएगा। Then you have chat GPT 3.5, इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको चैट जीपीटी का लॉगिन क्रिएट करना पड़ता है और यहाँ से आप उसे एक्सेस कर पाते हैं। अगर आपके पास चैट जीपीटी 4 ओरिजिनल वर्जन पड़ा हुआ है, परचेज किया हुआ, तो आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो चैट जीपीटी 4 के अंदर लॉगिन होके इसके साथ वो अटैच हो जाता है। इसके अलावा आप और क्या कर सकते हैं, आप एपीआईज यहाँ पे डाल सकते हैं ओपन एआई की या दूसरी चीज़ों के लिए। अब एपीआईज क्या होती हैं, अगर आप ओपन एआई एपीआई पे जाएंगे, इस पेज पे जाने के बाद आप ओपन एआई की एपीआई परचेज कर सकते हैं। एपीआई क्या होता है, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस, यानी कि आपको वो एक की देते हैं, आपने वो की लगानी होती है और आप इसको फास्ट पेस पे यूज कर सकते हैं। मैं अभी उसका तरीकाकार आपको बता देता हूँ, जस्ट गिव मी वन सेकेंड। मैं लॉग इन कर लूँ क्योंकि मैं लॉग इन डिटेल थोड़ी सी प्राइवेट रखना चाह रहा हूँ इस वक्त। यस, जैसे आप चैट जीपीटी के पेज पे लॉग इन करते हैं, समथिंग लाइक दिस, एपीआई पे आप क्लिक करें तो इस तरीके से आपके पास यहाँ पे लेफ्ट साइड के ऊपर यहाँ पे आपके पास यूजेज आ जाएगा, एपीआई कीज आ जाएंगी। आपने यहाँ से एपीआई की जनरेट करनी होती है और वहाँ पे पेस्ट कर देनी होती है और यहाँ से आपको यूजेज इसकी सारी पता चलती रहती है। मेरे पास अभी जो इसकी जो बेसिकली यूजेज है वो यहाँ पे आ रही है। अब देखें, अगर प्रोजेक्ट मंथली बिल मेरे पास फाइव यूरो की लिमिट है and then I have batches, fine tune, playground, lot of other things. अगर मैं सेटिंग में जाऊं तो यहाँ पे मैं बिलिंग में अपना कार्ड ऐड कर सकता हूँ और यहाँ पे मैं अपने डॉलर्स ऐड कर सकता हूँ यूजिंग सादा पे, नया पे और एनी क्रेडिट कार्ड हियर। और मैं लिमिट्स भी यहाँ पे डिसाइड कर सकता हूँ कि इससे ज़्यादा नहीं जाना। और जब आप ये एपीआई यहाँ पे जनरेट कर लेते हैं ना, then you can add that API here, API key, तो आपका जो काम है, जो आपने हारपा ए को यूज करना, वो दस गुना ज्यादा तेज हो जाता है। और पैसे पता कितने से लगते हैं? मैंने दस डॉलर को एक माह यूज किया है, तो कहा कि यूज किया दस डॉलर एक माह, दस डॉलर कितने? तीन हजार रुपया।
लेकिन जितना मैंने हारपा को यूज किया, आई वुड से कि मेरा एक पेपर का मेजर पोर्शन उसने लिखा था। So it's a win win situation. और ये दस डॉलर मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि इस पे मैं पढ़ाता भी रहा, इमेज जनरेट भी करता रहा और बहुत इस वजह से महंगा गया, वरना मैक्सिमम तीन से चार डॉलर आपके पर मंथ लगेंगे अगर आप एपीआई परचेज करते हैं। ठीक हो गया यहाँ तक। अब आगे देखते हैं, अब हमने क्या करना है, यहाँ पे ये मेरे पास आ गया। By the way chat GPT का अगर आपने आप में से किसी ने अकाउंट परचेज करना है, they can send us an email at info at Codanics dot com, तो हम उन्हें प्रोसीजर बता देंगे कि किस तरीके से आपने शेयर्ड अकाउंट हमसे ले सकते हैं। info at Codanics dot com, ठीक है। सो हमने जनरल एपीआई लेनी है, कोई स्पेसिफिक नहीं लेनी, and then we will see. So आप इस पर ईमेल करेंगे हमें and then we can tell you. उसकी प्राइस मेरे ख्याल से दो हज़ार या पच्चीस सौ है, आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली। हमारी टीम आपसे रब्ता कर लेगी and then they will let you know. पच्चीस सौ के करीब है, हम शेयर करते हैं उस अकाउंट को और वो बहुत ज़्यादा लोग हों तो नया अकाउंट ले लेते हैं, फिर अगला नया ले लेते हैं ताकि कम्युनिटी को फ़ायदा हो सके। ओके, पच्चीस सौ पी के आर पर मंथ। वैसे ये तकरीबन, आ, उसमें एपीआई नहीं होगी, आपको चैट जीपीटी का अकाउंट मिलेगा, but you don't need to buy anything अगर आपको तरीका पता है। जेमिनाई का अकाउंट बनाए, इसको मैं जेमिनाई को क्लिक कर देता हूँ। नाउ यू विल सी, मैं यहाँ पे कहता हूँ give me summary points of this paper. देखिएगा अक्सर औकात भैड़ी भी लग जाती है, तो पढ़ाते पढ़ाते लाइव लेक्चर के अंदर अक्सर औकात चीज़ें काम नहीं करती। अगर ऐसा कुछ हो तो मैं पहले माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन hopefully it will work and here it works. देखें जी, मैंने कोई एपीआई नहीं लगाई, कोई अकाउंट नहीं लगाया, ये मेरे पास बुलेट पॉइंट आ गए पूरे पेपर के। अब बताएं मुझे, ये पूरा पेपर पढ़ना ज़रूरी है मुझे? एट द एंड जिस्ट ही लेनी है ना। हाँ, अगर आप पढ़ना चाहें ज़रूर पढ़ें, लेकिन दो सौ पेपर कौन पढ़ेगा एक पेपर के लिए? So this is one of the thing. Second tip लेते जाएं, आपको समझ आ जाएगी। अब देखिएगा, what are the future outlook of this paper, यानी कि वो कौन सी चीजें हैं जो इस पेपर में भी नहीं मेंशन। देखिएगा, चेक करें, इसमें इसने बताया the paper might not be cited the researcher. यहाँ पे देखें, ये चेक करें, उन्होंने आपको फ्यूचर रिसर्च यहीं पे बता दी है जनाब, क्या हाल है, क्या समझे। यहाँ पे उन्होंने बताया cost effective behaviour of biochar production एक इशू है, methods for reduce C H four यानी कि मीथेन का, एंड अल्टरनेटिव टू बायोचार, ये एक बड़ा इशू है जो इस पेपर ने डिस्कस नहीं किया। And this is how you can find your niche. Obviously आपको थोड़ा और काम करना पड़ेगा, पाँच मिनट में नीश नहीं मिल जाती, you have to work at least two to four days या एक वीक, और फिर आपको नीश मिलती है कि कौन सा ऐसा टॉपिक है जिस पे मुझे काम करना चाहिए। फिर आप उस टॉपिक के कीवर्ड्स अपनी तरफ से डिजाइन करते हैं and then you start writing. यहाँ तक क्लियर हुई बात आपको?
और इसी को बोलते हैं रिसर्च नीश बनाना। हम रिव्यू आर्टिकल से स्टार्ट कर रहे हैं। अब देखें, इस रिव्यू आर्टिकल ने जो चीज़ें मुझे बताई हैं कि ये न्यू हो सकती हैं, समथिंग लाइक दिस, हो सकता है ये किसी और रिव्यू आर्टिकल में हो, then I have to reconfirm with another article, और अगर उसने नहीं बताई तो अगले ने बताई होंगी, उससे देखेंगे, अगर उसने नहीं बताई तो उससे अगले में। सो इस तरीके से हम बार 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 मल्टीपल आर्टिकल्स को देखेंगे जब तक हमें अंदाज़ा नहीं हो जाता that everything here will work well. ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया जी आपको? ओके, सो ये तो मैंने एक तरीकाकार बताया, आपको बार बार कंफर्म करना है, लेकिन बिलीव मी इतना लिटरेचर अवेलेबल है, अगर आप ये सोचेंगे ना कि मैंने बिल्कुल ही नया काम करना है, री इन्वेंट करना है व्हील को, पॉसिबल ही नहीं है। इतना काम हो चुका है। आप कैसे अपनी नीश ढूंढ सकते हैं? जो काम किसी ने किया है उसको थोड़ा सा अपने तरीके से करने की कोशिश करें, नीश डेवलप हो जाएगी। You can never reinvent the wheel, हो ही नहीं सकता। मैं आपको एक बात बताता हूँ, साइंस में एक बात कही जाती है, अगर आप नया आइडिया सोचते हैं ना, आपको तब समझ आती है जब आप पब्लिश करने वाले होते हैं, तो आपको पता लगता है कि 2002 में किसी ने पब्लिश कर दिया ये, और ये एक जोक के तौर पे लिया जाता है साइंस के अंदर। सो दैट हैपन्स। आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि कभी भी बहुत ज़्यादा डेप्थ में ना जाएं कि मेरा तो आइडिया बहुत नया होना चाहिए। आइडिया जल्दी डिसाइड करें और उस पर काम करना शुरू करें। आपका लिखा हुआ डिफरेंट होगा, आपका नैरेटिव डिफरेंट हो सकता है बाद में, एंड आपकी पॉइंट डिफरेंट हो सकते हैं, जिसको हम यूनिक सेलिंग पॉइंट कहते हैं। ठीक है, मैं एक मिसाल देता हूँ। अब 2024 चल रहा है, फरवरी में जो पेपर पब्लिश हुआ है उसने जो data कलेक्ट किया होगा, ऑब्वियसली पेपर लिखने में चार माह पाँच माह चाहिए होंगे, तो उसका data अराउंड मई तक होगा, मई 2023 तक। ऐसे ही what I can do new, I can write कि उसका रिव्यू आर्टिकल मई 2023 तक है और मई 2023 से अब तक 200 पेपर और पब्लिश हो गए, that is why our article is more recent than that. समझ आई? फिर आप नई इनोवेशन क्या लिख सकते हैं कि उस आर्टिकल में सिर्फ बायोचार को डिस्कस किया था, हमने क्या किया, हमने इसमें ऑर्गेनिक अमेंडमेंट भी यूज कर ली, यानी कि उसी की सेकंड प्रैक्टिस। उस पेपर ने एफ ए ओ स्टैट से नया data नहीं डाला, हमने इस रिव्यू आर्टिकल के अंदर अपना एनालाइज किया हुआ data भी डाला है। दैट्स थर्ड वन। पुराने लोगों ने फलां काम नहीं किया, हमने किया। सो आपने यूनिक सेलिंग पॉइंट बताना है, बजाय इसके कि आप कहें कि कोई पेपर ही नहीं है। और ये सबसे गलत बात है। साइंस के अंदर आपने दलाइल के साथ बताना होता है। मिसाल के तौर पे 2023 मई में पेपर पब्लिश हुआ, मैं इग्नोर ही कर दूं उसे अपने पेपर में, मैं कहूँ कि नहीं ऐसा कोई पेपर ही नहीं आया पिछले साल, तो जो रिव्यू करने वाले या जर्नल्स होते हैं ना, उनको पता होता है कि पेपर आया कि नहीं आया, उनके पास एडवांस टूल होते हैं। So you need to be very careful about that.
ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब एक काम आपने और करना है, जब भी आप हार्पा को यूज करते हो तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद जब आप जेमिनाई पे क्लिक करते हैं या क्लाउड एआई पे क्लिक करते हैं तो you need to connect these web connection. ठीक है, ये क्या करता है, ये बेसिकली आपको उनकी वेबसाइट पे ले जाता है, वहां पे जाके आपने अपनी लॉग इन करना होता है। ये फौरन से नहीं चल जाएगा क्लाउड और जेमिनाई, पहले आपने अकाउंट बनाना है जेमिनाई के या क्लाउड के, फिर उसको यूज करना है। और अगर आप इन तीनों में से कोई सिलेक्ट करेंगे then you need to pay something like this. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ से ओपन एआई का चैट जीपीटी अगर यूज करता हूँ, अब देखिएगा जरा व्हाट एल्स, चेक करें, please log in to Harpa to use AI chat features. ठीक है, और मुझे पता है ये पैसे मांगेगा। So what else I can do, I can go down here chat GPT 3, मैं यहाँ पे लिखता हूँ व्हाट एल्स, ये काम कर रहा है। और अगर मैं इसको 4 पे चैट जीपीटी 4 पे क्लिक करता हूँ, tell me more about the paper, क्योंकि मेरा चैट जीपीटी 4 का अकाउंट कनेक्टेड है, now it is working for me. ठीक है, so this is why you need chat GPT 4 plus account, that was the main thing. और चैट जीपीटी 4 ज़्यादा एक्यूरेट होता है और चैट जीपीटी 3.5 कम एक्यूरेट होता है। यहाँ तक क्लियर हो गया, नीश डिफाइन होगी। Now the next thing is you need to check the layout of your paper. Layout के लिए आपने क्या करना है, ये जो पेपर है ना इसकी लेआउट देखनी है। लेआउट में सबसे पहले आप सेक्शंस देखते हैं। इन्होंने एब्स्ट्रैक्ट से स्टार्ट किया, introduction, material and method, results, discussion, conclusion and so on and so forth. ये रिसर्च आर्टिकल है जीसीबी बायो एनर्जी का। आप ये जो रिव्यू आर्टिकल है इस पे भी सेम काम कर सकते हैं and you can ask the same question. For example यहाँ पे ये बायो एनर्जी का जो रिसर्च आर्टिकल है, आई कैन सी दैट के what are the future outlook of this paper. मैं यहाँ पे चैट विद दिस करके यहाँ मैं पूछता हूँ what are the, what are the future outlook, तो देखिएगा ये भी मुझे बताएगा। Let me see, Claude Anthropic is not working. So ये चेक करें, इसने फ्यूचर आउटलुक मुझे बताई है, सेम वही चीजें होंगी जो इन्होंने डिस्कस नहीं की। ठीक है, so this is how you can actually see. और यहाँ पे पेपर के साथ साथ आपको ये सारी हेडिंग आ रही होती है। सबसे पहले आपने हेडिंग डिजाइन करनी होती है अपने टॉपिक को लेके, और वो हेडिंग कैसे डिजाइन होती है, ये जितने भी रिव्यू आर्टिकल आपको उससे रिलेटेड आए हैं इनको पढ़ के, ये 34 रिव्यू आर्टिकल्स है ना, आपने 34 के 34 को सेपरेटली ओपन करना है, ओपन करके उनकी हेडिंग्स और उनकी थीम देखनी है। ठीक है, जब आपके पास थीम्स और हेडिंग्स आ गई then you can start writing. समझ आई बात की?
कुछ क्लियर हुई चीजें यहाँ तक? जब आप वो फिर हेडिंग्स बना लेंगे ना, फिर हम एक एक पेपर में से ऐसे हारपा को यूज करके चीजें उठाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, पहली हेडिंग है जी biochar reduces the emission of methane. पहली हेडिंग आ गई कि मीथेन की एमिशन को रिड्यूस करती है बायोचार, यानी कि एक ऐसी गैस जो ज़मीन से या एग्रीकल्चर से निकलती है, जो क्लाइमेट के लिए बुरी है, उसको रिड्यूस करता है एक मटेरियल जो चारकोल टाइप होता है या कोयला टाइप होता है, आपको मैं बता देता हूँ वो मटेरियल का यूज़। तो आपने उस पर अब एक पूरा प्रोसेस बांधना है और उस पूरे प्रोसेस के लिए आप उससे रिलेटेड पेपर निकालेंगे। Then you will redesign the keyword specifically for methane, और उसका जो पेपर आएगा उसमें से आप क्वेश्चन पूछेंगे फिर, and then you will start writing. ठीक है, ओके। ले जी, अब हम देखने वाले हैं कुछ और टेक्निक्स रिव्यूअर को और भी एक नाइस वे में आगे लेके जाने की, और मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ चीज़ें जो आपके गैप को और भी स्ट्रांगली, um, सपोर्ट करेंगे। So for example if you look on this website here, यहाँ पे मैंने आपको साई स्पेस के बारे में बताया था। ये जब साई स्पेस डॉट कॉम पे आप जाएंगे, साई स्पेस डॉट कॉम, जिसके बारे में हमारे एक भाई ने जिक्र भी किया, तो यहाँ पे टाइपस्ट डॉट आई ओ इन्होंने अपनी डोमेन को चेंज कर दिया। तो this is one of the other database which is very nice. कैसे, मैं भी आपको बताता हूँ। यहाँ पे अगर आप गौर करें, इस डेटाबेस के ऊपर प्राइसिंग पे अगर आप जाएं तो यहाँ पे आप देखें कि ये जीरो प्राइस के अंदर आप copilot answer from standard model, ठीक है, आपको कोई चीज़ परचेज करने की जरूरत नहीं है। लिमिट को पायलट मैसेज है, literature review सर्चेज आप कर सकते हैं, पैराफ्रेज कर सकते हैं आउटपुट को। लेकिन ऑब्वियसली हर एआई टूल अपने साथ प्राइस टैग लगा रहा है, so you can also buy this, but I don't prefer कि आप कोई चीज़ यहाँ से बाय करें। सो आप यहाँ पे आए, सेम वही चीज़ जो मैंने गूगल स्कॉलर में लिखी थी, स्कोपस में लिखी थी, मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ, साई स्पेस के अंदर यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद मैं इसको एंटर करता हूँ and you will see the magic now. Magic साहब ये कहते हैं कि ये आपके पेपर्स हैं जी आपके सामने आ गए, और ये उनकी इनसाइट्स है टॉप फाइव पेपर्स की। तो इसने और भी काम कर दिया कि टॉप फाइव पेपर्स को विद रेफरेंस आपको बता दिया, यानी कि जो टॉपिक मैंने लिखा था विद रेफरेंस उन्होंने मुझे टेक्स्ट भी बना दिया। भाई चेक करें, look. So this is one of the things जो एआई जनरेटेड है, but based on the papers. Totally wrong भी हो सकती है, टोटली राइट भी हो सकती है। यूजुअली तो ये इतना क्रिटिकली बताता ही नहीं है AI. So this is one of the things. Top five paper की आप ले सकते हैं, टेन की भी ले सकते हैं प्रीमियम में, बट I won't prefer कि आप प्रीमियम की तरफ जाएं। देन आपके पास हर एक पेपर आ गया, पेपर के साथ उसका जर्नल आ गया, पीडीएफ आ गई, आप यहां से साइट भी कर सकते हैं एंड आस्क को पायलट। को पायलट क्या है, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको साई स्पेस का को पायलट जो है वो इस तरह ओपन हो जाएगा जैसे हारपा एआई आपके सामने ओपन हो रहा था, ठीक है। And now you can ask questions only within this article. सिर्फ ये आर्टिकल के अंदर आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं कहता हूं कि जनाब समराइज दिस, मैं जैसे समराइज दिस लिखता हूँ तो ये स्टैंडर्ड मॉडल टोटली फ्री में मेरे पास चल रहा है and it will summarize the article. High quality में लेना है तो मुझे उसके लिए पे करना पड़ेगा, I don't want to pay for that. So standard is enough for me. So this is the second extension which you can install, which is called SciSpace Copilot. और SciSpace जो है वो आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ये इंग्लिश में नहीं, डिफरेंट अदर लैंग्वेजेस के अंदर भी आपको आंसर देते हैं। So it's up to you, अगर आप कोई और लैंग्वेज यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल urdu में करता हूँ और यहाँ से आप चेक कीजिएगा, मैं यहाँ पे कहता हूँ समराइज, चेक करें तो यहाँ पे मेरे पास urdu का आर्टिकल आ गया। और एक टिप मैं यहाँ पे आप सभी को दे दूं, अगर आप ब्लॉगर हैं ना तो ये जन्नत है आपके लिए, ये वाली वेबसाइट। मतलब ब्लॉगिंग की दुनिया में वो वाली जन्नत नहीं मैं कह रहा, सिर्फ लफ्ज़ों के एतबार से बोल रहा हूँ, एम फतवा ना ठोक दो। सो ये ब्लॉगिंग के हवाले से अगर आप urdu में लिखना चाहते हैं ना, you can take insights from papers in Urdu, और लैंग्वेज भी अच्छी होगी ऑब्वियसली, थोड़ी बहुत इधर उधर आपने करनी पड़ेगी। अब आप क्या कर सकते हैं, आप अपने पेपर जो आपने पब्लिश करने हैं या किए हैं उनका एब्स्ट्रैक्ट urdu में बना के डिफरेंट न्यूज़ आर्टिकल्स को भेज सकते हैं। जो न्यूज़, न्यूज़ की वेबसाइट्स होती है ना, वहाँ पे पब्लिश कर सकते हैं। जैसे डॉयचे वेले है, बीबीसी urdu है, urdu जिनके साथ लगा होता है, आरटीई urdu है, इस तरह की वेबसाइट, तो आपकी और भी रीच बढ़ जाती है। सेकंड थिंग इज आप यहाँ से पोस्ट जनरेट कर सकते हैं फॉर योर, uh, papers या जो आप लिखना चाह रहे हैं। So this is one of the things, but English is preferable, so मैं इंग्लिश के साथ स्टक करता हूँ। एंड देन अब यहाँ पे चेक कीजिएगा कि आपके पास कंक्लूजन्स भी हैं सभी के। सो यहाँ पे आपके सामने कंक्लूजन आ गया हर पेपर का। सो ये और भी इजी हो गया पेपर को पढ़ना, कैसी बात है। चेक करें हर पेपर का conclusion. So now you can compare multiple papers के किसने कौन सा काम किया और मेरा काम कौन सा बेस्ट है। फिर इसके अलावा रिजल्ट्स भी आप समराइज कर सकते हैं लाइक दिस। फिर आप मेथड्स जिस जिसने यूज़ किया ये आ गया, फिर लिमिटेशंस आ गई कौन कौन सी हैं, देन कंट्रीब्यूशन प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन कर लें, ठीक है। नाउ ये जो टेबल है ना, अगर आप यहाँ पे एक्सेल की फाइल के अंदर इसको एक्सपोर्ट कर लें, ऑब्वियसली ये प्रीमियम प्लान में ही होगा। सो यही टेबल आपके रिव्यू आर्टिकल के अंदर अटैच हो जाएगा, जो अभी हमारे एक भाई बात कर रहे थे कि हमें टेबल बनाना पड़ता है। अदरवाइज यू कैन सी कि without this you can also copy this information, सिर्फ कॉपी पेस्ट करके अपना टेबल खुद बना लें। सो ये इस तरीके से आप हर आर्टिकल का एक टेबल यहीं से बना सकते हैं, उसमें थोड़ी बहुत अमेंडमेंट कर लें और रिव्यू आर्टिकल के अंदर इस तरह के टेबल्स ऐड होते हैं। मैं आपको दिखाता हूं कि इस तरह के टेबल्स की इंपॉर्टेंस क्या है रिव्यू आर्टिकल के अंदर। मैं अपनी प्रोफाइल पे जाता हूँ गूगल स्कॉलर पे, यहाँ पे जाने के बाद मैं ईयर वाइज रिसेंट एडवांसेस जो मेरा आर्टिकल है इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे चेक कीजिएगा, ये देखें एक टेबल आ गया, ये हमने टेबल जो ऐड किए हुए हैं, ठीक है। दूसरा टेबल, तो ये टेबल इंपॉर्टेंट होते हैं। तीसरा टेबल रिव्यू आर्टिकल के अंदर, चौथा, पांचवा, छठा, चेक करें। सो हर रिव्यू आर्टिकल के अंदर आपको ये वाले टेबल्स मिलते हैं, ठीक है। So these kind of tables you can prepare using SciSpace. और ऑब्वियसली अगर आप इसको परचेज कर लेते हैं बारह डॉलर का, सो पाँच छः लोग मिलके भी परचेज कर रहे हैं तो यार क्या प्राइस है इसकी, बारह डॉलर पर मंथ है, but at the end it pays off. लेकिन रुको ज़रा, सब्र करो, एक और टूल आपको बताता हूँ। इसके अलावा एक टूल है जो बहुत ही ज़्यादा आम है, कॉल रिसर्चर लाइव, और इस टूल के अंदर मल्टीपल टूल्स अवेलेबल हैं, जैसा कि paper pal, R discovery, journal finder and lot of other things like mind the graph. ये विजुअलाइजेशन बनाने के लिए पेपर पॉल जो है वो बेसिकली एक टूल है जो आपको पेपर आइटम में हेल्प करता है बेस्ड ऑन एआई, और फिर आर डिस्कवरी। अगर आप ये वाला परचेज कर लेते हैं तो इसके अंदर आपके पास कस्टम प्लान है which is ten euros per month, क्योंकि मैं यहाँ पे जर्मनी में हूँ तो मेरे पास यूरो में प्राइस है। लेकिन अगर पाँच छः लोग इकट्ठे मिलकर इसको परचेज कर लेते हैं, एक टीम जिन्होंने एक पेपर लिखना है, this is not I would say expensive. Monthly भी देखें तो अट्ठाईस यूरो का है, बट एनुअली अगर आप इसे परचेज करें इट्स सो लेस अमाउंट। ये दो टूल्स अगर आप ले लें, साई स्पेस का और रिसर्चर लाइफ का, आप पेपर्स दिनों में लिख सकते हैं। अगर आपके पास फंडिंग नहीं है, I know there are many students जिनके पास फंडिंग नहीं होती, आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी लैब को बोलें कि ये दो टूल्स ले लेते हैं, अपने प्रोफेसर्स को बोलें, क्योंकि हर लैब हर प्रोफेसर के पास फंडिंग होती है फॉर टूल्स, ठीक है। कुछ नहीं कुछ नहीं, अगर आप एक फ्रीलांसर हैं, कंटेंट राइटर हैं, या किसी के पेपर्स लिख के या theses वगैरह में हेल्प करते हैं किसी को, तो वो ये टूल परचेज कर लें, आपकी लिखाई में शानदार किस्म का क्या उसे बोलते हैं, निखार आ जाएगा, ठीक है। और अगर निखार आ जाएगा, पैसा ही पैसा होगा, समझ रहे हैं बात को। So this is how you can write. अब एक और बात बता दूं कि scientific writing की जितनी मांग अपवर्क के ऊपर है ना, बिलीव मी आप दंग रह जाएंगे। सिर्फ एक दफा जाके देखें, लोगों को इतने साइंटिफिक राइटर्स चाहिए। लोग, मैं आप क्या बोलूं, तीन तीन लाख रुपया देने के लिए तैयार होते हैं कि हमें एक पेपर लिख दें। ऑब्वियसली अनएथिकल है, टोटली अनएथिकल है कि नाम किसी का जाए आप पैसे लेके पेपर लिख दें, but on the other side ये भी अनएथिकल है कि तुझे सोलर ते टैक्स ला दो, ये भी अनएथिकल है कि बिजली के बिल बढ़ा दो, ये भी अनएथिकल है कि गैस के बिलों में इतना इजाफा कर दो कि बीस हज़ार सैलरी लेने वाला बंदा कुछ ना कर सके, ये भी अनएथिकल है तीन सौ रुपये का आपका यूरो हो जाए, डॉलर दो सौ अस्सी पे चले जाए। तो अनएथिकल तो बहुत कुछ है। तो क्यों ना ऐसा काम चुना जाए कि आप scientific writing करें, लेकिन आप कहें कि मैं आपको सर्विसेज प्रोवाइड करता हूं to refine your writing, not totally writing, ठीक है। तो आप ये लिख के अच्छे खासे पैसे बना सकते हैं। और आपका अगर कोई सऊदी दोस्त वाकिफ है ना जो सऊदीया में बैठा हुआ है, उनसे कहें कि हमसे आप पेपर को रिफाइन करवा लिया करें, जिसको हम एडिटिंग सर्विसेज बोलते हैं। Believe me you can earn thousands of dollars.
थाउजेंड्स, मैं थाउजेंड नहीं बोल रहा। और अगर आपको नहीं यकीन, अपने आपके इर्द गिर्द कोई ऐसे दोस्त होंगे जो फ्रीलांसिंग करते हैं और राइट अप करते हैं, उनकी ज़रा अमाउंट चेक कीजिएगा। मेरे अपने कई स्टूडेंट यार आठ आठ दस दस लाख रुपया महीना निकालते रहे, और मैं इसमें ब्लफ कोई नहीं मार रहा, यकीन माने। और अगर आपको नहीं यकीन तो ये काम स्टार्ट करके देख लीजिएगा। अनएथिकल ना करें, एथिक्स में रहते हुए करें, सर्विसेज प्रोवाइड करें, नॉट टोटली writing. सो ये टूल आपके लिए बेहतर होंगे। एक और टूल है जिसका नाम है पेपर पॉल, और ये पेपर पॉल आपको फ्री में भी एक्सेस देता है अगर आप इनका एक इंटरव्यू दे दें। ये भला क्या करते हैं, ये आपको कहते हैं कि आप हमारे सॉफ्टवेयर को रिव्यू कर दें, तो रिव्यू करने के बाद हम आपको प्रीमियम सर्विसेज फ्री दे देंगे फॉर सिक्स मंथ्स या थ्री मंथ्स। तो आप इनको कंटेक्ट करें पेपर पॉल वालों को कि हम इस सॉफ्टवेयर का रिव्यू देने के लिए तैयार हैं, रिव्यू लिखने के लिए तैयार हैं, so please provide us the access, they will provide you the access. Paper Pal क्या करता है, ये बेसिकली जब आप इस पर लॉग इन हो जाते हैं then it provides you some, some kind of things. Let me see first, मैं लॉग इन कर लूँ पहले। मैंने ना असल में एक ईमेल ऐसा बनाया होता है जो सिर्फ टेस्टिंग पर्पसेस के लिए होता है। तो पेपर पॉल आप फ्री में भी यूज़ कर सकते हैं। I am just logging into it. ले जनाब, लॉग इन हो गया। And now the, the, the things look like this. यहाँ पे आप नया डॉक्यूमेंट बना सकते हैं, इसको वर्ड के अंदर एड इन के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्लेजरिज्म भी चेक कर सकते हैं, सबमिशन चेकलिस्ट भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये सारी इसकी चीज़ें। मैं न्यू डॉक्यूमेंट बनाता हूँ। न्यू डॉक्यूमेंट बनाने के बाद इस तरीके से आपके पास इंटरफेस ओपन हो जाता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरह। आप यहाँ पे लिखना स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल रिसर्च में मैं जाके क्वेश्चन पूछता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ, um, is biochar good for methane emission reduction in agriculture soil. ये वो चीज़ें हैं जो आपने एक पैराग्राफ में लिखनी होती हैं, समथिंग लाइक दिस। मैं सर्च करता हूँ, जैसे मैंने सर्च किया you will see the magic. यहाँ पे वो लिखना स्टार्ट कर दिया, एक्सट्रैक्टिंग सोर्सेज। अब वो क्या करेगा, सोर्सेज से पैराग्राफ बनाएगा, पैराग्राफ से रेफरेंसेस बनाएगा, and then it will provide you the results at the end, something like this. Check कीजिएगा जरा, विद रेफरेंसेस लिख के दे रहा है, एआई है, टोटल एआई है, but this is more authentic AI than ChatGPT. Check करें, रिजल्ट्स ये बता रहे हैं कि जनाब बायोचार हैज बीन आइडेंटिफाइड, उसका पहले इंट्रोडक्शन बांधा एक पैराग्राफ का, फिर उसके रेफरेंस दिए, फिर उसने आगे बताया कि ये वाले फील्ड है, फिर सिमिलैरिटी बताई और पैराग्राफ को अच्छे तरीके से एंड किया, फिर हाउ एवर करके उसी पैराग्राफ को कंटिन्यू किया कनेक्टिंग वर्ड्स यूज करके, और इन समरी यहाँ पे बता दिया। अब ये जो काम इसने यहाँ पे किया है ना, believe me as a scientist, इस पैराग्राफ को लिखने के लिए एक एक दिन भी लगा है मुझे।
इस तरह के पैराग्राफ को लिखने के लिए। और ये एआई मिनटों सेकंडों के अंदर लिख के दे रही है, इसका मतलब ये नहीं कि टोटली एक्यूरेट है। You have to verify that information first, ठीक है। वेरीफाई कैसे करना है, you have to go to that paper और वहां पे देखना है कि ये इन्फॉर्मेशन ट्रू है कि नहीं। आप हारपा से भी पूछ सकते हैं is it true और नॉट। पैराग्राफ कॉपी करें, हारपा में डालें, हारपा को बोलो कि यार बताओ ये पेपर में ट्रू है कि नहीं, हारपा कहेगा नो या यस, तो आप उसकी बेस पे वो रेफरेंस दे दो, simple. This is how you can use Paperpal. मजा आया ना पेपर पॉल का। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, ये तो रिसर्च वाला था, मैं यहीं से इसे कॉपी करता हूँ, देखिएगा यहीं से कॉपी किया, लो जनाब ये पेस्ट कर दिया, आ लो पढ़ो रेफरेंसेस, और ये रेफरेंसेस सारे के सारे उठा के जो नीचे पड़े हैं मैं ऐड टू लाइब्रेरी करता जाऊंगा, और ये लाइब्रेरी के अंदर मेरे सारे रेफरेंसेस इस तरीके से आ जाएंगे, which I can use as a res file at the end. तो सारे का सारा पेपर मैं यहाँ पे रख के लिख सकता हूँ, बट इट्स बेटर कि आप वर्ड डॉक्यूमेंट के अंदर अपनी एक लिस्ट ऐड कर लें। सेकंड, चेक के अंदर जाएंगे तो प्लेजरिज्म चेक भी आपको करके दे देगा, obviously you have to upload your file, और ये फ्री में कुछ ही यूज कर सकते हैं आप सेवन थाउजेंड वर्ड्स। फिर अदर देन दैट आपको टेम्पलेट्स भी प्रोवाइड करता है, रिसर्च आर्टिकल का टेम्पलेट आ गया, ठीक है, and then it also provide you some other kind of template, मतलब लेआउट बड़ी मैटर करती है। मैं यहाँ पे वापस जाता हूँ और यहाँ पे चेक करें, research layout, case report, essay, statement of purpose, brainstorm, title, abstract, keyword, summary, study highlight, email, email to the journal, ये सारी चीज़ें आपको फ्री में बना के देता है अगर आपके पास प्रीमियम अकाउंट है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ रिसर्च आर्टिकल, मैं यहाँ पे सिलेक्शन एक्शन सेलेक्ट करता हूँ, फील्ड ऑफ स्टडी मेरा है फॉर एग्जांपल लाइफ साइंसेज, मैं यहाँ पे वही क्वेश्चन उठा के लिखता हूँ बायोचार वाला, मैं रिसर्च से वो क्वेश्चन लेके आता हूँ, यहाँ से मैंने वो क्वेश्चन लिया, भाई रुक जा, टेम्पलेट्स में जाके रिसर्च आर्टिकल में जाके इंट्रोडक्शन मैंने लिखना है, लाइफ साइंसेज का लिखना है, यहाँ पे लिखता हूँ is biochar brief description of the study. मैं यही वाला सारा कॉपी करता हूँ, कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, जनरेट। और ये क्या करने वाला है, आपको लेआउट बताएगा कि किस तरीके से आपने अपने रिव्यू आर्टिकल का इंट्रोडक्शन लिखना है, ठीक है, समझ आई बात की, या रिसर्च आर्टिकल का, सॉरी रिसर्च आर्टिकल का इंट्रोडक्शन लिखना है। और इसी तरीके से आप अगर केस रिपोर्ट बनाना चाहते हैं, you can write that one. Essay लिखना है तो ये रिव्यू आर्टिकल का हो जाएगा, समथिंग लाइक दिस, क्योंकि रिव्यू आर्टिकल एक एसे की तरह का होता है, ठीक है। और ये आपके पास लेआउट आ जाएगी, and then you can use the power of AI to write the whole paper within few days. अब पेपर पाल आप खुद बताएं, अगर आपको रिसर्चर डॉट लाइफ का दस डॉलर पर मंथ का मिल रहा है account, is it worth it? चलें आपको एक मिसाल दे देता हूँ। लैपटॉप कितने का लेते हैं आप? अच्छा खासा महंगा है। मोबाइल का बैलेंस कितने का करवाते हैं? अच्छा खासा करवाते हैं। तो जिस चीज़ से आपको इनकम आती है या जिस चीज़ ने आपकी वर्थ बनानी है साइंटिफिक दुनिया में, उसके लिए टूल्स क्यों ना यूज़ करें हम।
क्या ख्याल है? आप नहीं करेंगे ना तो अमेरिकन, चाइनीज़ या यूरोपियन करके आगे निकल जाएंगे, हम बहुत पीछे रह जाएंगे। So we need to use these tools, right? Okay, अच्छा जी, अब एक और टूल की तरफ चलते हैं। थक तो नहीं गए ना आप लोग? रिसर्चर लाइफ के अंदर देखें पेपर पॉल की और ओरिजिनल जो प्राइस है, अगर मैं अपग्रेड पे क्लिक करूं तो यहाँ पे जो ओरिजिनल प्राइस है इसकी नौ डॉ-, नौ यूरोज है, राइट, पेपर पॉल की। लेकिन वही चीज़ अगर हम 10 यूरो में रिसर्चर डॉट लाइफ लेंगे, हमें पेपर पॉल फ्री में मिल रहा है। चेक करें। और इसके साथ माइंड द ग्राफ, जिससे आप बेहतरीन किस्म की विजुअलाइजेशन बना सकते हैं, आप स्किल रिसर्च के कोर्सेज कर सकते हैं, and then literature recommendation, discovery, art discovery के बेस पे। आर्ट डिस्कवरी क्या है? ये बेसिकली आपका रिसर्च रेपोजिटरी है। अगर मैं आर्ट डिस्कवरी के ऊपर जाऊं, लेट मी सी, तो ये बेसिकली इस तरीके से आपकी एक रेपोजिटरी है जिसमें 250 मिलियन प्लस आर्टिकल्स हैं। Same like sites, site dot A I, Synapse, Google Scholar, Scopus, something like that. तो अगर आप रिसर्चर डॉट लाइफ एक ही परचेज कर लें दस डॉलर का और पाँच छः लोग मिल के कर लें तो दो दो डॉलर भी नहीं आने, छः छः सौ रुपया भी नहीं आना। समझ रहे हैं बात को? And you can do a lot of things. This is one of the technique जो हमें एज ए कम्युनिटी यूज करनी चाहिए, ठीक है, राइट। अब आगे चलते हैं। Now we have another tool called Research Rabbit. Research Rabbit के बारे में किस किस को पता है? रिसर्च रैबिट क्यों जरूरी है और किस तरीके से आपकी हेल्प आउट करता है? Let's look into it. Screen पे आपके सामने ये एक टूल है जिसका नाम है रिसर्च रैबिट। आप बेसिकली गूगल पे जाते हैं, यहाँ पे रिसर्च रैबिट ये लिखते हैं तो आपके पास ये वेबसाइट आ जाती है और इनका कहना है कि this is free forever. The best thing about any software is this one. हमारे मुंह पे स्माइलें आ जाती हैं जो यहाँ पे, अ, यूरोप के अंदर बैठे होते हैं, क्योंकि फ्री सॉफ्टवेयर मिलना बड़ी बात है, क्योंकि हम दूसरे वर्जन्स डाउनलोड नहीं कर सकते। सो इस वजह से Research Rabbit is my favourite one. The second one is Connected Papers. ये भी वही चीज़ है, आप यहाँ पे लिखें कनेक्टेड पेपर्स तो आपके सामने ये आ जाएगा, and this is kind of, uh, with price tag, ठीक है। तो यहाँ पे ये चार यूरो का है, समथिंग लाइक दैट, और, uh, जो रिसर्च रैबिट है वो फ्री है। तो रिसर्च रैबिट का आप अकाउंट बनाते हैं अपना, जैसे मेरा एक अकाउंट बना है, मैं भी आपके सामने लॉग इन करने के बाद उसे लेके आता हूँ, because I don't want to show that. अच्छा, ये मैं कोई मैजिक नहीं कर रहा होता, ये बेसिकली ना कंफर्मेशन मांगता है की की, तो वो घड़ी का एक सिस्टम होता है कि डबल उंगलियां टैप करो तो वो क्लिक हो जाता है, समथिंग लाइक दैट। ओके, यहाँ पे ये रिसर्च रैबिट आ गया। मैं यहाँ पे आपको शुरू से बताता हूँ कि इसका फ़ायदा क्या है और कैसे ये यूज़ करना है आपने। So I will just, ओके, सो सबसे पहले आपके पास इस तरीके से ना कोई भी रिसर्च रैबिट जब से ऐसे ओपन होता है, आपने ऐड पेपर पे क्लिक करना है, ठीक है। ऐड पेपर पे जाके किसी भी एक पेपर का रेफरेंस डाल देना। से फॉर एग्जांपल ये मेरे पास एक पेपर है बायो चार वाला, जो मैंने आपको एग्जांपल में दिखाया था। मैं यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, टाइटल को सर्च करता हूँ। जैसे मैंने सर्च किया डजेंट कम एनीथिंग, क्योंकि बायोमेडिकल का नहीं है या ऑल सब्जेक्ट एरिया का, तो मैंने यहाँ से ये पेपर देख लिया। मैंने ऐड टू कलेक्शन कर दिया। जैसे मैंने इसको ऐड टू कलेक्शन किया, ये पेपर ऐड हो गया जनाब हमारी कलेक्शन में, समथिंग हियर, ठीक है। जैसे अब मैं पहला पेपर मैं अपना रिमूव करता हूँ, ये मेरे पास एक पेपर आ गया, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करूंगा तो इसका मेरे पास एब्स्ट्रैक्ट भी आ जाएगा बेसिकली। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ पेपर पे, तो ये मेरे पास पेपर आ गया। इसकी पीडीएफ अवेलेबल नहीं है, but this was publish in 2024। किसने पब्लिश किया, these are the names. ये पेपर सेलेक्ट हो गया and now you will see the magic. मैं इसी पेपर के ऊपर जब मैं सेलेक्ट करता हूँ ना, तो यहाँ पे मेरे पास रिमूव फ्रॉम आ जाएगा and some other items are being shown here. So मैं just a minute, something is wrong, what's going on. मैं एक अपना पेपर ऐड करता हूँ क्योंकि this shouldn't happen. Copy, search rabbit, add to collection, हो गया। Yes, so there was something wrong with this paper, तो मैं इसको पेपर को पहले यहाँ से रिमूव कर देता हूँ। बट ये मेरा पेपर है, एक रिव्यू आर्टिकल है, ठीक है। और जाहिर बात है वो पेपर जो है वो भी एनालिसिस में नहीं गया, इस वजह से रिसर्च रैबिट ने उसके कनेक्शन डेवलप नहीं किए थे। ये मेरा पेपर है, इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट, पेस्ट किया तो ये पेपर आ गया, इसका एब्स्ट्रैक्ट आ गया, राइट। और यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट पे क्लिक करूंगा, कमेंट्स पे क्लिक करूंगा, I can add comments here, कोई भी इस पेपर से रिलेटेड। अब जैसे मैं यहाँ पे सिमिलर वर्क पे क्लिक करूंगा ना, तो यहाँ पे ये मेरे पास इसी पेपर से रिलेटेड जितने भी पेपर हैं ना वो सारे के सारे आ जाएंगे। And you will see a kind of node graph, connecting graph या नेटवर्क ऑफ दोज पेपर्स। तो आप किसी पे भी क्लिक करेंगे, ये ग्रीन वाला मेरा पेपर है जो यहाँ पे पड़ा हुआ है, इसके क्लोजर ये है सईद वाला, फिर ये, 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 ये सारे क्लोजर हैं, ये थोड़े से दूर हैं। यानी कि जो मैंने टेक्स्ट इस पेपर के अंदर लिखा हुआ है ना, उन सारे कीवर्ड्स को यूज करते हुए इन्होंने पूरा लिटरेचर सर्च किया और जो मैचिंग लिटरेचर की बेस पे जो क्लोज क्लोज पेपर्स हैं वो निकाल के दे दिए, जो दूर दूर वाले हैं वो भी निकाल के दे दिए। So I can actually go into each paper and I can study about that. यही नहीं, आप यहाँ पे किसी भी एक पेपर पे क्लिक करें, फिर उसके फर्दर नेटवर्क वाले निकाल लें।
फिर उसमें से किसी भी एक पेपर पे क्लिक करें, उसका भी फर्दर जा सकते हैं। सो ये एंडलेस नेटवर्क आपके सामने बनता जाता है, ठीक है। और आप इससे फिर वापस भी आ सकते हैं, यहाँ से स्क्रॉल करके शिफ्ट दबाएं और अपने माउस के साथ स्क्रॉल करें। मैंने यहाँ पे सिमिलर वर्क पे क्लिक किया, ये मेरे पास पेपर आ गए। लेकिन एक और तरीका होता है कि इस पेपर को जिस जिसने साइट किया हुआ है वो पेपर निकाल लो, वो आ गए, ठीक है। And this is how you can check कि किस डायरेक्शन में हमने मूव करना है। और ये रिसर्च गैप को फाइंड करने का बेस्ट तरीका है। आप सिर्फ एब्स्ट्रैक्ट पढ़ें, अगर उसने वो काम किया हुआ है सही, वरना आगे चले। अगर उसने वो काम नहीं किया हुआ तो अगले एब्स्ट्रैक्ट पढ़ें, अगला पढ़ें, अगला पढ़ें। तो ये तकरीबन थोड़े से पेपर आपको नेटवर्क के बीस के पेपर बना के दे देता है, and then you can see. और यहाँ पे आप फिल्टर भी लगा सकते हैं, रेलेवेंस की बेस पे भी, साइटेशन की बेस पे भी, रिसेंसी की बेस पे भी, ए टू जी भी। रिसेंसी का मतलब है कि आपके पास रिसेंट पेपर पहले आएगा, बाकी लेट आएंगे। और साइटेशन का मतलब है जिसकी सबसे ज़्यादा साइटेशन है, यानी कि ये paper. This is how you can create a network. और ये नेटवर्क क्रिएट करने के साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, आप पेपर्स को एक्सपोर्ट पेपर्स, ये जो सिमिलर पेपर्स है ना, सारों के सारों को सी एस वी फाइल के अंदर एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। और ये रही जनाब आपके पास पूरी की पूरी सी एस वी फाइल जो आप एक्सपोर्ट करके लेके आ सकते हैं। And also you can also select the papers और अपनी मर्जी से सी एस वी फाइल भी यहाँ पे लेके आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करता हूँ। सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करने के बाद मेरे पास यहाँ पे कलेक्शन आ जाएगी और यहाँ से मैं इसको हाइड भी कर सकता हूँ, शो भी कर सकता हूँ। And there are many other factors here. Zoom in करें, जूम फिट करें, आउट करें, यहाँ से आप इस नेटवर्क को भी डाउनलोड कर सकते हैं। So there are many things related to Research Rabbit. और ये रिसर्च रैबिट बेसिकली आपको एक पेपर ग्राफ बना के देता है which you can also write down into the systematic review. ठीक है, रिसर्च रैबिट का ये मजा है। अब आपने देखा आप एक स्टेप और क्लोज हो गए हैं। किस चीज के क्लोज हो गए? अपने रिसर्च गैप को फाइंड करने में और लिटरेचर को सर्च करने में। ठीक हो गया, यहां तक क्लियर हुआ जी? राइट। लें तो फिर आपने master class को एंजॉय किया होगा, होपफुली आपको समझ भी आई होगी कि किस तरह के टूल्स जो हैं वो आपने सीखे हैं। अगर आप यहाँ तक पहुंच गए हैं ना एंड तक, तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो आपने इस master class में सीखा है वो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। सेकेंडली, जो फॉर्म हमने in the beginning master class के अंदर दिया था उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूँ, उस पर जाकर रजिस्टर जरूर करवा लें, because we are building up a community जहां पे रहते हुए हम scientific writing तीन से छह माह के कोर्स के अंदर सीखने वाले हैं और वो तीन से छह माह का कोर्स बहुत जल्द आपके सामने आने वाला है। और अगर आप रजिस्टर करवा लेते हैं तो गूगल फॉर्म को फिल करके तो आपको ये फायदा होगा कि आप हमारी कम्युनिटी का पार्ट बन जाएंगे और ये जो अनाउंसमेंट्स आपको master class के बाद वर्कशॉप की मिलेगी which is from three to six months of mentorship program या कोई मिनी वर्कशॉप्स होती हैं, तो वो आप उस कम्युनिटी का पार्ट बन जाएंगे and you will never miss anything out there. आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं info at codanics dot com पे अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन भी चाहिए। अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें and do share this master class with others. Take care and अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।